अब चाहूं कैसे हो तो आज का अपना डिटी एस नमबर 18 है और आई होप आपका अचा गया होगा फिर भी कोई डाउट है तो हम लोग वन वाई-वन डिसके ठीक है आओ शुरू करते हैं सबसे हैं सबसे पहले किशने क्रोहब बीट्विन टू प्लांट विस अपना इस सबसे पहले क्रोश तो सबसे شक्थ लिए। कि इसके अंदर इमस्कुलेशन के रस्पेक्ट में जो है वो करेक्ट वन पूछा हुआ है अपने मेंडल एक्सपरिमेंट टेक्नोलोजी के अंदर सबसे पहले मेंडल ने प्योर वेराइटी डवलोप किती लगा था है तो नुमर स्टेप जो है वह आई बड़ाइजेशन कि कि जिसमें दो प्योर वेराइटी के बीच में आई बड़ाइजेशन किया गया था और उसी आई बड़ाइजेशन की प्रोसेस के अंदर सबसे पहले सलेक्टेड फिमेल पैरेंटल प्लांट जो है उसके अंदर मेल ओर्गन को मैचॉर्टी से पहले ही बड़ स्टेज में आई है तो फिमेल पैरेंटल प्लांट में मेल और और उस इसको प्लांट में फिर फिर बैरेंटल प्लांट इसकी तरीक से और अगली स्टेग में फ1 में से अपना एक डाइग्राम तो इमेसकुलेशन के रस्पेक्ट में नहीं हो यहां पर अपने वो तो नहों करेक्ट वन जो है इस रेलेटेड विद प्रिमेल पारेटीड प्लांड वेल्कुल तो मेल और च्रेटेड विस तेमेल प्लांट नहीं फ्लावर है उसके अंदर फॉर दीसरा क्या रहे रहे इस रेलेटेड विद बोग प्रेंटल प्लांट नहीं दो एक ही प्लांट का उसको सब्सक्राइब किसमें फिमेल प्लान के अंदर और ऻो प्रिमूल बार प्रीमोल और पिस्टेल जो है उसते यहां पर इंधर को औरता है यहां पर है फश्ट हो जाता है ठीक है आगे जलता है तीसरा उससे ने वह देखिए सब्सक्राइब कर सकते हैं लेकिन वो लास्ट के जो तीन आपको मैंने बताए हैं तब ही अपलाई होते हैं जब दोनों तरफ जो प्रोड प्रोड प्रेंट हैं उनका जीनो टाइप जो हो से बहुत तो गेमेट कॉमिनेशन का पता लगाने के लिए सीधा फोर्मूला से अगर अगर एपलोग क्योशन करते हैं तो आपलाई होगा जब तो दोनों तरफ जिनो टाइप से लेकिन यहां पर अगर हम लोग देखें तो दोनों तरफ जिनो टाइप से नहीं है डिफरेंट है तो आप लोग देखें सिधा फस्ट जो फॉर्मूला है टूकी पाउर एंड वो अपलाई हो जाएगा तो यहां पर नम्रोप हेट्रोड टॉटल जो है वो शिक्स्टीन जाइगोटिक कॉमिनेशन जो पॉसिबल है तो आंसर क्या वजाएगा आपका सेकेड ठेक है और तीसरा क्यूशन देख लेते हैं अच्छा तीसरत हो गए ना आगे बट करें किस्ट नमर फॉर नमर क्यूशन की बात करें कि इसके अंदर प्राइब क्रोस है उसके अंदर एफ टू जनरेशन के अंदर आप जानते हैं जो फिनोटाइप रेशिया वो 9331 है 9331 है तो इस कॉमिनेशन से जो कुल बीज प्राप्त में है तो दोनों लक्षनों के लिए विसम युगमजी जीनी प्रारूप वाले जीव है पादप है तो उसकी बात हो रही है तो आप लोग देखें जो आप लोग ने पड़ा है अगर इन चार की बात करें जो इन इस लेवल के अंदर आते हैं तो यह तो चार है यह फूर बाई 16 दोनों करेक्टर के लिए हेक्ट्रोजाईगस होते हैं मतलब इम्प्योर है और इसको जैसे के साथर जाल जो है कि यह वाले चार देखें तो इसके णिलिए फ llegar उता यह बना मतलब इस टाइप के क्रॉस के बाद कि अंदर जो अपना ये जिनो टाइप आया तो जो दोनों करेक्टर के लिए हेट्रो जाएगा जिनो टाइप होते हैं वो 16 में से 4 होते हैं तो वो तो एक रेश्यो है लेकिन अगर हम लोग देखें 500 जो बेज उत्पन हुए उन में से फिर कितने होगे तो 16 अपॉन 500 इंटू तो इस तरीके से जब इसको स्वाल करेंगे तो अपना अंसर आजाएगा 124 124 ऐसे सीट्स होंगे जिनकी जर्मिनेशन के बाद में जो प्लांट्स बनेंगे वो दोनों करेक्टर के लिए क्या होंगे हेट्रो जाएगा आगे चलते है क использ Nono 5 देखिए है जीन विच गोड पर अफको सिंते हैं जू उनکे आन्य सामने एक जीन की जो अल्टरणेटीव फोर्म है या तो डिफरेंट मोलेकुलर फॉर्म फॉर्म ऑफ जी या जो पेर ओफ और उन्ट्रास्टिंग ट्रेट को कंट्रोल करने वाले जो जीन है उनको अपन आप उग्जाबते क्या बहुते हैं और सिंपल सांसर था यह उनको बोलेंगे यह पन लोग मल्टिपल एलील की हम लोग यह नहीं करें उसका अलग concept है और शूडो एलील जो है उसकी भी बात यह आप नहीं करेंगे ठीक है आगे बढ़ते हैं तो इसका अंसर हो गया वाद करते हैं विच वन और फॉलिविंग इस जीनो टाइप ऑफ एगेमेट है तो लोग बात करें तो उसके अकोर्डिंग जो है यह बताया जाता कि जब भी F1 जो हो गेमेटो जनेशिस करता है तो F1 जो है उसके अंदर एक जीन की जो अल्टरेटिव फॉर्म है बंदब जो दो है लिल हो अलग हो जाते है तो जैसे अपन लोग देखें यहां पर जब एक तरीके से मोनो हाइब्रिड क्रोस किया जाता है तो F1 में पूरी एक जनेरेशन तक Capital T के साथ Small T रहता है लेकिन जब इसमें Selfing की जाती है और F2 जनेरेशन आती है तो रिसेश्यू करेक्टर जो वह वापस रिएपीर हो जाता है क्योंकि पूरी एक जनेरेशन तक Capital T के साथ प्लेंडिंग नहीं होते और वह रिएपीर हो जाता है तो जो है इसके अंदर जीन है वो रिपीट नहीं होता है जो हमेशा प्योर होते है तो अपने इसमें यहीं देखना है कि जो है उसके अंदर कोई भी जो जीन है वो रिपीट नहीं हो इसमें देखते हैं एक बार है बी एक बार है और दी बी दो बार हो गया तो बी का हो गया है इसलिए यह भी एक गेमेट का जिनो टाइप नहीं है क्यों गेमेट जो है वो हमेसा हैपलोईड होते हैं और उसके अंदर एक जिन की दोनों अल्टरनेटिव पोम एक साथ प्रजेंट नहीं आती एक बार है बी एक बार है डी यहां पर रिपीट हो गया यानि यह भ यह आ पर ficar अभी बिटिट्रिए कोई भी जो जीन है उसका डिपाटिशन नहीं है और यह प्योहर है यह क्याfight प्लॉड यहीं गेमेट का जीन टाइप इन के बाकि देखो आटी के लिए एंप्योर a के लिएं पियोर और ही है जो हैं लिएमेट के अंदर नहीं होता है यह अ जानने कारेक्टर में इखस में मीमम सेवन आप,'D तो होउं हो राए है हुर हेटेरोयक्स में है वो only hetero sorry homozygous condition में ही एक्सप्रेस होता है आप लोग blood group वाली बात कर ले कि जैसे I AIA homo में भी A blood group आ रहा है और hetero condition के अंदर भी A blood group आ रहा है अपन B blood group की बात कर ले आई B I B B blood group आ गया हो मवी भी आ गया और hetero के अंदर भी आ गया लेकिन केवल O blood group जो recessive तभी आ सकता है जब homozygous recessive condition हो तो recessive जो फिनो टाइप वो only homozygous में एक्सप्रेस होगा और जो dominant है वो homo में भी और hetero में भी अब जो 7 करेक्टर है और उनके जो alternative form है उसके अंदर जो भी dominant है जैसे round seed, yellow seed color, violet flower color, axial flower, tall flower इसके अलाबा फुल जो pod है यह सब dominant है और यह सब homo में भी एक्सप्रेस होगे और hetero में भी होगे लेकिन दूसरी तरफ इनकी जो दूसरी form है तो केवल homo के अंदर एक्सप्रेस होती है तो इसका मतलब है इस इन सब जो यह सब जो इसके ट्रेट है इसके अंदर अपने को देखना है कि कौन सा रिसेसियों है तो देखो टॉल स्टेम dominant है homo में भी होगा और hetero में भी होगा ओलेट फ्लावर जो है वो dominant है homo में भी होगा और hetero में भी होगा constructed pod जो रिसेसियों है यह केवल homo में होगा यलो पोड भी रिसेसियों है यह केवल homo में होगा अब कलर के लिए 3 करेक्ट में सीड कलर प्लावर कलर और पोड कलर तो अगर अपने लोग सीड कलर की बात करें तो सीड कलर में जो यलो है वो dominant है और green जो रिसेसियों है लेकिन सीड के मामले में यलो सीड जो dominant होते हैं और टर्मिनल फ्लावर जो है वो भी क्या है वो भी रिसेसियों है तो केवल homo में एक्सप्रेस होंगे तो 1 2 3 & 4 4 ऐसे हैं जो केवल homozygans condition के अंदर एक्सप्रेस होते हैं और दो ऐसे हैं जो केवल किसमें हो रहे हैं मालब वो dominant है वो homo में भी होंगी और hetero में तो homo जाएकर स्टेट पूचा था तो अपना आंसर जो है वो 1 2 3 & 4 के अपना आंसर हो जाएगा ठीक है और यह सब्सक्राइब देखें अर्गनिजम विद जिनो टाइप मलब यह जिनो टाइब वाला जो ऑर्गनिजम है उसको एज टेस्ट क्रॉस के लिए डबल रिसेसिव पेरिंट काम में लाया अगर जाए तो कौन से लोकस के लिए लिया जाएगा अब आप लोग जानते है ऐसका टेस्ट क्रॉस जब भी किया जाता है किसी डाोम लिन टाइक वाला उर्गनिजम है जिसका जिनो टाइप का पथा नहीं पता नहीं तो ऑ पहले सा जूब जानते हैं तो अगर कोई डॉमलीन टाइप यह बी ओसकता है और उसका टेस्ट क्रॉस कीआज जाएगा इसके हिसाब से तो वो कौन सा लोकुस हो जाएगा डी लोकस तो अगर होमोजाइगस डॉमिनेंट होगा तो रिजल्ट सारे एक जैसे हो और अगर यह हेट्रोजाइगस हो तो रिजल्ट वन रिशो वन होगा ठीक है आगे चलते हैं एक जीन है जिसके पांच डिफ्रेंट एलिल है तो एक जीन जो है उसके पांच डिफ्रेंट एलिल है तो उसमें पुछा क्या है डिफ्रेंट जीनो टाइपी कॉमिनेशन पुछा तो आपको पता है कि फिनो टाइप के रेस्पेक्ट में मल्टिपल एलिल में फिनो टाइप के लिए आपको जो फोर्मुला लगाना है वह गा एन प्लस वन जैसे ब्लड गूर्प की बात करें तीन एल होते हैं आई एए इस प्लस एक चार फिनोटाइब हो जाएंगे ए बी ओ और जिनो टाइब की बात करें जिनो टाइब के अंदर एन एन प्लस वन अपॉन टु इस तो यहां पर आपका थर्ड ठीक है इस तरीके से पॉपुलेशन के अंदर एक गिवन जो डिफ्रेंट अलिल है उसके अकोडिंग अपनलों को डिफ्रेंट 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 जिनो टाइब काल्कुलेट कर सकते हैं जैसे एक एक ग्जामपल अपन ब्लड गुर्प पॉपूण तो जीनो टाइब कोबिनेशन ओगे इस और आप जानते हैं कि इसके अंदर एक ब्लड गूप के अंदर डॉमनेंट है तो हो मों भी है और है वेला हो में वी है और है पर आप वी वाला यह है आई-ए-ब कोड़ोमिनेंस वाला होगया और ओ की बात करें तो स्मो स्मोल आई स्मोल आई तो इस तरीकिश आप लोग देखें टू टू फॉर फाइब एंड जिनो टाइब कोबिनेशन हो गया तो चाहें कितने भी एलिल देए हो इस फॉर्मुला से अपने लोग नमरों जिनो टाइब जो हैं डिफ्रेंट उनका पता कर सकते हैं चले आंगे इन इनने सर्फेंट में दर्रीटेंट इन परसेसे जिसके अंदर करेक्टरिश्टिक होते हैं वह एक जनरेशन सी अगली जनरेशन के अंदर टैस पर रहते हैं और इन इनสपेक्ट में त 창 क्तरीमि सोमेटिक वेरियेशन जो भी है उसका अगली जनरेशन के अंदर ट्रांसपर नहीं होता आप लोग जानते हैं तो यह वाला ओप्शन अपन लोग नहीं लेंगे डिगरी बाइवीच प्रोजन इस्यमलर टू देर पेरेंट नहीं यह वारियेशन के रेस्पेक्ट में आप्शन है जिसको अपर लोग नहीं लेंगे प्रोसेस वाइवेच करेक्टर आर पास्ड ओं फ्रॉम प्रोजन तो यह वाला ओप्शन जो पर टक्टो जाएगा डिगरी तो यहां पर सिंपल सा आंसर आपका से पूचे की एक जनरेशन से अगली जनरेशन में जब जाते हैं तो इसको क्या होते हैं सब्सक्राइब और जीन घुटेंज चलो आगे बढ़ते हैं और जो वेराइटी जो सलेक्ट की गई थी वो 14 थी करेक्टर सेवन करेक्टर की बात अपल लोग ने शुरुवात में की भी थी अना तो सब सब लेसमें क्या कुछ है हाओ मेनी कार्क्टर तो आप मेनी कार्क्टर तो जैंगे सेवन तो यह वाला व्यों वह रह्य ब्रेसी वह तो य। जैसर तो यूथा हुल तो हमचल दो प्योव मेराइटी इसी तरीके से बाकी के जो छे करेक्टर है उनमें भी हर एक करेक्टर की जो है वो दो-दो प्योर वेराइटी डवलप हो जाती है इस तरीके से टोटल जो हो फोर्टी वेराइटी हो जाती है आगे बढ़ते हैं सेग्रिगेशन ऑफ एलील इस रेंडम प्रोसेस अगर अपन एलील के सेग्रिगेशन की बात करें जैसे यह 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 पैरेंट्स है तो इनके अंदर जो डिपलोईड कंडिशन है तो मोलगोस क्रमोजोंच जब अलग होते हैं तो यह वह बहुत हो जाती है तो इस तरीके से यह देवार को सेग्रिगेशन हो गया और इसWe almost अंदर है जब वापस यह ब्लगोस क्रमोजोंच वापस एक साथ अजरते है तो यह बहुत है जब इस के अंदर इसन यह यह उसमें क्रेटल यह स्मोलल ग Всем et यही अपने को पुचा था कि सग्रिगेशन ऑप एल्ल इस रेंडम प्रोसेश तो वाट वोड पी दचांसे ऑफ गेमेट के अंदर होगा उसके चांस के आउंगे तो 50% आंसर आप पर वजाएगा ठीकर आगे चलते हैं क्यों सब्सक्राइटीन देखें इन नहीं क्रॉस बिट्विन यह जिनोटाइफ यह और ऋषकराओ के बाद में क्या पूचछ है कि वाट परशेंट और एड़ फ्लावर प्लावर प्लांट आप तो देखिए यह क्रॉसफ्छ जब किया जाता है यह वाला तो इस क्रॉस के बाद ऐए रेड फ्लावर प्लांट की बाद किए रेड ग्यूंद स्मॉल और इस tarkाई से ब्रोस किया ए च 투 कног स्मॉल आजप्र सक्टाटी समॉल डी स्मॉल आज तो आपको यहां पर क्या मौिद्वार प्लांट तो देखो राट तो 50 पर सैंट वह निया तो फिर सेंटल एंड एंड मुछाों मौर्ट तो तेंस्टों है कि तो फिर सेंट व Smells तो फॉर्टी नमर के उसन देखें ए ट्रू ब्रिटिंग लाइन का मतलब है जो प्योर हो लगातार सेल्पिंग की वज़े से स्टेबल फो में किसी करेक्टर को मैनी जनरेशन तक आगे जो हो ट्रांसपर करें उसी को बहुत है ट्रू ब्रिटिंग लाइन के अंदर जो है इतार वां पर एनके उसके बाद लगातार सेविंग करता है और कि ये लगातार सेल्पिंग का अगे मोँ करता है अलौ टु सaiser Kü क्या जाता रहेगा है लिए तो स्मॉल टी की फो में जाता रहेगा है का लें आगे अगे यायर्या क्व जाता है अब चार बनेगे हैसे अब इसमें चारब इस पीचार बनेंगी को वो होते हैं और 50%ते हैं वो हेंटरोगा सोते हैं एक फ्रीक यह बात करें तो 75 and 25 वो जाता है यानि लगातार अगी से तो फैरोग जाते हैं तो लगातार नियुक्त से होम ज़ती है यह इन ब्रिडिंग जासा ही केस है जो आगे हम लोग अनमेल अज मेंटरिंग परते हैं तो एक्रीडिंग लाइन इस देट हैं एविंग अंडर गों गौनियस सेल पोलिनेशन साहिए एंड आउसो अंस्टेबल नहीं स्टेबल होगा इसलिए यह वाला यहां पर रोंग हो गय क्रोस पोलिनेशन नहीं क्रोस की जगए यहां पर क्या था सेल्फ पोलेशन इसलिए यहां पर अपना आंसर जो है वह थर्ड रोंगे चले आगे जिताओ करेक्ट बन देखना है पॉलिजैनिक के लिए आप लोग जानते हैं कि मेंडेलियन इन हैं इन हो मोनोजैनिक क्वालिटेटिव जिसमें सिंगल जीन सिंगल पॉलिप्टाइड और वह एक सिंगल फिनोटाइब को कंट्रोल करता है कई बार एक से ज़्यादा जीन जैसे एब इसके तीन जीन जो है वो एक करेक्टर को कंट्रोल करते हैं तो डिफरेंट डिफरेंट पॉलि फ्यक्ताइड भी बनाते हैं और उनका एड़ेतिव इफक्ट होता है फाइनल प्रिविए फिनो टाइप के लिए इसे स्किन कलर वाला है तो उसके वजरे से फिर फाइनल जो के क्रिए और पार्ट कोस्टों तो इसमें एंवारमेंट का इफेक्ट पड़ता है इसमें इंटरीड्रियू जो ज्यादा होते है और इसके अंदर बेल इस्टो ग्राम भी भलता है तो उसकी बात हम लोग करते हैं इसके अंदर अपने को करेक्ट देखना है ना तो नो रोल आप एन्वायरमेंट नहीं एन्वायरमेंट का रूल और लिखा दी है जैसे आप लोग देखो ना अपनी स्किन कलर जो है उसके लिए तीन जीन है अगर हाथ पे कोई दागा कोई बं संट्राइट है उसमें जो यू भी है उसी से प्रॉटेक्शन के लिए मिलेनींजो अवर करता है तो अगर हमें अपनी स्किन जो है वो सन लाइट से एक्सपोज होते हैं प्रॉड्क्शन होगा एन्वायरमेंट अगर सनलय वाला मिला और अगर पुरी बूरी कवरड है और environment नहीं मिला तो मेलेलिन के लिए जो जीन है उन्हें की परजेंस होने के बावजूद भी उनका एक्सप्रेशन नहीं होता तो एन्वारिमेंट जो है उसका इप्ट पड़ता है थी जीन करते हैं लेकिन प्रमुक जो मेन कॉंट्रिप्रेशन है वो किसका हो जाएगा डॉमिनेट जीन का इस ओनली यह जैसी यह गलत होगा अगर अगर नहीं नहीं भी होता और यह होता रिसेश्चिव जीन है जैज एडेटिव एक्ट तब भी अपनलों लोग यह कहते कि नहीं एड दो होगा अवालक वाल ग्ला तबना रहा है। रहें कि यह जीन का इडेटिव फ्रेक्ट होगा। नहीं हेना जो है नहीं हो है फिनीट प्रण। होगा सकति के अंदर निकी के पहल यह बलता深na त्की कंसेट के ऐसें वो रोंग हो गया तीसर अच्छोत हो देखते हैं इन यूमन वी हैव ओनली टॉल एंड शॉट पिपल एज तू डिस्टिंक्ट अल्टरनेटिव नहीं जब भी मेंडेलियन इनल्टेंस या मोनोजोनिक इनल्टेंस की बात करते हैं क्वालिटेटिव उसके अंदर जुरूर ए अपने अंदर हाइट के लिए ऐसा नहीं कि जैसे मेंडल के अंदर प्लांट के अंदर टॉल और ड्वार्फ था अपने अंदर जो फिनो टाइफ है पॉलिजेनिक के रेस्पेक्ट में उसका एन्वार्मेंट में एक अलग-अलग ग्रेडियन्ट होता है जैसे इसकी हैट में अलग-अलग होती है तो यह ग्रेडियन्ट होता है दो अल्टरनेटिव फॉर्म जो है वह वह क्वालिटेटिव में होती है मोनोजेनिक के अंदर तो यहां पर यह वाला ऑप्शन भी यहां पर आपका रोग हो गया अंसर क्या हो जाएगा अपना करेक्ट पूछ रहा थ पूछ रही है उनके रिलेश्चन के अंदर जिनो टाइब और फिनो टाइब दिया फादर जो है उनने फिनो टाइब और जिनो टाइब और और तो फादर है ब्लड ग्रूप ए ना तो ब्लड ग्रूप ए दिया है इसका मदलब जिनो टाइप क्या हो सकता है या तो आई ए आई ए या फिर आई ए स्मॉल आई क्यों फिर देखो क्या करें इने फैमिली फादर है ब्लड ग्रूप ए अगर मदर की बात करें तो मदर के अंद dominant EF or IB or small i क्यों तो फिर क्या पुचा है तो फिर क्या पुचा है देर चिल्डरन सो 50% probability for a blood group AB indicating date अब उनकी बच्चों की अंदर जो है वो AB blood group जो है उसकी 50% probability है तो उसके according अपने को इसी पुचा कि father etozygous है या mother तो आप लोग देखो ना कि AB blood group की अगर हम लोग बात करें यहां पर कि जैसे उनका child है बच्चा जो है उसे फिनो टाइब और जीनो टाइब तो अपने को यहां पर AB blood group दे रखा है बच्चों के अंदर उसका जीनो टाइब आप उजानते हैं आई भी आई भी होता तो एक चीज़ देखो ना कि अगर पेरेंट का जीनो टाइब यह होता father homo और mother hetero तो देखो ना यहां से ia यहां से ib यह चीज़ पॉसिबल है फिर अगर father hetero होते है और mother homo होती तब यहां से ib और यहां से ia तब भी possibility थी इसका मतलब है कि इसके अंदर क्या पूछा है कि AB indicating that mother is homozygous भाई कि मदर होमोजाइगस है तो जरूर नहीं है मदर होमोजाइगस हो मदर जो है वो हेट्रोजाइगस भी हो सकती है और होमोजाइगस भी हो सकती है फिर आइधर और पेरेंट इस हेट्रोजाइगस देखो ना फादर भी हेट्रोजाइगस हो सकते है तब इस केस में भी तो इसका मलब है आइधर ऑपेरेंट इस है टो जाएगा सपिर यहां पर क्या लिगा है अगर फादर जो है उनका ब्लट गूप भी और प्रोजेरी में एभी ब्लट गूप जो है उसके 50 पर शेंट चांसित हैं तो इससे जो है यह इंडिगेट होता है कि जो जिनों टाइप फादर यह मतलड़ का दो इसके भी हेट्रोजाइगस हो सकता है तो एक बात अपने यह कर लिए एक और तरीके से अपनलो फादर लेते हैं एक और तरीके से अब इसको इसको डिसक्स करें तो आप लोग ने लें फादर वादा और मदर के लिए अपना ले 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 आई बी और आई बी यां इस केस में मैंने जो हेट्रोजैगस माना है वो किसको माना है अनुद आई माला है अप लोग देखो आई आई भी यह यह आई भी फिर यहां देखो यहां पर तो आई भी समोल आई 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 ऑगे आई आ तो डेखो ना कि ना यहां आई ए बी और आई ए आई भी 50-प्यूाइड प्रॉज़ेनी जो है उसके अंदर एब बलड गुरूप है तो Haп 50% progeny with AB blood group अब क्या मदर को heterozygous करने पर भी ऐसा result आता है उसको भी confirm कर लेते हैं कि माल लिया पादर जो जिनका blood group A है वो homozygous dominant की वज़े से और मदर का जो blood group B है वो heterozygous की वज़े से माल लेते हैं चलब अब देखो क्या अब भी जाइगोटिक combination के अंदर 50% AB वाले आ रहे हैं तो चेकर लेते हैं आई A, IB फिर आई A, small i फिर यहां पर देखो आई A, IB और फिर यहां पर आई A, small i यहां पर भी आप लोग देखें जब मदर एक्ट्रोजाएगा से तब भी 50% जो प्रोजेनी है वो AB वाली आ रही है तो इसका मतलब है अपना असर यहां पर कहुंसा हो जाएगा सेखें चल्यांगे आऊंगे 17 नमर के उसन देखें आई से मेल विट इस जिनो टैप क्रॉस बधा ना यह फिमेल है और इस जिनो टैप के साथ उसका उसका क्रस इस इस अ की यहां पुछा था उनकी गेमेट्स के लिए ना तो यहां पर एक भी अट्रोजाएगाश नहीं है तो एक फिमेल केन्दर तो गेमेट बन गा यह और यह नहीं सब्सक्राइल करें लाइट लुए जाय गासी नहीं मेल के अंदर जो जो और अधर घप्टल लार कैपडाल आयसी अमल्य का पर स्मॉल सब्सक्राइब गारगोर स्मॉल जार स्मॉल ख़्पर फिक अप इस और यहां पर एक दिखाया है चलो यह तो ठीक है लेकिन मेल में अच्छा एक नहीं दो दिखाया है तो दो पॉसिबल नहीं है और मेल में एक ही दिखाया है इसलिए आंसर अपना कौन सा उदाएगा ठीक है आओ कि 80 नमर के उस्सान है मैचिंग वाला के उस्सान है जैसे नीट के अंदर आते भी तो यहां पर दो कोलम दिए मेच वाला को अप्षन अपने लोगों को मैचिंग करनी को लंब वन और यह तो टेश्ट क्रोस हो गया और मोनो हाइबरिड टेश्ट क्रोस का रिश्यो जो वन रि अल्ली कंडिशन है जीसके अंदर लोग देखें तो इग फेनोटाइपक रिश्यो आता है और अगर इसकी बात करें तो यह जो 1111 आता है ओना आपको यहां दोगा एक टेश्ट क्रोस रेशय होँ और हाइबर डाइब 1111 complete dominance 11 incomplete dominance ने सिस 7117 और ट्रांस 1771 यह सब टेस्ट को आपको याद रखना है तो इस तरीके से आप लोग जब इसको मैच करेंगे तो एक का दो एक का दो दो जगा रहा है एक का दो जगा रहा है एक का दो जगा रहा है तिर अबी का तीन वी दो जगा रहा है एक का वन सी का वन यह रहा है और डी का फॉर यह रहा तो अपना असर हो जाएगा फर्स्ट सेले आओ कि 90 नमर्क के उसन देखो क्या कहता है जीन फॉर को डॉमनेंस और प्रजेंट ओन चैनकोड़ ओमनेंस ओ वो हेट्रोजाइकस कंडिशन ही होती है लेकिन होमोलोगोस क्रॉमोजोम जो है उन पे सिमलर लोकस पे बिल्कुल आमने सामने जो है वह जीन जो है को डॉमनेंस के के प्रजेंट होते हैं यह भी फ्लेट घुरूप वाला देख लोना आई ए और आई बी दोनों बिल्कुल एक दूसरे के आमने सामने सेम लोकस पर प्रजेंट फेंट होते हैं तो यह ओमोलोगोस क्रॉमोजोम भी ठीक है नौन फोमोलोगोस नहीं थेलेंगे आएदर हमोलोग है तब भी सेम लोकस्पर होंगे क्योंकि केवसे क्लिभी पो पॉपुलेशन में होते हैं उसके अंदर एक वेक्ति ऐसा भी है इन्देशन के अंदर केवल में इसलिए इसलिए लिए पर जो किस लेवल पर होते हैं और मल्टिबल एलील में भी लोकॉस जो होते हैं ठीक है आगे बढ़ते हैं तो इसके अंदर अपना अंसर क्यों साब जाएगा कुछ किस्ता नमर 20 की बात करते हैं हाउ मनी टाइप ऑफ जिनो टाइप आर फॉर्म्ड इन एफ टू प्रोजनी अप्टेंड फ्रॉम्टेंड फॉर्मूला यह है थरी की पावर एन और डाई हाईब्रेट के अंदर क्या की जा रही है तो इसका मतलब है देखो ना इस तरीके से यह तो अरली पेरेंट थे इनसे यह एफ वन आया और इसके अंदर सेल्फिंग की है ना तो अगर दोनों जनकों का दोनों पेरेंट का जिनो टाइप सेम है यह फॉर्मूला अप्लाई हो जाएगा और आप लोग देखिए ना यह 21 नमर क्यूशन जो है उसकी बाद कर लेते हैं कि वू आज डवलप और डवलपर ऑफ पनेट स्कॉर ना पनेट वर्क किसके दौरा विक्षित किया गया था एंसी इल्ट वे लिखा है ब्रिटिस्ट जनेटिक्स थे आर सी पनेट ना तो वो जो है इससे लेटर थे जर्मन न नमर के उसन देखें प्रपोर्शन और रिकॉमनेंट फिनु टाइप इन एफ टू ऑप स्प्रिंग और मेंडेलियन डाई हाई बिडिक्रोस आज अपने स्टाइग बात कर ली थी ना मेंडेलियन डाई हाई हाई रिक्रोस जो है उसके अंदर एफ टू के अंदर 9331 कॉमिन मेंड फ़स्ट के लिए डोमिनेंट सेटैंट के लिए रिանासिव फरस्ट के लिए रिससीनीघंड डॉमिनेंट और दोनों के रिचेंज वो चोचेंगोम से उनुडाें जला होते हैं ऑ सोडा मिए 6 और मेंसे आए 6 एले था डा highlighting טוב Road रिकॉमिनेंटैंट क्या पुचाय हैемся अहां फिनोटाइब तो रिकॉमिनेंट फिनोटाइब अपने एफ्टु के अंदर जो है वो 16 में से 6 होगे आगे बढ़ते हैं साहिवाल के रेस्पेक्ट में पूचा है और अपने जानते हैं कि अंदरी चेप्टर की स्टार्टिंग के अंदरी पहले पन्ने पर लिखा भी है कि अपने जो एंसिस्टर है उनको अपने अपने सरांडिंग की अंदर विखरी थी उनको आटीवीजन से जो है उन एनिमल्स को जो जंगली थे उनको आटीवीजन सेलेक्ट्षन और डॉमेस्टिकेशन से पालतु बनाया था तो साहिवाल उसी का एक्जाम्पल है नेच्छल सेलेक्षन नहीं म्यूटेशन नहीं और डॉमेस्टिकेशन नहीं डॉमेस्टिकेशन भी था और रॉल्टिवीजन सेलेक्षन भी था तो अंसर हो जाएगा फॉर अगले क्रिशन की बात करते हैं पिर अगले पन्ने के अंदर जो यह भी लिखा है कि हमारे एंसेस्ट्र को क्या पता था उनको इन्हेल टैंस और वेडियेशन के रिगार्डिंग पता था लेकिन उनके साइंटिफिक बैसिस के रिगार्डिंग उनको पता नहीं था तो आओ और एंसिस्टर हैड वेरी लिटल आइडिया अबाउट वाट कोजो पेरियेशन आइटीपिसिल सेलेक्शन डॉमेस्टिकेशन यह देखो सैंटिपिक बैसिस ऑफ इनेर्टेंस ऑफ करेक्टर एंड वेरियेशन तो उसके रेस्पेक्ट में वह नहीं जानते रहे थे वह उनिस सागती और वित्ता जो है उसके रेस्पेक्ट में पता था लेकिन उसके विज्ञाने की अलदार के रिगार्डिंग उनको पता नहीं था चलो बढ़ते हैं आगे 25 नंबर के उसन देखें मेंडल सेलेक्ट 14 टू पी प्लांट वेराइटी एज ए पेर विच वर सिमलर एक्षप जैसे कितने वराइटी इस थी 14 यह मैं कहूं चलों सेवन पेर वो यह चैसे एक पेर है फ़स्ट पेर माल ले एक तो गया टॉल और यह अगया के लिए वो अलग तो न यहां पर क्या पूछा एज एज पेर विच वर सिमलर एज पेर वह एक जैसे है एक्सेप्ट पोर उस एक करेक्टर के लिए जिसके रिगार्डिंग उनके अंदर क्रॉस किया दा रहा है तो वन करेक्टर विद कॉंट्रास्टिंग रेट एंसी आइटी की लाइन है भी मत्र नहीं मेंडल के चौदा तदुरुप प्रजनी मत्र की किसमों को चाटा तो जोड हो सकता है राउंड रिंकर्ड कलर हो सकता है यलो गरीन इस तरीके से तो आंसर हो जाएगा आगे बढ़ते हैं क्रिस्ट नमर्ट 26 की बात करते हैं विच प्रूव्ड एट मेंडल रिजल्ट पॉंटेट तो जनरल रूल आप इनर्टेंस रेधर देन बिंग अप्स्टेंटिट इड आइडिया नें मैं से किसे यसी दो था कि मेंडल की जो वंसागती के नियम थे उनमें व्यापकता थी वह ऐसे हवा में नहीं थे वह एक तरीके से साइंटिफिकली प्रूव थे और वह केवल एप विचार नहीं थे जितना उस दोर में टेक्नल थी उसके अकोर्डिंग मेंडल नहीं का थी जो है उसको जान सब परका था उसके लिए उनमें टेस्ट क्रॉस भी किये थे तो क्या आप कौन सा यह प्रूव करता था उसी के रिगार्डिंग हम लोग बात करें तो पहला ओप्शन देखें अकन्फरमेशन ओफ हीज इंट्फिरेंस फ्रम एक्सपरिमेंट ऑन सक्सेसिव जनरेशन ऑफ इस टेस्ट प्लांट जिस भी प्लांट को वर्क कर रहे है कई जनरेश से जो है यह सब उनको पता लगा तो उसी के रस्पेक्ट में यह आंसर आपका हो जाएगा बाकी तो इनको ऑप्शन बनाए वे उनको चेंज किया हुआ है कि ता कन्फिरमेशन ऑप हीज इंट्रफिरेंस फ्रॉम को डॉमनेंस ऐसे बना दिया है इसी लाइन को चेंज कर दि हुआ रिए हैं好 है 27 अग्योसर की बात करते हैं कि नीजिखwind के टेट दुट देखो कि अगर डॉमिनेंट जो रिट कि अगरं दॉब बात करें जैसे हाईट जो है उसके लिए टॉन होला है तो तो dominant gene जो एक्सप्रेस होता है protein बना जाता है लेकिन रिसेश्यों की बात अगर करें जैसे जो dominant है तो इसका expression हुआ इससे enzyme बन गया और enzyme ने substrate से reaction की तो product बन गया और जो product है उससे क्या create हो गया phenotype लेकिन अगर यही रिसेश्यों है और इसके अंदर अगर मुटेशन हो जाए और यह रिसेश्यों हो जाए तो इससे या तो enzyme बनेगा लेकिन वो function नहीं करेगा और यह enzyme बनेगा ही नहीं यह enzyme का formation हो गई नहीं तो दोनोई condition के अंदर substrate का product में चेंज नहीं होगा जैसे अपने लोगों ने पढ़ा भी है कि non-modified जो है उससे enzyme बनता है उसके तीन रिजल्ट होता है यह तो enzyme बनता है लेकिन less efficient होता है और वो substrate को product में change कर देता है यह फिर दो condition थी पहली condition के अंदर modified non-modified के जैसा था और दूसरी तीसरी condition में non-functional enzyme बना और तीसरी के अंदर enzyme बनाई नहीं था तो दूसरी और तीसरी condition के अंदर enzyme जो है मलब substrate जो प्रोड़िक्ट में चेंज नहीं होगा यह नहीं होगा और दूसरी की तरह होगा ठीक है तो यहां पर आप लोग देखें कि रिसेश्चिव ट्रेट जो है वो किस वज़े से दिखते हैं प्रजेंस ऑप dominant नहीं अगर dominant अले की प्रजेंस भी तो फिर तो रही जो ट्रेट हो dominant देखेंगा रिसेश्चिव नहीं नहीं है इस से लेट नहीं है यह भी अपने अंदर जो इंदर उसके नेक्स जो को incomplete dominance है न तो उसके concept के अंदर last last की लाइन यह है जिस पर भी मैंने आपको discuss करके चीज एक्स्प्रेंड किया ना तो आपने आंसर हो जाएगा थर्ट बिकोज नो इंजाइन इस प्रोडूज ऐसी condition के अंदर होता है कि अलब डॉमेंट जो है वह हो में भी एक्सप्रेस होगा और हेक्ट्रों में भी होगा और हेक्ट्रोड जाइकस कंडिशन के अंदर एक रिसेश्चिव जो एलिल है वो पॉपूलिशन के अंदर छोपावा रहता है यानि नेचर जो है वो एक्ट्रोज यगस कंडिशन के अंदर रिसेश्फिव ऐलिल का सब्सक्ट्रों करती है यह एक वह दूनों रिसेश्चिव एक साथ जाए होई हो मोगा चैक्र पालत बनेगा नहीं और वह उर्डस्टम ही तो उसका नेक्सल सेलेक्शन नहीं होता है जो म्यूटेशन है जिसकी वज़े से बनेगा वह नेचरली सेलेक्ट अगर होता है तो होता हो में सेलेक्ट नहीं होता तो आगे बढ़ता है 28 नमर क्युशन जो है उसके बात करते हैं कि एक इंडूईजल होमोजागस पॉट टू लोकाई के लिए वो जो है सब्सक्राइब हेट्रोजागस दो लोकाई के लिए वो हैट्रोजागस है। रोच अब प्रोड्यूज वन मीलियन स्पम् करता है हाव मैंने स्पम् आ विल है वोत डॉमनेंट यह दो डॉमनेंट यह आप लोग देखें एनके वल्यू कैं या निक बनेंगे चार और चार गेमित अगर बनते हैं तो हम लोग देखने capital A small A capital B small B capital B small B इस तरीके से यह देखो 1 by 4 दोनों dominant है 1 by 4 एक dominant एक recessive है 1 by 4 एक recessive दूसरा dominant है and 1 by 4 दोनों क्या है recessive इस तरीके से आप लोग देखें क्या पूचा है कि 1 million sperm जो है वो यह produce कर रहा है तो फिर क्या पूचा हाव मेनी स्पम विल है वो बहुत dominant एलिल दोनों dominant एलिल यह देखो 1 by 4 में है और एक million है तो एक million का 1 by 4 कितना हो गया 0.25 million जो गेमेट्स हैं वो कैसे होंगे से इस टाइब के इसी तरीके से यह क्यों अगर ऐसा होता हाव मेनी विल है वो बोथ recessive एलिल तब भी आंसर क्या होता 0.45 तो 0.45, 0.45, 0.5, 0.5, 0.5, 1 million हो गाईगा तो इस तरीके से इसका recessive boost था ऐसे guess में 0.5 answer हो जाता है यह 0.5 million हो तो उस 1 million के अंदर दोनो एलिल जो dominant है तो उसके respect में आसर हो जाएगा 0.25 million यानि 4 चले आगे आगे 29 नमर के उसन देखें इफे cross is made between मतलब इन के बीच में अगर cross होता है तो उससे जो भी इंडिविजन बनेगा तो जीनो टाइपिकली तो यह ऐसा होगा capital A small A और phenotypically उसके अंदर A ही express होगा तो simple सता जीनो टाइपिकली capital A small A और phenotypically A यह answer हो जाएगा जीनो टाइपिकली यह possible नहीं है जीनो टाइपिकली यह भी पॉसिबल नहीं है जीनो टाइपिकली यह पॉसिबल तो है लेकिन फिनो टाइपिकली 31 देखें क्यूसर नमर 31 सेट करेक्ट वन रिगार्डिंग डाउन सिंड्रोम जो है वो ग्रॉमोजोमल जीनोमेटिक ब्यूटेशन का करेक्ट पोच रहा है तो कॉज ओप डिस जनेटरिक डिसॉर्डर इस प्रजेंस ओप अन अडिशनल कॉपी ओफ क्रॉमोजोम नमर 21 बिल्कुल सही है इस फॉस्ट डिसक्राइट बाई लेंग डाउन डाउन 1966 नहीं है 1866 ऐसे रहां हो गया अफेक्ट इंडिविजल इस विद लार्ज नहीं स्मॉल रांड हेड होगा और फरोड तंग फिजिकली और मेंटली नॉर्मल नहीं है फिजिकली मेंटली भी हो क्या है अब नोर्मल है तो इसलिए यह भी नहीं होगा अफेक्टेट प पून रूप से खुला हो गया और वह तो बड़ा बड़े की वज़े से गलत हो गया और सार्रिक और मांसिक रूप से क्या लिखर का समन्न नहीं है इसका वर्णंस अब एटिन 66 में हुआ था मलब खोज किया गया था यह रोंग हो गया तो आंसर इसके अंदर बन हो जाएग कि इस अनवांसिक विकार का कारण 21 जो है उसके एक एक्स्टा कॉपी है ठीक है आगे बढ़ते हैं अई चर्टीट्व नमर जो क्यों है उसके बात करते हैं यह डिजीज कोज्ट वाइए लोजोमल प्राइमरी नॉन डिस जंग्शन अलब एक्स प्रामाजों मॉर्ट उसका नॉन डिस जंग्शन हो रहा है तो क्लाइन फिल्टर भी हो सकता है टरनर भी हो सकता है वह और मेंडेलियन इसोडर है यह पोएट मुटेशन का एक्जामपल है एल्विनिपनेज़म भी मेंडेलियन इसॉडर पोएट वेजैसे आगे हो रहा है यह देखो क्लान-feltर शिंड्रोम 44 पुलस एक्स-एक्स-वाई-लाजम लॉं जंक्सिल की वाज़े से हो रहा है ठीक है तो आंसर हो जाएगा यहां पर कौन सा थर्ड 33 की बात करते हैं विच वन फ्रॉम गिवन बिलोव इस पिरिएड ऑफ मेंडेलियन हाइब डिजेशन एक्सपरिमेंट एक्सपरिमेंट हुआ था सब्सक्राइब करते हैं तो इसके अंदर अपना कौन सा होगा एटीन फिप्टेशिक से एटीन सिक्स्टी रीत वाज़ेगा से चलो आगे बढ़ते हैं 34 नमर क्युस्टन जो उसकी बात करते हैं विच बन इस नौत रिलेटेट विद ब्लूट गूप इनेटेंस इन वन डॉमिनस भी है आई ए इसमोल आई पि को डॉमिनस भी आई ए आई भी मुल्टिपल अलेलिजम भी है आई ए आई बी स्मोल आई तो इसका मतलब को डॉमिन सब्सक्राइब को डॉमिनस भी मुल्टिपल अलेलिजम इन कंप्लेट डॉमिनस इस से लिए नहीं है नीट में भी आई आई बढ़ता है 35 नमर क्युस्टन देखे है वाट इस दा जनेटिक डिसोर्डर इन विच एन इंडिजिवल इस क्रेक्टराइज वाई इस प्रक्राइब को डिए नहीं होता तो इसका फोर्मेशन नहीं होता उसके वजह से जो प्रक्राइब की कमी की वजह से सब्सक्राइब करें नहीं बन पाएगा आप एन फिन नहीं बन पाएगा और तरफीनल एलनिन के आप लोग करी हो में आपनेक तो शीन के बीच में मांनलो दस पर जैंट रिकॉंबिनेशन होता है इसका इनके बीच में जो जाएगी 10 cm पी और डी के बीच में माल लो इस पर्शेंट जनेटिक रिकॉमिनेशन होता है तो उसका मतलब है डिस्टेंस हो जाएगी 20 cm तो यह जो इन्ट है ना मॉर्गन के इन नहीं बताया कि जितना दो जीन के बीच में रिकॉमिनेशन होता है वो उनक सेंटिकल यूनिट सेंटिमोर्गन या क्रोस यूनिट के अंदर भी इसको एक पर्शेंट रिकॉमिनेशन या क्रोस ओवर हुए तो वन सेंटिमोर्गन या मैप यूनिट जो है उसके लिए यूज की जाती है ना तो आंसर हो जाएगा फॉर चलो आगे बढ़ते हैं 37 नमर क एक अथर्ड अपना इसमें भी बेठ रहा है हॉब हूब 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 है तो ओली जैनिक इनेन्स मैनी जीन गवर्न एक सिंगल क्याप्ताइट्ट वान तो एक अथर्ड हो गया प्लियो ट्रोफी सिंगल जीन मल्टिपल कर्रेक्टरसिंगल जीन-इन्फूनिश मैने बोट एलिल एक्सप्रेस देमसेल्फ आई आई भी था ना डॉमिनेंस एक हेट्रोजाइगेस कंडिशन में क्यों वाले एक एक्सप्रेस होगा ना तो इसका हूं दोब है एक का थर्ड बी का टू सी का एक नोगो एक का बन हो गया आपका नहीं एक थर्ड एक थर्ड एक थर्ड बी का जो है वो और सी का क्या लिए अपने टू और उसके बाद में जो है उसका फॉर्ट वांसर उपना हुजाएगा थर्ड चले आँगे बढ़ते हैं आउग थैटी एट नमर के उससंद्द जो है उसकी यह बात हम लोग कर लेते हैं ऑनना एक ऐसेटमेंट से स्टेटमेंट से लिया है मैंडल का दो वर्वट था वह 1865 प्रकाशित में था ठीक है उनका ऑफ्यकी प्रकाशित के अंदर समोल सेंपल साइज कब था ना सेंपल साइज सी भात था यह वाला रोट वह और उन्होंने इस पिद आप अएपरिशन फ बाइलोजिकल को यूज किया था बाइलोजिकल प्रॉब्लम में जो उनकी सक्षेज का भी एक राज था था लेकिन इसके अंदर रॉंग वन पूच रहा है और रॉंग वन जो हूँ आपका हूं सब्सक्राइगा सब्सक्राइगा जेक है अब थैटीन नमर क्यों संदेखें मेंडल फॉर्मूलेटेट दा लॉप्यूटी अपक्यूटी अपने स्टाइग में बात कि थी लॉप सेग्रिकेशन और वो किसके कोटिंग था पॉनो हाइब्रेट क्रॉस पॉर अंसर हो जाएगा कि आगे बात कर लेते हैं फॉर्टी नमर क्यों मेंडल डज नोट सेलेक्ट विच करेक्टर इन हीज एक्सपेरिमेंट में अपने एक्सपेरिमेंट में कौन सा करेक्टर यूज नहीं लिया था आपको पता है सीड कलर फ्लावर कलर स्टेम हाइट और सेप फ्लावर थी ठीकिन प्लांट के कलर के रिस्पेक्ट में नहीं था कलर थी नहीं थे पोड़ कलर सीड कलर एंड फ्लावर कलर ठीक है आओ तो सेकंड आंसर इसमें हो जाएगा 41 की बात करते हैं और फ्लांट है कि टू डिफ्रेंट एल ओफजी इन डेन इस फॉर एक जीन के डिफेंट अलेल है यासे कप्तल टी है तरो ट्व हो गया तो हमोजाईगस हों आइप हमिजाईगस तो एक डीपलोड और गनीजम होता है और उस डीपलोड ऑर्गनीजम में एक जीन जो है उसक लो मेले जो है वह एक जीन के लिए हैमी जाइगस है क्यांकि दूसरा उसका यह उनल यह अगर हो तो यहां पर अपना जो क्योंटियू नाइक के लिए अपना निन पर धॉल नूमर क्योंटियू नयूंटियू मैं देखना है कि इक्स प्रवाव तो हे परभाव को केवल मी यह तो इसता में होस्टा में अ और अगर यही रिसेश्यों के लिए होता तो फिर आंसर क्या होता ओनली इन हो मुझाजर्स क्यों फोर्टी थ्री नमर जीन डू नोर्टू अकर इन पेर आज यह बढ़ा था कि जो गेमेट्स होते हैं वो प्यूर्स मतब आज ही डिसकस किया था तॉर्स चेन उतन होता है और उसके अंदर वो जीन जो रिपीट नहीं होता है तो एंब ही टू अन है यह भी ही टू आन है यह भी 2 न यानि इन तीनों के अंदर जीन रिपीट होगा लेकिन यह तो प्यूर है वह यह तो एन है और इसके अंदर एक जीन की एक ही को भी दूसरा नहीं है न तो आंसर अपना हो जाएगा 4 चलो हागे बढ़ते हैं 44 नमर की उसन देख लें जो आपका यहां पर क्या दिया है साइटो प्लाज्मिक इनेटेंस और इसको आप लोग कह सकते हैं मेटरनल है यूनिपरेंटल है है माइटो कुंड्रियल है ठीक न तो साइटो प्लाज्मिक अपना यहां पर आंसर हो जाएगा चले आएगे आएगे बढ़ते हैं यहां तक अपना हो गया तो आगे बढ़ते हैं 45 नमर की उसन देख है 45 एजीन लोकेटेड ओन वाई क्रोमोजोम है उस पर कोई जीन है तो उस पर आपको बता कि एस आर वाई जीन है सेक्स डिटर्माइनिंग रिजन और वाई क्रोमोजोम क्या बनाता है तो यह टेस्ट्रमाइनिंग प्रक्टर रहे जिसके वज़े से इसके लावा पॉरक्यू पिंस किन जीन है इसके लावा है पर्ट्राइकोश्यस इयर पिनना के उपर जो बाल है उनका ना है और यह पर आगे बढ़ते है। 46 नमर की उसन देखिए ए मैरीज बिट्विन नॉर्मल विजन में ना एक्स वाइ एंड कलर ब्राइंड वुमेन यानि दोनों ही एक्स क्रोमोजोम पर कलर ब्राइंड देखिए न दो गेमेट यह बने इधर एक यह बना जिसके अंदर एक्स क्रोमोजोम पर हमोफिलिक मुझूद है। और इस कंडिशन में आप लोग देखें कि 100% जो डॉक्टर है वो क्या है क्या है केरियर है और 100% जो सन है वो क्या है अफेक्टेड है कि देखो ना इस किसन में क्या पुछा है कि नॉर्मल विजन में ना तो और जो स्थ्रोंजों पर नॉर्मल है एंड कलरड्लाइड वोमेन और में कलरड्लाइड डॉक्तर रीफे अपना असर हो गया बाकि ओ देखो ना नॉर्मल सन पॉसिबल है इगार डॉक्ट टो चलो पॉसिबल है लेकि नोर्मल पॉसिबल है तो चलो ठीक लेकिन 50% करिये तोड़ी है एसलिए अंसर होगा है यह फॉस्ट चलो आगे बड़ते हैं कि अब क्रोस बिट्वीट इंडिविजल हमोजागस 4 एप मिल्च पर आप्लस ब्लस प्लस यह पिर ऐसे एक लेक लेख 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 लिए इन दिस क्रॉश थे इसका मतलब है चार सो जो बनेंगे वो कैसे होंगे रिकॉमिनेंट टाइप के चार सो बनेंट रिकॉमिनेंट टाइप के देन डिस्टेंस बिट्विन ए एंड भी ए और वी जो है उसके बीच में डिस्टेंस कुछी है तो आप लोग देखें कि आपते डिकॉमिनेशन फ्रिक हिंच अगरम लोग बात करें आप ऩॉप्रेपर रिकॉमिनेशन फ्रिक क्यों फ्रिकॉमिनेशन फ्रिकॉमिन मुच क्वेंच सब्सक्स despiseं ये यह आगी चारवर रिकोमेनेंट है तो 400 रिकोमनेंट है और टोटल प्रोजेन ही कितनी है तो प्रकोमनेशन फ्रिक्वेंसी क्या आ गई कि इसका मतलब है जो डिस्टेंस है ए और बी के विच्च में केतनी हो जाएगी इस तरह के से अपने इसको पता कर सकते हैं चले आगे आओ ओर इनका एक्सप्रेशन जो शेक्स औरमौन करते हैं तो थो कि सकेन्ड सेक्शुल के सट और वह भी ओंडी कि छिओ भी अपरोदक हैनं वडि गो दोनों एक्स एक्स्प्रेश्न है यह सक्स डैट जो एक एक है sex influenced उसके जिन भी autosome पर होते हैं लेकिन उनका expression किसी एक particular जो sex उसमें ज्यादा था जैसे pattern of bald नहीं साना हाला कि दोनों में express हो रहा है एक के अंदर ज्यादा होता है उसका control भी sex hormone करते हैं तो यहां पर जो है memory gland का है मेल के अंदर जो दाड़ी मूच है उसके regarding है तो यह तो sex linked नहीं यह autosome थोड़ी है sorry allosome थोड़ी है अगर allosome पर होते हैं तो sex linked कहते है sex limited trait बिल्कुल सही है एक sex तक ही वो सिमित रहते हैं लिम्टेट रहते हैं सेक्स डिफ्रेंटिट नहीं लेंगे डिट माइनिंग नहीं लेंगे सेगें लॉप्शन यह आपका प्रक्रक्टर हो जाए और 49 नमर क्यों देक bonds क्लश्टर अब जीन तो complete linkage qe इसका मतलब है इनके बीच में जनेटीक रिकॉमिनेशन तो नॉन सिस्ट के बीच में और जो पीकेमेट बनेंगे वह 100% कैसे बनेंगे पैरेंटल टाइप के बनेंगे तो फिर देखते हैं क्रोमोजूमल नहीं क्रोमोजूममल मैप तो शों ही रहा है जैसे ए डी इसीं डी अधीं हो रहा है यह वाला नहीं यह एंडिकॉम्ट्रीफ ड्यूरिंग मियो से नहीं कंप्लेट लिंक कीज फिर डूनॉट शो- इंडिपेंडेंट् बिल्कुल independent assortment शो नहीं होगा आप लोग देखो ना कि अगर कंप्लेट लिंकेज का केस है ए और यह और भी कंप्लेट लिंग्ड है तो इसका मतलब इस दोरान भी अपन लोग एन की वेल्यू जो लेंगे वह एक लेंगे रूल है यह कंप्लेट लिंकेज का तो इसमें इंड independent assortment नहीं होगा और दो प्रकार के केमेटी बनेंगे एक तो बनेंगा capital A, capital B और एक बनेंगा small A, small V क्योंकि genetic recombination होता है यह देख न सिस्ट्र क्रॉम्ट्रीट की फोर्म में अगर रेप्रेजेंट करें यह देखा, capital A, capital A और कुछ डिस्टेंस, स्री complete अगर लिंकेज है न और small V, small V, तो अगर complete linkage है, बिल्कुल पास-पास है तो इन नौन सिस्ट्र क्रॉम्ट्रीट के बिच में genetic recombination नहीं होगा और अगर नहीं होगा तो जब भी अलग होगे तो 50% यह बनेंगे, 50% यह बनेंगे, independent assortment होगा, तो 1 by 4, capital A, capital B, 1 by 4, capital A, small V, 1 by 4, small A, small V, 1 by 4, small A, small V, यह बनेंगा, complete linkage है, तो 1 by 2, capital A, capital B, 1 by 2, small A, small V, यह बनेंगे, 100% parental type, incomplete linkage होगा, तो हलका सा recombination होगा, तब parental type ज्यादा बनेंगे, capital A, capital B, ज्यादा, small A, small V, ज्यादा, और recombinant, capital A, small V, small A, capital B, वो कम बनेंगे, यह rule है इसका, ठीक है, तो independent assortment जो है, वो शो नहीं करते हैं, और cell division के respect में ऐसा है, यह कुछ है, तो answer हो जाएगा, अपने इसका third, ठीक है, आगे बढ़ता है, question number 50 की बात करते हैं, one of the gene present exclusively on X chromosome, in human is concerned with, मतलब sex linked character की बात हो रही है, और ऐसा character जिसका gene X chromosome के हो, तो sickle cell anemia autosomal है, thalassemia autosomal है, alpha thalassemia, beta thalassemia, यादन आपको, alpha thalassemia 16 गुन सुत्र, beta thalassemia 11 गुन सुत्र, red green color blindness, बिल्कुल color brightness का जिन जो हो, एक क्रों जों पर मुझद हो था है, अलबिजन, albinism जो autosomal है, तो देखो न, autosomal linked recessive, autosomal linked recessive, autosomal linked recessive, autosomal linked recessive, और यह हो गया, allosomal linked recessive, तो आपना कौन सा, third, हाँ, question number 51 की बात कर लेते हैं, lack of independent assortment of two gene A and B in fruit fly, fruit fly में कोई एक कॉट्र, color change, कर लेते हैं, lack of independent assortment fruit fly के अंदर कोई gene A and B, A and B, उसके बीच में जो है, वो independent assortment नहीं हो रहा है, है न, फल मक्की में दो gene A and B के मद्या स्वतन तरफ यह उनकी अनुपस्य थी, इसका मतलब है, उनके बीच में distance काफी कम है, यानि linkage ज्यादा है, तो यह किस वज़े से होगा, lack of independent assortment of two gene A and B in fruit fly is due to linkage, क्योंकि एगर independent linkage ज्यादा तो independent assortment कम, linkage ज्यादा तो crossing over कम, linkage ज्यादा तो दो gene के बीच में distance कम, linkage ज्यादा तो genetic recombination भी कम, inversely proportional नहीं है, ठीक है, तो answer होजाएगा 4, 52 नमर के उसन जो देखें, longer the chromosome of an organism, एक organism जो है, उसका chromosome जितना लंबा होगा, paternal and maternal, यानि उसके उपर उतने ही ज्यादा जो है, लोकस होंगे, जिनके उपर अलग लग टाइप के नॉन एलिक जीन होंगे, इस तरीके से, तो longer the chromosome of an organism, the more genetic variability it gets from, कितनी जैसे आप लोग देखोंगा, capital A, capital A, capital B, capital C, small C, small D, capital R, small R, capital P, capital Q, small Q, जितना लंबा chromosome होगा, उस पर उतनी ज्यादा जो है, अलग लग लग लोकस के उपर जीन होंगे, इसका मतब है, उनमें उतना ही ज्यादा जगह पर genetic recombination होगा, और यह genetic recombination किन के बीच में होगा, homologous chromosome में, non-sister chromatrid के बीच में, जिसकी बज़े से, recombination type के gamet जो है, और produce होते हैं, तो longer the chromosome of a normalism, more genetic variability, it get from processing over apna answer, ठीक है, यह तो एक टाइब का अपन क्रॉमोजोम अबरेशन पड़ते हैं, यह normal process है, second वाला, जो mutic division के तुरान होता, जिसकी वज़े से continuous variation create होते हैं, समझे रहे हो, linkage से related नहीं है, mutation नहीं है, mutation जो है, उसकी वज़े से discontinuous variation आती है, और जो क्रॉशिंग होएर है, homologous chromosome में, non-sistocromative के बीच में उसकी वज़े से continuous variation आती है, और इसकी वज़े से discontinuous ठीक है, चले आगे, आप 53 number questions उसकी बात कर लेते हैं, hemophilia is more commonly seen in human male than human female because, आप लोग देखे हैं कि hemophilia x-linked recessive disorder है, और x-linked recessive disorder है, वो dominant gene की कमी की वज़े से है, और female में 2 x हैं, इसलिए उस disease के उन में होने की chance कम है, क्योंकि आप लोग देखो ना, female के अंदर अगर दोनों x पे capital R, capital R है तो disease होगी, लेकिन बैचारे male की पास तो एक ही x chromosome है ना और उसके उपर capital R है कि बच गया पढ़कर उस पर capital R नहीं है तो उसके अंदर disease हो गया क्योंकि दूसरा तो आई है ऐसा भी को डिलेशन नहीं है वो chromosome की presence का है कि this disease is due to x-linked recessive mutation x chromosome पर जो जीन है उसी भी mutation की वज़े से वो recessive हो जाता है और x chromosome जो है मेल के अंदर एक ही है इसलिए यह disease जो है वो जैदा किसमे होती है मेल के अदर है चले आंगे आओ 54 नमर जो कि उसके बात करते हैं if Mendele chosen to study trait determined by linked gene अगर वो linked gene जो है उनके trait को अगर determine करते हैं तो अगर linkage होगा तो independent assortment नहीं होगा अगर वो linked वाला determined कर्माइन मतलब लिंक ट्रीट जो है उनको अगर सेलेक्ट करते तो ऐसे में वो क्या नहीं खोज पाते ऐसे में वो लॉड ओफ इंडिपेंडेंट अस्वेंट का पता नहीं कर पदते अब भी डॉमिनेंस उसका एक्सेप्शन क्या है इनकम्प्लेंड ओमिनेंस अगर वो लिंक्ट होते तो फिर इंडिपेंडेंट का पता नहीं लिगता है चलो आगे बात करते हैं फिप्टी फाइफ नमर क्यूशन जो वो देखें कि लिंकेज ड्रॉट्सवेल में जोख हो जा गया आपको पता है मॉर्गन के लिए सिदासा सिंपल सांसरता ने ने रखा is 56 डेखो कि लिंकेज ग्रॉप जो है वह लिंकेज ग्रॉप जू है उतना ही है ज अफ्लोट क्रोमोजॉँम नमेर है जैसे अपनी कोशी का तुह नहएं 46 तो यूमन के अंदर लिंकेज ग्रूप प्रिमेल एयॆ 22 ऑटॉसो और एक एक्स क्रोमोजुम तो 23 हो गयाा रूर मेल के अंदर 22 ऑटॉसों एक एक एक्स और दूसरा यानि 24 लिंकेज गुरूप किसमेघ्र के अंदर निन ठ्रू एक ठीक है अगर 18 पेर क्रोमोजुम है लिंकेज ग्रुप उसका आता हो जाएगा अठारा पेर में लग चाथेस तो लिंकेज गुरुप किता हो जाएगा 18 आंसर हो जाएगा थर्ड अधिशन देखें कंप्लीट लिंकेज जो है वो काफी रहर होता है और यह मेल ड्रोस फिलां के अंदर होता है क्योंकि उसमें एक्स और य कंडिशन तो आंसर अपना यहां पर सिदा मेल ड्रोस फिला इसलिए जो भी गेमेट बनाते हैं वह जो है वो पैरिंटल टाइप के होत जाने के लिए तो यहां पर तो क्या जाएगा लिंकेज लिंकेज और फिर क्या है टो इसका मतलब है यह नहीं नहीं लेंगे नहीं hundred अमटव्कामॉलएशन लेंगे तो मोर्गन कोईद यह नहीं जालएंट इ सिंस ठायब फिजिकल आशो सुच आइस्वह ग्लान लिए अगर नोन रिकोमेनेशन होगा अगर यहां पर जो है थर्ड के अंदर नौन लिंके यहां पर कश्मान रिकोमेनेशन नहीं फिर भी अपना यहां पर आंसर यहां पनी मैं तो आगि बढ़ती होगा इसगा सब्सक्राइब होता है तो जो फादर है उनके सेक्स क्रोमोजोम जो है वह सेक्स डिटर्माइन होता है इनका कोई उसका इपक्ट नहीं है एक्स और वाई तो एक्स जाएगा मेल से या वाई जाएगा उसके एक्सक्राइब होते हैं चलो आगे बढ़ते हैं क्योंस नमर बार बोडी इन फिमेल विद एक्स एक्स कंडिशन देखो बार बोडी का जो नंबर होगा टोटल नंबर ऑफ एक्स क्रोमोजोम माइनस वन यह आपको या रखना है अगर एक्स क्रोमोजोम जो है जैसे यहां पर कितने हैं चार तो इसका मलब बार बोडी कितनी हो जाएंगी तीन यह एक को छोड़ करके सारी डीक्टिवेट बार बोडी हेट्ट्रो कॉमिटाइजेशन का एक्सप्रेशन होता है तो यहां पर इस कंडि की अंदर A 1 बिल्कुल नहीं नहीं है और दूसरा जो हो एक विय्क नहीं तो फिर क्या है पूचाHHH कितना होगा क्योंकि दूसरा जो तो जो बच गया वही जो है वहाँ पर अब अमाउंट के अंदर होगा तो आंसर हो जाएगा ठीक है यह एक डॉमिन ट्रेट हो गया 63 नमर के उसके बात करता है इप पेरेंट आर केरियर फोर एलबिनिजम के लिए केरियर है तो पहले जो तीन बचे वह कैसे हैं अगर इस कंडिशन में केकटलीन मॉलेव त्रब सीज के अगब बनी अ क्यों संप सब्सक्राइब मिदाहिक डियकिस नॉर्मल के मदाब है की संप ट्रोगाल से श्रीरिय髏 सभी नॉर्मल नहीं होंगी ऑंपस्ट किसी बात करते हैं आट्रोसमल एंड गीन एंड एंड एन्ड एमेल इस हेंड एंड एंड एक नर एलिंगी जीन एंड एक लिए के लिए सब्सक्राइब एक्स और वाई कंडिशन और उसके उपर यह जीन आ गया है तो आप लोग देखो ना इसमें कितने अट्रोजाइगस होगे एंड की मेल्यू क्या है फोर इसका मलब है कितने यहां पर गेमेट जो है उनका प्रोडुक्शन होगा वन टू ट्री फोर मतलब 16 जो गेमेट है उनका फोर्मिशन होगा उन 16 में आपको क्या पूच्छा है ऐसे कितने होगे यानि small a small b small c और h वाली यानि एक्स क्रोमोजम तो आप लोग देखो ला इस से small a यानि की प्रोड़िटी क्या है वन बाइटो इस से small b की प्रोड़िटी 1 by 2 इस से small c की प्रोड़िटी 1 by 2 और इस से x की प्रोड़िटी भी 1 by 2 तो इन इन डिविजन प्रोड़िटी को मिल्टिप्लाई कर देंगे पन पोर इट 16 तो वन भाई 16 जो के में टेम वो इस टाइब के हो जाएंगे फिर यह आंसर हो गाई वन भाई 16 ठीक है आओ । सिक्स्टी पाइफ नमर को सभी तो और यह प्रसटेन जोटैप अगर यह जिनींटाइव वाला एक परसंट है तो तो अपने को क्या फांड आउट करना है कि उसके उन गमेट का पता करो जिसमें कम से कम दो डॉमिनेंट टेली लोड तो एक चीद देखो कि जो हो मोजाइगस उसको एक बार लिख देते हैं क्याप्टल आर श्मोल आर यह देखो क्याप्टल ए स्मॉल डी क्याप्टल वी क्याप्टल डी क्याप्टल वी स्मॉल आर क्याप्टल ए स्मॉल डी स्मॉल वी क्याप्टल आर क्याप्टल ए स्मॉल डी स्मॉल वी स्मॉल यह देखो और कि आम के टीन डॉमिनेंट यल वनवाई 4 दो ढुमिनेंट यल जो है baik 12 गॉनपर 59 छाई vessel 2 डॉमिनेंट अलिल तो कम से कम तीन एक दो 23 कम से कम दो भी तो है फिर यह देखो कम से कम दो इसमें भी कम से कम दो इसमें भी लेकिन इसके अंदर केवल एक अपने को क्या कुछ है कि इन 60 million में कितनों के अंदर कम से कम दो dominant एलिल होगे ना इसका मदब है ऐसे होंगे 3 by 4 into कितना है total 60 million 15 और यह हो गया 45 million ऐसे गेमेट्स होंगे जिनके अंदर कम से कम कितने dominant है दो कम से कम इसमें भी दो हो है इसमें भी दो तो 3 by 4 into 65 चलो आगे बढ़ता है 66 नमर के से अब लोग देखें अलबिनिसम इस डिटरमाइट रिशेश वी इनमें ना ओड़ों रिशेश्य होए ता प्रजेंस आप अलबिनिसम इन 50 परशेंट चल्डरन बॉन टुए कपल प्रूव देट अलबिनिसम एक रिशेश्य व ट्रेट है और एक कपल के 50 प्र थे इस बनट रेसे चल्डरन देखें अलबिनिसम रोल है जो क्या इंडिकेत करता है तो आप देखिए अगर ड़िनिसम के जिनोटाइप केम लोग बात करें तो जैसे एक के अंदर मानलो एक पेरेंट के अंदर ऐसा ले ले और दूसरे पेरेंट के अंदर ये कंडिशन ले ले कि एक पेरेंट जो है रही है रहत हो जाएकस और एक पेरेंट में अल्बिनिजम है तो यहां पर आपको देखें कि जो गेमेट का फॉर्मेशन होगा capital A small a फिर वहां पर एक ही के बिटे बनाए तो 50% प्रोजीन के अंदर albinism अगर है यह देखो 50% नॉर्मल है और 50% में albinism है तो albinism is determined by recessive gene in men presence of albinism in 50% child born to a couple prove that तो couples हो हैं वो थार homozygous नहीं दोनों homozygous नहीं है यह दो को है ट्रोजाइगस father is homozygous recessive for albinism हो सकता है and but mother is heterozygous यह सही है इसको माल लिया father और इसको माल लिया mother father is homozygous recessive for albinism and mother is heterozygous मतलब mother carrier father is homozygous normal homozygous normal तो फिर यह हो जाएगा यह वाला और अगर और and mother is heterozygous अगर mother heterozygous हो गई तो फिर तो सारे के सारे बच्चे normally हो जाएगी तो उसके अंदर तो फिल albinism हो गई नहीं न यह वाला option भी नहीं लेंगे बहुत parent are heterozygous for albinism अगर दोनों parent heterozygous हो गए तो फिर 50% जो बच्चे है उनकी अंदर करें साल आगें कि अगर दोनों heterozygous हो जाए तो इस डिखना है तो आगर दोनों होना चाहिए तभी 50 परशेंट जो बच्चे है उसके अंदर डिजीज होगी इसलिए आंसर कौन सा हो जाएगा अपना सिक्ट है आओ लड़के उनिक चांस के वन बाइटू तो लड़का होगा या लड़की इसके चांस हमेशा वन बाइटू होते हैं तो नो लड़के हैं और दस्वी संतान लड़की उनिक चांस क्या हो जाएंगे 688 संत्रीग नहीं क vermag जाते हैं और सूम की इसमें की अपसस्में है तो इसके अंदर जो है वो क्या trait assign हो रहे हैं तो आप लोग देखें कि अगर ऑउत। वि रइसमिम परिंट अगर डिजइज है सारे बचक्षों में इसका आप लोग नहीं है क्याएं फादर में लड़कों में जाता इसको भी अपर लोग नहीं लेगे एक्स लिंग रिसस्जश्य है या नहीं उसका पता करते हैं इसमें आप लोग देखें कि यह डॉट्र देखो अगर इसमें कि अगर अग्र इसमें जूर। एक पटा लग गया कि दूसरा तो पदर से आएगा ना फ़ादर नॉर्मल है और उनकी इस ग्रोम्जों पर इसका मतलब है इस पॉइंट से अपने को पता लग गया कि एक्स लिंग रिसेश्यू भी नहीं है तो बच गया क्या क्या कौन सा ओटो समल डॉमिनेंट उसको भी अप लोग जिनों टाइप से कर लेता है ठीक है अगर यह सब नॉर्मल है तो स्मॉले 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 यहाँ में नॉर्मल है तो स्मॉले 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 यहां मदर भी क्या ह्टरसे बाउनेंट ओर मेंनिया पर जेता है आप्तुर तो इसके प्रहुत पहले तो सब्सक्राइब दिसक्षाइब दिसके और एक लेंगे इस हैश्य वह गया वाल दिस्टाइबिया और यह परवावी हो गया और उप्रवावी हो गया एक्स्टी 69 नमर क्यूशन देखें यह भी वन्सावली से लिटेड है और यहां पर जो क्यूशन पुचा है गिवन पिडिग्री गिवन बिलो इस पिडिग्री ऑफ सब्सक्राइब है और दोनों जनक अगर स्वस्त हैं तो प्रोजनी में रोख जा सकता है वह करियर हो सकते हैं लेकिन अगर दोनों डिजीज्ड है तो सारे बच्चे डिजीज्ड होंगे तो जैसे यहां पर डिजीज्ड है तो जैसे स्मॉल एज यानि इन्व डिजीजन यानि एक डॉमिनेट होगा दूसरा इनके अंदर गर देखें देखो इसके को डिंग अप्षन देखते हैं कि इन इस the rbc औह बहुत पेरेंट विल भी दोनों पेरेंट मतलब इनकी बात हो रही है और इनके अंदर आप लोग देखें कि ये केरियर हैं तो HBA और HBS ये जिनों टाइब दोनों का है इसका मतलब एक तरीके से ये और इसके अंदर कुछ RBC जो है वो तो नॉर्मल होंगी और कुछ RBC ऑक्षिन के स्ट्रेस के अंदर सिकल सेब्ड हो जाती है तो जो भी केरियर होते हैं उसमें सिकल सेलनीमिया का ट्रेट भी होता है तो यहां पर देखें कि in this RBC और बोथ परेंट दोनों परेंट के अंदर RBC नॉर्मल तो नहीं सारी नॉर्मल तो नहीं होंगी सारी सिकल सेब्ड भी नहीं होंगी क्योंकि दोनों केरियर है तो नॉर्मल बोथ नॉर्मल एंड सिकल सेब्ड यह का मतलब यहां पर क्या एंड बोथ नॉर् कर सकते हैं तो अगर केरियर हैं तो उनके अंदर कुछ सीखल चैले नियमिया का ट्रेट भी होता है ठीक है चलो आओ आगे बढ़ता है 70 नमर की उसन जो है उसको देख लें इसके अंदर कुछ सींबल साइन सीयर ठीक यह इसमें क्या कुछ है यह नॉर्मल मेंटिंग है और यह पेरेंट से और यह उनकी तो रिलेटिव के विच में मेंटिंग के लिए यह आपका होगा चलो आगे बढ़ते हैं आप लोग देखो ना कि फिनो टाइब जो है उसकी तीन सर्तें सबसे पहली सर्त है परजेंस ऑफ जीन की परजेंस दूसरा दूसरी सर्त है एकस्प्रेशन एकस्प्रेशन उसकी लिए प्रफ एंव्रेमेंट कीप्रियों आगर तीनसर्त फुल्फिल हो रही है तभी फिनोटाइप क्रियुट होगा तो मुटेशन एंड लिंक इस यह अलग चीज है फिनोटाइप से लेट हम लोग कर रहे हैं अलांकि फिनोटाइप जो है वो किसका रिजल्ट है एक और गुलिजम का उसकी हम लोग बात करने हैं एक एक प्रोप्रि लग देखना दूर्मली सब में हो रहा है तो फिर एंवयरमेंटल चेंज़ एंड सेक्ष्व ल्डाइमोर्फिजम एन वार्मेंटल चेंज़िज को तो लो ले जेते हैं यह चीज़ लगा है इसका मलब है परजेंस ओफ जीन एंड्एंड ऐन्वार्मेंकल इंट्रेक्शन जीन का expression तभी होगा और लिए अगर अगर तो चिन को कवर कर दिया तो उसका इंट्रेक्शन वा नहीं तो जीन के एक्स्प्रेशन के लिए या एक और्गनिजम में प्रॉपर फिनोटाइट के लिए यह चीज फुल्फिल होना ज़रूथी है ठीक है आओ तो आंसर हो गया फूर 32 नोमर सक्टास ने उसके बात करते है Uman जो है जिसके थू इस टर्ड के चार श अगेमेट इस का मतलब वह कि एकर चारो टावच का मैं रहा है तब तो दोनों के लिए ंया क्मियु खी या एक तरह के से इन Mansion मड़ कि त हो गया बन रहे हैं तो उस पर उसका जिनी फैरोग पुछा तो दोनों के लिए वो क्या हो जाएगा है इसमें चारो पोसिबल नहीं है इसमें भी चारो पोसिबल नहीं है इसके अंदर चारो पोसिबल है चैक है आओ कि 73 नमर क्युस्टन जो है उसकी बात करते हैं अ गया प्लावर्ड प्लांट आप लोग ये इनकम्प्रीट डॉमिनेंस वाला रेड वाइट और यह क्या बन गया पिंग डॉमिनेंस एफ वन किसी एक जैसा को डॉमिनेंस एफ फ़न डोनों जैसा इनकम्प्रीट डॉमिनेंस एक फन दोनोंका इंटर्मिडियेट कि तो यह एफ वन जो है वो दोनों का क्या इंटर्मिडियर्ट तो इसमें क्या किया जा रहते हैं अतर हैं कसी बंद गई पिंप्रशेंट बंकेंंग्ट को वाइक तो वह यांप कोई ऐसा तो पिंक नहीं होगा रेड की यहां पर होई नहीं सकता तीन रेड तो आंसर हो जाएगा वन यहां पर भी देख लेते हैं एक गुलाबी और एक वाइट बस परफेट हो ठीक है आओ तो इनकरेक्ट स्टेटमेंट जो उसको अपनों को देखना है तो मल्टिपल एलिल केंदी फाउंड ओनली वेन पॉपुलेशन स्टेडी आरमेट बिल्कुल सही है कि बहु यह कल्पी जो उनका लेवल की जो स्टेडी है वो पॉपुलेशन लेवल पर होती है ओके फिर क्या प ुला है अगर पैरनों फेलमन स्टालीन हो इसकी मैट पेन नहीं हो गई तो इनका स्टमेंट इन पनिपेंड नहीं और पर इनका इन पर नहीं है यह पैटरल नीचे भी जा सकता है यह पैटरल उपर भी हो सकता है यह इनका लाइमेंट एक दूसरे से इनडिपेंडेंट होता है तो यह वाला ठीक है फिर क्या है कि बेटा थेलेसीमिय इस इसका मतलब है यह वाला यहां पर इनक्रेक्ट हो गया फिर एक किया है यह लोटेंट हमोगलोबीन इस तरीके से यहां पर इनक्रेक्ट पूच आता और इनक्रेक्ट जो आंसर हो जाएगा कौन सा ठीक है तो आगे बढ़ते हैं कि चलो कि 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 75 नमर क्यूसन जो उसकी बात कर लेते हैं आपने को उसी के रेस्पेक्ट में क्या देखना है इनक्रेक्ट देखना है ठीक है आप लोग देखें दो क्रॉस थे क्रॉस एक रोस भी क्रॉस एजो था वो था आई कलर क्रॉस एक ही अगर बात करें तो वो था आई कलर और बोडी कलर के लिए यानि वाई और डब्लू वाला था वाई एंड डब्लू यह फी मेल थी जो रिशेसिव थी और जिसके अंदर यलो बोडी वाइट आई थी और क्रॉस एक अंदर में एक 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 साद दूसरा वाई था आप उस एक्स पे जो मेल में था वाई प्लस डबलू प्लस था और यह था ब्राउन गोडी रेड आई इसी तरीके से प्रॉस बी जो था उसमें फ्नेल जो थी उसके एक्स क्रॉमोजॉम ञों जो थे उस पर क्या था डबू डब्लू और एम एम है ना वाइट आई मिनियेचर वी और जो मेल था उसके अंदर एक्स क्रोमोजॉम पे डबलू प्लस और एम प्लस है ना रेड आई एंड नॉर्मल विंग है ना तो क्रॉस ए में एफ टू जनरेशन के अंदर पैरिंटल टाइप ज्यादा है थे 98.7 और रिकॉमिनेट क इसलिए वहां पर आप लोग उस रिजल्ट से पता कर सकते हैं कि दो जीन के बिस्टेंच ज्यादा है यानि लिंकेज कम है तो उसी के लिए आपन देख लेते हैं यही सब बोडी वरे टाइटली लिंक्ड बिल्कुल सही है यह वाला देखो तभी रिकॉमिनेंट जो थे 1.3 आया था और प्रेंटल टाइप 98.7 आया था जीन फोर वाइट आई एंड येलो बोडी शो ओंली 1.3 परसेंट रिकॉमिनेशन अभी जो बताय था को मैंने सही है फिर तीस जीन फोर वाइट आई एंड मिनियेचर विंग शो 37.2 परसेंट डिकॉमिनेशन यह भी सही है यानि 62.8 परसेंट जो है वो क्या स्यो कर रहे थे पैरेंटल कॉमिनेशन दो स्टेंथ आप लिंकेज बिट्यून वाई एंड डवलू इज मॉर लेस नहीं देन डवलू एंड डवलू और एम में तो लिंकेज की स्टेंथ लेस है और वाई एंड डवलू के अंदर ज्यादा है इसलिए आंसर कौन सा हो गया यह फोर जो की इसके अंदर गलत हो ठीक है आओ बात करते आगे ऐसा फिगर भी आएगा आगे लिए अपने एक्स्प्राइनेशन के लिए उस आगे देखते हैं 77 नमर के उसन यह बाइनोमिनल एक्सपेंशन एक्वेशन थी आप याद होगा एक्स प्लस बी वाई का होल स्क्वाइर और इसके अंदर अगर अपन इंडिविजल गेमेट की प्रवालिटी रखे वन बाइटू टी का और वन बाइटू स्मॉल टी का उसक हरी किस से यह देखो वन बाइट प्रक्टल क्यपटल आर वन बाइट वास्मॉल आर और स्मॉल आर और वन कीक्ष ग्यादा और नियुक्ट अंदर तो आपना अंसल को सावगा था बाकए कि ये वालिकल बढ़ और यह बहुत हो जादा होगा यह अपनी पर्फेक्ट यहां क्रोमोजोम मुवमेंट दूरिंग मियोसिस है यह स्टार्टिंग के अंदर मैंने अलग ऐसे नाम दिये भी थे और आपको बता है था 1902 के अंदर माइक्रोस्कॉप की खोज हो गी थे तो ऐसा वर्क कर लिया था ठीक है आगे बढ़ते हैं सेवंटी नहीं नुमर की संदेखें अगे अकोर्डिंग तो वॉल्टर सटन एंड बॉवेरी बीएवियर और क्रोमोजोम वाद पैरल टू बीएवियर और वाट तो क्रोमोजोम का ज वाला स्टीम है एक की थीं नमर की उतने थे कि एक यह दो पैरेंटथ देखो तो टय्फंतल ए нес भीक्रातल सिटेखती केब्टल डी पार आख्रोस हुक से इसे is बी small b capital C small C capital D capital और प्रोजिनी क्या है यह है capital A capital A capital B capital B capital C small C capital D capital D अब आप लोग देखें कि अगर दोनों जनकों का दोनों प्रेंट का अगर जीनो टाइप सेम हो तब लेकिन वस्ट जो फॉर्मूला है उसको छोड़के बाकि अब इसमें जोरत नहीं है यहां फिन अप्लाइन होते हैं यहांपर देखें हैं हेट्रोजागों कितने हम यहां पर फॉर दो एकांइट था दो फॉर यहां पर कितने हैं 1 2 3 यह पर तो बन गए यानि एट इन्टु फॉर कितने जाइगोड बन जाएंगे 32 जाइगोड बनेंगे उन 32 जाइगोड के अंदर इस टाइप के जिनो टाइप वाले जाइगोड कितने होगे यह क्यों सर पूछ रहा है तो देखते हैं अब इसमें चेकर बोर्ड बनाने की जूरुत नहीं इंडिवीज्वल प्रॉब लग जाएगा यह देख लेगा यह दो प्रैक्टिस से जल्दी होता है यह जाएगा वन बाई फोर फिर दोनों जो पैरेंट हैं उनके इन जीनो टाइप से इसके आने की प्रवब्लटी क्या है तो इस प्रवार अपने लोग जो हैं अपने को क्या चीज जीए तो यह आपने इस चुपा देते हैं तो चुपा ठेकंट् और दोनों परेंट के इन जिनो टाइप से इसकी प्राइब था अपने वो डी चीए तो इस बार चुपा दो डी चुपा दो डी क्योंकि दूसरे जो हाफ होंगे वह स्मोल डी कैपिल डी अपने यह चीए और यह कितने वन बाइट तो देखो ना चार और आठ चौब बद तेस अनल इसका मतब है ऐसा जो है वह वह 32 में से कितने होंगे एक ऐसा उप्सन इसके अंदर देखना है मैं नमर के उसन जो है उसके बाद कर लेते हैं मेंडल का वर्थ जो था वह उनीस सो तक छुपा हुआ रहा रहा था न उसके कारेर उसी के रिगार्डिंग पूछा वह क्यों चुपा रहा यह स्टेटमेंट है आप लोग देखें कि वह जो है वो फिजिकल प्रूप नहीं दे पाए यह सही है और उनका जो के उपर से वह सब चीजें गई तो यह भी ठीक था और उस दोर में कम्मुनिकेशन भी इतना इजी नहीं था जैसा आगे बढ़ते हैं 82 नामर क्यों क्या कह रहा है अकोर्डिंग टू दो कॉंसेप्ट ऑफ डॉमिनेंज तो मोडिफाइड एलिल इस नोट एक्विवेलेंट टू अन्मोडिफाइड एलिल वेहना तो जब भी आप लोग देखो ना एक अन्मोडिफाइड एलिल है कैप्टल टी उसके एक्सप्र से रियक्ट करेगा और क्या बन जाएगा प्रोड़क्ट और उसी प्रोड़क्ट से कोई फिनोटाइप आ जाएगा पर्टिकुलोग के लेकिन अगर इसके अंदर क्या हो जाए म्योटेशन और अगर इसके अंदर होता है टृटेशन तो वह स्मॉल टी मदब और वह तीर रिजल्ट डेपेंड करेगा उसके अंदर की स्टैप का मुटेशन होगा है एक रिजल्ट तो यह हो सकता देखो कि वह नौर्मल एंजाइम बनाएगा नॉर्मल एंजयम लेकिन जो भी एंजयम बनेगा वो एंजयम सब्स्टेट चे रियक्ट होगा प्रोड़क्ट बना देगा और कुछ से क्रियेट हो जाएगा फिनो टाइप इसका मतलब है यह वाला जो केस है क्योंन गोडिफाइड एलिल का यह वाला केस जो है इस केस में एक मोडिफाइड एलिल एक नौनमोडिफाइड एलिल की तरह यह देखो ना दोनों चेस में फिनोटाइप एपिर हो रहा है बात समझाई है दो रिजल्ट और क्या है एक रिजल्ट ही है यह कि नॉन फंक्शनल Un聲yme बना तो है लेकिन वो वर्क नहीं कर रहा है और अगर नहीं करेगा तो वे जबसीटो को अपसेंस और यह आई ए करहई लोगा टो यानि यह इवाला दो केस टू इसमें नहीं होगा इसका मलब है टू एंड थ्री ऐसे हो गए जिसके अंदर मोडिफाइड एल्य इससे अलग है और वन ऐसा हो गया जिसमें मोडिफाइड एल्य अन्मोडिफाइड एल्य की तरह है तो क्यों से क्या पूच रहा है अकॉर्डिंग तो दो मोडिफाइड एल्य इस नौट एक्विवेलेंट इसमें बनाए गई और इसके अंदर तो उसकी तरह हो गया उससे अलग लेना है नौट एक्विवेलेंट कुछ है इट प्रडूज नों फंक्शनल एंजाइम यह बेढ़ जाएगा अन्सर अन्सर प्र तो अपना according to the concept of dominance the modified allyl is not equivalent to unmodified allyl तो आंसर हो जाएगा थर्ड और अगर यह होता अगर यह not नहीं लगा होता अगर यह not नहीं लगा होता तब आंसर देखो according to the concept of dominance the modified allyl is equivalent to unmodified allyl when it produces normal enzyme and it produces phenotype तब आंसर कौन सा जाता 4 एक नोट लगाव है इसलिए आंसर कौन सा गया है थर्ड टेका है अच्छा क्रिशन ता आगे बढ़ता है कि 33 नमर क्यों संदेख है variation degree by which progeny are different from their parent तो degree by which progeny differ from their parents and CIT के starting की अंदरी बेरक है जो तो डाप की variation and somatic or germinal स्वांटिक का contribution evolution में नहीं है क्योंकि वह अगली जनेरेशन में नहीं जाती है दर्मिनल वैरिएशन जो है जो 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 में एपियर होती है continuity discontinuous discontinuous वह अगली जनेरेशन में जाती है इसलिए वह जो है वह evolution में contribution करती है ठीक है आगे बात करते है 84 नमर की उसन देखें विच अगे बात करते हैं 85 नमर की उसन देखें मैस्ट फॉलिए यह वाली होगी इस तरीके से आप लोग इसको मैस कर लोगे तो आपना बेट जाएगा ठीक है आगे बढ़ते हैं 86 नमर की उसन देखें human knew from early time that one of the cause of variation was hidden in यह पने स्टार्टिंग में भी डिसकस नहीं किया था NCRT में पहले ही पने पर यह वाला देखा है और यह जो variation का cause है वो किसमें चुपा हुआ है sexual reproduction यहां पर reproduction दे दिया लेकिन reproduction तो आई sexual भी हो सकता है लेकिन reproduction जो variation के लिए responsible था वो कहुंसा था sexual इसलिए यहां पर आंसर कौन सा है second ठीक है लिखा भी NCRT में आगे बात करते है 87 नमर के उसन फिर कैसा क्यों से मैंचिंग वाला के उसन है NCRT के अंदर ही chromosomal theory के अंदर यह सब चीजें जो लिखी भी है chromosomal theory की आगे जो sex determination है वहां पर भी इसके regarding यह सब चीजें आपको NCRT मिल जाएगी जहां पर NCRT ने DNA के लिए लिखा है carrier of genetic information gene के लिखा है unit of inheritance, allyl जो है उसके लिखा है slightly different form of slightly different form और chromosome जो है उसके लिखा है और बोडी जना यह वह हैंकिंग वाला जो प्रेज वहां पर दिया गाए ना तो इसका उनलब है इस तरी के सब मैस करेंगे तो यहां पर भी तो एक उन्ट पूर वह गया पीश्म अपसेट तो अब देखो कि DNA gene-eugomical-pure chromosome है ना तो गुनसूत्र का हो गया रंगीन का है और एलिल का हो गया अलके से बिन्रूप जीन का जो है वह गया यहां पर कौन सा पनसागती की का है ना और DNA क्या हो गया अनुमाज सिक्स उसना के वाग तो ऐसा में देख लो आप और यह रहा और सीका टू यह रहा और बी कावर्न कौन सा यह रहा तो आंसर हो जाएगा अपना क्कौन साथ ठीक है चलो अब 48 नमर के उसन जो है उसकी बात कर लेते हैं इन्करेक्ट अपने को देखना है मेंडेलिन डिसौर्डर मेंडेलिन डिसौर्डर जीन म्यूटेशन जिसमें पॉइंट मूटेशन हम लोग बात करते हैं आलाकि हम पर चुद दो हो है बेस सब्सक्राइब और फ्रेहम सिप उसका सब्सक्राइब करता है और इसलिए इनको बोलते हैं लेकिन दूसरे जो क्रॉमोजोमल डिसोडर है उनको नो मेंडेलियन डिसोडर बोलते हैं जैसे डाउन स्ट्रोम, वैंसवले डिसयॡर से पता किया जा सकता है मेंडेलियन डिसोडर आर्म ऑसकते हैं और मेंडेलियन набで मुट्रेशन से और रिसेसिव रिसेसिव मुट्रेशन से जिसे मायो डिस्ट्रॉफी डॉमिनेट सिकल से लेनिया ओटोसों में रिसेसिए ठेक है आगे बढ़ता है कि 89 नमर की उसन्द आप लोग देख लें इनकरेक्ट अनीबी के रेस्पेक्ट्ट में तो अनीबी जो हो एपलोडी डिपलोडी सेक्स डिट्रमिनेशन शो करती है तुवन थैटी टू क्रॉमोजोम की अवस्ता है इसमें तीन कास्ट है ड्रोन वरकर भी और क्विन क्विन और अब बनती है और उसके फादर नहीं होता है ना होता है इनकरेक्ट डेखना है कि सेक्स डिटरमिनेशन इन हनीबी इस बेस्ट और नमर ऑप सेट आप प्रमोजों एन इंडिज़न रिशीवर तो जैसे दो सेट रिचीव कर रहे यहां पर होता क्या फादर और यहां पर होता ग्रांट सन की जगे तब यह सही बैठ था एंडिज़न का स्टेक्मेंट उसको चेंज किया है तो अपने को क्या कुछ है इनकरेक्ट इसली कौन सा गलत हो गया फॉर ठीक है आओ 90 नमर कि उसके बात करते हैं हाउ डवलप्मेंट ऑफ अफ ऑफ जनेटिक क्रोमोजोमल बैसिस ऑफ सेक्स डिट्रमिनेशन अकर यह सेक्स डिट्रमिनेशन की अंदर ही एंसियाटी की लाइन है कि लिंग दारन के लिए अनवांस की आधार की संकल्पना किस प्रकार विशित ह है ना तो भाई साइटो लोजिकल ऑप्जर्वेशन मेड इन नमर ऑफ इंसेट देखा गया हैंकिंग इन्हें ने देखा कि स्पर्मेटोजनेशिस के दुरान कुछ जो स्पम है 50 परशेंट जो स्पम है उसमें केवल ऑटोसोम है और 50 परशेंट के अंदर ऑटोसोम के साथ एक्स बोडीज है और 50 परशेंट पर एक्स परशेंट थे नहीं तो उसी के बैसिस पर यह कॉंसेप्ट जो था वो डवलप हुआ तो आंसर कुन सा उजाएगा अपना बर्ड के रेस्पेक्ट यह तो ऐसे बना दिया है इस आप्सन को रोंग कराने के लिए ऐसा कुछ नहीं इस ट्रेट इनेटेट रिप्रजेंटेशन इन फैमिली वाला हो गया हीमोफिलिक डिसेंडेंट मदब क्यों विक्टोरी आँ गई और फैलियर ऑफ सेग्रिकेशन अप्रोमोजों अनुफ्लोड हो गया इस तरीके से सिंपल है तो देख लो आंसर कौन सा एक तीन है एक तीन 92 नमर के संजो है वो देखें इनकरेक्ट स्टेटमेंट अपने को इसके अंदर फैंड आउट करना है ठीक है एलफा थैलेसीमिया का जीन जो क्रोमोजोम 16 पे है और HbA1, HbA2 2 है और बिटा थैलेसीमिया वाला जो ग्यारा पे है यह वारा स्टेटमेंट सही है अपने को क् इस फंक्शनिक ग्लॉबिन, बिटाचेन, शिक्स पॉजिशन, ग्लुटेमिक एसिड की जगा है वैलिन और वो सही तरीके से वरक नहीं करता है तो है C-acillated होगे यह भी सही है फैलियर ओप साइटो कानेसिस अप्ट टिलो फेज मलब टिलो फेज अवस्ता आ गई उसमें क् सब्सक्राइब यानि पॉलिप्लोड क्रियेट हो जाएंगी सही है फिर डिलिशन एंड इंसर्शन ओब बेस पेर यह क्लाइन फेल्टर वाला थोड़ी है यह तो जीन म्यूटेशन वाला है और यह वाला जो है वो क्रोमोजोमल नुमेरिकल चेंज वाला है और यह वाला कौ सब्सक्राइब और यह वाला मिसमेच हो गया और आंसर कौन सा हो गया और 94 के बाद 93 नमर के उसके बात कर लेते हैं विच वन कैन बी यूजड इस स्टार्टिंग पॉइंट इन दे सेक्वेंशिंग और वोल जीनों एज वास डन इन यूमन जीनों सेक्वेंशिंग लिंकेज जो है उसी के अंदर बिल्कुल एंड में यह वाला जो स्टेट्मेंट दे रखा है और वह क्या दिया जिनका आजगल एक्स तो फिला के रेस्पेक्ट में यह चीज समझाई भी है इसमें क्या पुछा है select correctly matched option with respect to ड्रोसो फिला यह पुला के respect में यहां पर यह जो है देखें कि फिमेल रोसोपिला यह तो चलो ठीक है विट यलो बोड़ी यह रहा ठीक है यलो बोड़ी हो जाएगी यह यह प्लस है इसलिए यह वाला जो यहां पर क्या हो गया रौग हो फिर यह वाला देखो लो ठीक है दोनों एक स्कौंग जाएगा उग विट तौन बोड़ी यह देखो इसके अंदर y plus दे रखा है ये देखो y plus with brown body and white eye white eye ये ये वाला set हो गया फिर ये वाला male है चलो male ठीक है brown body brown body चलो ठीक है brown body हो गई and white eye लेकिन ये तो wing वाला है miniature वाला w होता तब set होता ना यानि ये वाला wrong हो गया फिर ये देखो male rosopila male rosopila better with red eye red eye का हैं तो अगर आई के respect में देखें तो w वाला जो आई के लिए हो ठीक है red eye and miniature wing मलब छोटे wing लेकिन ये तो M plus है और M plus जो है वो बड़ी wing के लिए होता है ना इसलिए ये वाला अब या पर रंग हो गया तो answer कौन सा हो गया second अगे बढ़ते हैं एंसे आई टी में cross a cross में दोनों के अंदर mix करके ये क्यूस्टन जो गनाया गया है तो आप लोग वो figure जो उसको अच्छे से देखें अगले क्यूस्टन की बात करते है 95 ड्रॉसोफिला को क्यों यूज किया गया न एज एक्स्परिमेंटल मेटेरियल ग्रोमोजोमल थियोरी के वेरिफिकेशन क्ले मॉर्गन के तुरू यह तो कुछ से है इसलिए यह वाला रॉंग हो गया ते कुछ विड्यू इसलिए वाला रॉंग हो गया ते कुट भी ग्रोण ओं ओंपल सिंथेटिक मेडियम यह सही है तरीके से इंदी में भी आप लोग इसको देख सकते है अहितैं है तो अपने को इसके अंदर एक सब्सक्राइब जरста सक दखना है डिसके अंदस्तों सारे सही है तो ऐसा obtsyn और भी सीडी पीडिवी सीडी बीसी दो खेब हो गया ए ले लिया तो यह भी हो गया तो एक को छोड़ की जारू स्टेटमेंट जो हो यहां के सही हो जाएगी चलो आगे बात करते हैं इनकरेक्ट ऑप्शन जो है यहां पर अपने को देखना है इनकरेक्ट वाला डूरिंग दा मिड नाइंटीन सेंचुरी यह वाला जो स्टेटमेंट है वो जैसा ही सेगेंड पने पर NCRT के मेंडरलिजम स्टार्ट होता है वहीं पर पहली लाइन है कि दूरिंग दा मिड नाइ प्रेक्टर इन गार्डन टी प्लाट विद टू अपोजिंग ट्रेट अलाव मेंडल तो सेट अप बैसिक फ्रेमवर्क और रूल गवर्निंग इनल्टेंस यह भी NCRT के अंदर मेंडलिजम की स्टार्टिंग के अंदर बीच में लगबग बीच के अंदर स्टेटमेंट दि इन फॉर्मेशन के लिए लॉग डॉमिनेंस लॉग इनल सेग्रिकेशन लॉग इंडिपेंडेंड असौर्टमेंट वो सब ना यह वाला भी सही है फिर कह तो कोंट्रास्टिंग ट्रेट डिट नोट शो एन ब्लेंडिंग एदर एफ फटू स्टेज यह भी सही है उनके अं अडलिट नहीं होती है ना यह इंग्रेक्ट कुछ रहा है एक्स्टर्न ली इस पॉसिबल डिश्टिंग विए ब्लांट विद जीनोटायप क्या इक प्लांट ऐसा है जिसका फिनो टाइप को तो कि इसके लम्बे फिनो टैप को देख करकी अंदाजहा लगा पाएंगे किय है यह फिर यह है तोहीं जाएक है तो इसका है यह वाला पॉसिबल नहीं यह कब सही हो था externally it is not possible to distinguish between if the plant which you know are not possible to distinguish between the plant with the genotype capital T capital T small t small t उसके लिए test close करवाना परता है यह यह पर तू पॉसिबल लिखा है इसलिए यह जो है वो incorrect हो गया ठीक है आगे बात करते है 97 नमर के बिश्टन देखें इसलेक्ट और और वन विध रस्प्रटीरू ऑल्प ब्लमनेश स्टर्टिंग की अंदर दिया है तो यह घर में प्यूसर यह कोई 1 में एक एक dev oni यह को यह जा सकता है तो एक्स्प्लेंबर और अगर होता तो यह सभी हो जाता है यानि अपना अंसर कौन सा हो गया फॉर वर टेक है आगे चलते हैं 98 नमर की उसन देखें which one of the following is a wrong statement अपने को एक wrong statement यहां पर देखना है तो पहले देखें क्लाइन फेल्टर सिंड्रॉम यहां पता लगाया जा सकता है तो यह वाला जो रोंग हो गया रोंग की पूछा है वो देख लेते हैं वाके सही क्यों है इन यूमन जनेटेक्स पेडिग्री स्टडी प्रवाइड यह स्ट्रॉंग तूल तो ट्रेस्ट देखें देखें अप्स्पेसिफिक ट्रेट अबनॉर्मल अबनॉर्मल्टी एंड डिजीज यह साही है सिंसियाटिक लाइन है वन्सावली विस लेशन से अपन लोग किसी प अगर इसी फ्रेम जो है जैसे एसी जी चीजी टीजी अगर उसमें कोई एक डिलीट या इंसर्ट होता है तब भी फ्रेम आगे यह पीचा सिप्ट होगी अगर दो डिलीट होते हैं तब भी दो डिलीट होते हैं या एड होते हैं तब भी फ्रेम आगे या पीचे सिप्ट होगी लेकिन अगर तीन डिलीट हो जाए एक साथ तब ज्यादा परवाव नहीं पड़ता है कब परवाव ज्यादा पड़ता है फ्रेम सिप्ट कब इन से वो इंसर्ट और देखें इंसरिवभ और इंसर्टी चität आप एक है क्या यह सही थे वह तो रहे वह पूंद खेंद और ऑफ इस तौ्छी इसप्सक्रीब बात ठीक है आओ आगे बढ़ते हैं हाँ तो 99 नमर की उसन देखें तब प्रजेंस ऑफ रिसेश्यू ट्रेट इन लार्ज पॉपुलेशन इस पाउंट भी 36 परशेंट है रिसेश्यू ट्रेट का मतलब है क्यू स्क्वेर जो कितना है अगर हम लोग जो है क्यों की वेल्यू के रिस्पेक्ट में अगर बात करें क्यों की वेल्यू के लिए वो जाएगा आपका पॉइंट 6 इसका मतलब पी जो है उसकी वेल्यू हो गई 1-0.6 तो पी की वेल्यू आ गई एल्यू पॉइंट 4 यह ना फिर पुछा के देन दा फ्रिक्वेंसी ओफ ढॉनिन एंट रेट और डॉमिन एंटरेट कि है यहां पर बात कि जारी है और ऑॉमिनेंट ट्रेट के जीसे आपने एक्वेशन बुड़ी पी स्क्वाइर प्लस टू पी क्यू लॉस्क्यू बराबर मुर्ण टू-ट्रेट यह है तो डॉमिनेन ट्रेट यही तो बुख समें आपने प्रवाइट इस तरीके से इनका जो टोटल है वह आपका कितना बेट गया और 6.64 तो डॉमिनेंट ट्रेट कितने हो जाएंगी पॉइंट इस आपका हो जाएगा ठेक है आगे बात करते हैं तो लाश्ट के उसन जो है उसकी बात कर लेते हैं अब देखो कि इसमें अपने को क्या पूछा करेक्ट देखना है तो आपको मैंने स्टार्टिंग में बताया था कि अगर लिंकेज ज्यादा है तो इंडिपेंडेंट असोर्टमेंट जनेटिक रिकॉमिनेशन क्रॉसिंग और यह सब कम हो जाएंगे और अगर यह सब ज्याद कांज रिए तो इंडिपेंडेंटानेक इसवाहस वाला थियी से एंडिरेग्सर अस्ते इस और न है यह अगर लिंकेज ज्यादा है और जनेटिक रिकॉमिनेशन अगर लिंकेज जाद है तो जनेटिक क्या होगा कम ना क्योंकि इनुवर्शली प्रपोर्शन लेत यह भी रॉंग हो गया यह भी रॉंग हो गया तो अपना राइट आंखर कौन सा हो गया ठीक है तो इस तरीके से पूरे अपने अंक्रेट क्यों हो गया है आप लोग दुबा केमिस्ट्री का पहला टॉपिक नॉमन कल्चर आइसोमेरिजम इससे रेलेटर जो बायो कैम 18 हुआ है इसके सोलीशन पर बात करेंगे नो डाउट आपका पीपर अच्छा हुआ होगा फर्स्ट टॉपिक है अच्छा परफोर्म अपने किया होगा तिकिन फिर भी अगर सब्सक्राइव होगा आपको यह बताना है तो बताना रहे है इरो मेटिक यहां पर यह होती है किस सिस्ट्म की की बात अपन कर रहे हैं जो अरो में होगा वो प्लेनर भी होना चाहिए तो प्लेनर का मतलब वहां पर हाइबरडाइजिशन SP SP2 वेराइटी का होना चाहिए साइकलिक सिस्टम में तो यहां अगर मैं कहूं तो इस पॉइंट ओ व्यू से मुझे यह ओप्शन यह ओप्शन चोड़ना पड़ेगा साइकलिक सब है लेकिन बात प्लेनर दी की आती है तो प्लेनर के अंदर अगर अगर अपन कहें तो यहां पर यह जो कारबन हाई SP3 आते हैं यह जो राइट वाले 4 कार्बन है SP3 आते हैं और यहां यह 5 कार्बन क्या आते हैं SP3 तो SP3 नहीं अपने को साइक्लिक सिस्टम पे कैसा आए बढ़ाईशन चाहिए SP2 प्लेनर होना चाहिए प्लेनर के साथ अपन कहें तो resonance की भी condition होनी चाहिए तो resonance की भी बात करें तो उन में भी यह जो molecule है वो resonance की condition को भी fulfilling कर रहे resonance होने के लिए जो required condition है वो इस first molecule में available है first molecule में alternate three bond होते है पाई bond alternate पाई होता है पाई conjugation पाई होता है इसका मतलब वो क्या शोग गरेगा resonance और resonance में भी अगर अपन कहें तो कितना 4N प्लस 2 delocalized pi electron यह नंबर चाहिए जहाँ N का value upon 0, 1, 2, 3 यह ले सकते हैं तो अगर N value 0 लेता हूँ तो यह total value 0 हो जाएगा तो overall कितने पाई चाहिए 2 pi पर अगर N का value मैंने यहाँ पे 1 लिया तो 4 multiply 1, 4, 4, 0, 2, 6 तो यहाँ आपकी जो benzene है उसके अंदर three bond का electron movement है मतलब six pi electron इसके अंदर resonance शो कर रहे हैं मतलब aromatic है हलागी answer अगर अगर अपन कहें तो अपन पूरा rule जानते थे तो rule के according अपने दूसरे step पर ही समझ गए थे हमारे पास answer एक ही था easy going हो जाता बात अगर यहाँ पर aromatic की ना होकर के anti aromatic की होती तो भी system cyclic planar resonance तो होता नहीं यह जो electron है इनका number change होता 4n plus 2 नहीं 4n delocalized pi electron होते हैं तो उस case में अपनों से क्या कहते हैं anti aromatic और remaining जो भी cyclic होता है वो non aromatic होता है यह इसका concept था तो यहाँ पर answer जो रहेगा confirm वो रहेगा first चलिए बच्चों next इसके बाद देखें अपन question number two पे आते हैं the group of heterocyclic compound is आपके बस four option है four option में two molecule का combination दिया हुआ है two molecule की combination में आपको देखना है विशम चक्रिये अनु कुन सा है heterocyclic कुन से वाला है अब बात heterocyclic और homocyclic के concept की करें तो क्या होता है अगर कोई molecule है उस molecule में organic molecule में carbon change का अगर एक cycle है एक वले है तो उसे हम कहते हैं homocyclic लेकिन अगर उस system के अंदर अगर कोई अलग heterotum आ जाता है जैसे यूँ कहें oxygen आ गया nitrogen आ गया तो इसको कहते हैं हपन heterocyclic system विशम चक्रिये system हाँ इसमें confusion होता है क्या oxygen nitrogen का आना hetero का symbol है नहीं बटा oxygen nitrogen sulfur ये जो भी element है वो रिंग के अंदर आना चाहिए cycle में आना चाहिए तब heterocyclic है मतलब अगर मैं यहाँ पे एक OH एड़ कर दूँ यहाँ पे मैं fluorine एड़ कर दूँ तब भी यह जो मेरा example है वो homocyclic जाएगा चलो अब देखते हैं अपने को देखना है hetero hetero मतलब जहां cycle के अंदर other atom होगा ऐसा molecule तो पहला option आपको दिया फि योगी phenol के अंदर आप जानते हो जो cycle होती है वो carbon की होती है cycle के ऊपर ओच होता है इसके होने से ही hetero cyclic नहीं हो सकता तो phenol छोड़ दीजी phenol है तो आगे वाला molecule furine hetero cyclic है लेगिन फिर भी वह अपने answer में नहीं आएगा furine कैसा होगा furine ऐसा होगा यहाँ पे ओ रहेगा sulfur होता है तो थायोफिन oxygen होता है तो furine hetero cyclic है लेगिन अपने को उसने का क्या है the group of hetero cyclic amount ग्रुप बताना है पूरा पेर जो है वो hetero का होना चाहिए अब furine वह यह furine के बाद आया थायोफिन थायोफिन और furine में difference क्या है यही molecule होगा oxygen की जगा क्या आएगा sulfur तो देखो दोनों-दोनों molecule furine B और थायोफिन भी यह combination देखें तो no doubt hetero cyclic का है इसलिए अपना answer sure हो गया कुंसा है second अब आता थी थर्ड अपना answer क्यों नहीं है तो थर्ड अपना answer क्यों नहीं है फोर्थ में aniline है अब aniline कैसा होता है benzen ring के उपर NH2 की presence होती है तो इसका मतलब यह भी किस में जाएगा homocyclic में जाएगा तो answer confirm कुंसा हुआ second answer हुआ बटा चली next देखिए इसके बार हा तो बच्छों अपनी screen पे question number third है select pair of monovalent functional group एक सेयों जी किर्यात्मुक्स मुहों का समुचे monovalent या एक सेयों जी कहें तो one valency वाला जो functional group है वो आपको search करना है और actual में आपके बस जो option है वहाँ पे तीन तीन functional group दिये हुए है तीनों के तीनों कैसी होने चाहिए monovalent होने चाहिए bivalent polyvalent ना हो बात अगर कौर carboxylik की करूँ तो यह monovalent होता है ester जो है वो एक bivalent group है दो valency वाला है इसलिए अपने इसको आंसर में नहीं ले सकते हैं कारboxylik monovalent है enhydride जो है bivalent है इसलिए अपना आंसर second भी नहीं हो सकता थर्ड में गए carboxylik aldehyde alcohol बिल्कुल यह combination satisfy कर रहा है हमारे आंसर को monovalent या एक से उजीस में group होता है देखो कैसे carboxylik होता है ऐसे वा और बात अपन करें alcohol की तो वो होता है ऐसे वाला तो overall सब के सब जो third answer है उसमें सब के सब monovalent है next में जाए फिर वही enhydride आ गया enhydride आ गया तो अपने कोई से आंसर में नहीं लेना चाहिए तो बात अगर enhydride की करें enhydride एक bivalent द्वी सेंजी group है ester की करें ester भी एक bivalent द्वी सेंजी group है इसी लिए हमें अपना answer जो sure करना है वो कुल सा करना है third answer clear है बच्छो चलिए next देखते हैं easy question है सबने किया होगा अपनी स्क्रीन पे next question है fourth how many functional groups are present in a given compound जो molecule दिया गया है वहाँ पे आपको देखना है कितने किर्यात्मक स्मू किते functional group उसके अंदर उपलब्ध है देखो बटा आपके सामने जो molecule है उसमें से अगर मैं एक area ये mark करूँ तो ये functional group अपन जानते हैं कुन सा होता है as usual अगर अपने इसकी marking कर रहे हैं तो ये शो कर रहा है किसको alcohol functional group को अगर इसकी बात करते हैं बेंजीन के उपर वच होता है तो उसे alcohol नहीं फिनॉल कहते हैं हम और ये जो group यहां से दिखाई दे रहा है ये एक aldehyde group को शो कर रहा है और ये जो area दिखाई दे रहा है ये ketone क को शो कर रहा है तो यहां पर अपने को ये देखना था बस यहां कई बार confusion ये जरूर होता है जैसे COOH है तो हमें लगता है कि ये two है क्या alcohol ketone है क्या अगर ऐसा सोचते हो गलत सोचते हो ये पूरा combination एक ही count होगा यहां पर अपने उसे separate separate नहीं करेंगे दोनों का mind attached है अगर उसको दो group मानना है तो उस case में फिर कुछ ऐसा होना चाहिए ऐसी position होती तो no doubt ये दो हो जाते है तो अभी फिलहाल तो carboxylic 1 है alcohol 1 है phenol 1 है LD है ketone है total counting करूं तो कितना आ रहा है 5 ये आपका final answer जाएगा 5 clear बच्छो चली next देखते हैं इसके बाद अगले step पे जाएं अपन question number 5 select most electronegative carbon atom उच्छ विदूत रिनी carbon परमानू का chain कीजिए आपके सामने एक molecule है molecule में से आपको mark करके दिया हुआ है ABCD चार कार्बन के उपर ABCD लिखा हुआ है यहाँ पे आपको ये देखना है कि higher EN वाला कोन है most EN वाला कोन है तो देखो बटा molecule है पूरा कार्बन का लेकिन कार्बन भी 3 type के होते हैं एक carbon होता है SP3 एक carbon होता है SP2 एक carbon होता है SP2 और जैसे जैसे यह hybridization change होता है आप यहाँ जब आ रहे हो तो S percentage में increment हो रहा है S percentage hybridization में increase हो रहा है और S character increase होना बोले तो EN को increase करता है जो SP carbon होता है उसकी EN 3.25 SP2 की 2.75 और जो SP3 होता है उसकी 2.50 होती है यह अपने को fact मालूम है कि आपन जानते हैं तो बस यही देखना था यहाँ पे जो carbon A है वो SP3 है क्योंकि single bonded है यह वाला SP2 है यह वाला SP3 है लेकिन यह जो D वाला है यह कुन सा है SP hybrid carbon क्योंकि triple bond आ गया triple bond आ गया तो triple bond वाला जो carbon होगा वो कैसा होगा क्योंकि यह जो triple bond आप देख रहे हैं इसकी इस side में तो यहाँ पे यह position है और back side में carbon से यह attach है तो यह था तो यह sigma और एक sigma यह वाला 2 sigma की वज़े से hybridization आएगा SP आएगा तो hyarion वाला है तो D को अपने को अपने final answer में लेना है answer आएगा D चलिए next देखिए इसके बाद next question जो आपके बस है आपकी screen पे question number 6 क्या कह रहा है which of the following molecules do not contain SP hybridized carbon atom भई आपको molecule दिये हुए है sharp molecule आपके सामने है आपको वो सर्च करना है जहां पे जहां आपन कहें तो SP hybridized carbon atom की possibility नहीं होनी चाहिए मतलब उसमें SP संक्रित carbon परमानों उपस्तित नहीं है जहां SP है वो छोड़ते जाओ तो मुझे लगता है पहला option अपने को छोड़ना चाहिए अब आप कहेंगे क्यों पहला option इसलिए छोड़ना चाहिए बटा साइनाइड को detail में लिखो तो ऐसा लिखोंगा साइनाइड यह है तो साइनाइड का carbon तो फिर SP ही होता है SP होता है तो छोड़ दो तो कि SP हाइबर नहीं हो अपने को अंसर वो लेना है अब यहां पे भी साइनाइड ग्रूप आ रहा है और वैसे ही साइनाइड को छोड़ दूँ तो यह carbon बीच वाला जो है यह भी SP है इसलिए अपने को इसको भी अपने option से out कर रहा है अपना अंसर नहीं है आगे वाले में जाएं तो यह मुझे अपना अंसर लग रहा है कोई भी ऐसा carbon नहीं लग रहा जो SP हो बोले तो यह यह जो टर्बीनल वाले है यह SP3 है डबल बोन वाले है SP2 है यह वाला भी SP3 है यही आपका final answer है यहाँ जाओगे तो यहाँ जो यह center वाला है बटा यह center वाला SP है क्योंकि दोनों तरफ 1-1 sigma है तो यह SP होगा SP-SP जहाँ present है वो छोड़ना था पालसवर आपका कौन सा final हुआ थार्ड वाला ठीक है चलिए रेक्ष्ट इसके बाद देखें अपन the number of secondary carbon atom in the following compound जो molecule आपको दिया गया है यहाँ secondary carbon secondary बोले तो 2 degree carbon जो होता है secondary यह द्वित्री carbon जो है वो आपको बताना है तो एक compact structure molecule की आपको दी हुई है थोड़ा detail में लिख लेते हैं पहले आपको दिया है CS3 thriase CS3 thriase का मदलब 3 CS3, 3 methyl group है जो next carbon पे bonded होंगे उसमे बने bonding दे दी है इसके बाद आगे दिया हुआ है CH2 CH2 के बाद दिया हुआ है CH और CH के उपर फिर दिये हुए है CH3 यह लो बटा ऐसा करते ही अभी यह question आपके पास easy हो गया आपको बताना क्या था आपको यहां बताना था secondary carbon 2 degree carbon तो मुझे लगता है 2 degree carbon के नाम पे आपके पास कहने को यह सिरफ यह जो carbon है यह 2 degree है बहुत side weapon कहें तो 2 carbon है यह 4 degree हो गया यह 3 degree हो गया remaining 1 degree है तो आपके बस 2 degree पूरे system में 1 है 1 है तो इसलिए अपना answer जो रहेगा उन क्या रहेगा यह आपका first answer आजाएगा इसमें अपना कहें तो 1 आ रहा है चली next देखिए इसके बाद अगले question पे आते हैं correct IUPAC name of given compound is आणू का सही IUPAC नाम क्या होगा आपके सामने एक cyclic system दिया गया है cyclic system में अपने को सामने वाला naming देना चाहरा है naming के सारे option दिये है option पे जाए उससे पहले हम अपने molecule पे numbering करना चाहें अब numbering करनी है तो देखो बादा क्या है ये जो group है इस group को अपन कह सकते है ethile group ये जो group है ये वाले group है methyl group अब वैसे अगर अपन alphabet के बारे में सोचे क्योंकि पूरी cycle है cycle में कहीं से भी अपने numbering start करें लेकि numbering start करने में दो बाते है locant rule, alphabet rule अब locant rule को follow करें तो best होगा क्योंकि अगर अपन alphabet के चकर में जाते है इसे अगर अपन number one देना चाते है ethile को alphabetically ethile number one ले तो बैटा two पे three पे कोई group नहीं आएगा और यहाँ पे अपन one इसे दे दे तो two के बद three पे group आजाएगा यहाँ one दे दे तो three पे फिर group आजाएगा इसलिए बस यहाँ पे main बात यह देखनी थी कि आपको ethile को number one नहीं देना है alphabet से नहीं चलना है लोकेंट रूल से चलना अब लोकेंट रूल में चलने में भी दो बाते पहली बात one number मैं यहाँ लो और one number यहाँ लेने के बाद confirm है कि अपने को यहाँ से आना है तो यह three हो जाएगा लेकिन एक दूसरा option यह भी है कि one अपन यहाँ लेकर के यहाँ क्यों नहीं जारे यह सोचने वाली बात है कि कौन सा beneficial रहेगा आप one number इस methyl को देदो three इस पे आओ या one इसे लेके three इस पे जाओ यहाँ तक तो similar है टीन बात अपने को आगे देखनी है three के बाद यह four, यह five और यह six इथाईल कहां आ रहा है six पे आ रहा है और अगर अपन one इसको देते one, two, three, four, five, six, seven तो इसका मलब गडबड़ो जाती numbering locant proper नहीं बनना था इसे लिए इसकी perfect numbering यही है one, two, three, four, five, six, seven, eight और nine यह इसके लिए perfect numbering तोकि इस direction में आप जब antique locomotive जा रहे हो तो methyl को one three मिल रहा है लेकिन इथाईल का number six आया one, three, six, locant पे आपने पूरी numbering की है और अगर अपन ऐसा ना करके ऐसा गरते one, two, three, four, five, six, seven तो इथाईल कहां आता seven पे तो वो भी numbering जो थी perfect नहीं रहनी थी यह perfect है यह वाली numbering wrong है चली numbering हो गई numbering हो गई तो अब नीचे वाले option की help लेते हैं option में देखो इथाईल और मिथाईल नमबर उसको इथाईल को six मिला होगा लेकिन वहाँ पे अपन कहें तो naming जब होगी तो group alphabetically ही set होगे तो पहले उसने दिया one इथाईल यह तो बिल्कुल ही गलत है one इथाईल कह रहा मतलब main chain पे numbering ही proper नहीं कर रहा one इथाईल यह भी proper नहीं कर रहा seven इथाईल यह भी कैसे proper है seven इथाईल बताने वाला इसका मतलब इस पेटरन से overall molecule की numbering कर रहा है तो ऐसा है तो कोई भी option इसके अंदर match नहीं करेगा क्योंकि यहाँ इथाईल को one कहना भी wrong है seven कहना भी wrong है इन में से कोई नहीं none of these आपका answer जाएगा यह उसने पूछा है correct IUPAC name इन में से कोई भी क्योंकि बागी की बात ही क्या करें बागी वो मिधाईल बता रहा है cyclone 9 बता रहा है लेकिन पहला step ही अगर फैल है numbering प्रोपर नहीं है तो फिर naming कैसे प्रोपर आएगी बटा तो अपने को answer चूज करना चाहिए fourth answer systematic IUPAC name of compound molecule का IUPAC name बताना है IUPAC name अगर अपन बताने जा रहे हैं तो देखो क्या है यह आपका molecule है molecule के उपर एक senior most group है carboxylic acid carboxylic acid group है तो यहां पर अपन carboxylic acid से attach carbon को number one देंगे new IUPAC की help लेंगे क्योंकि वैसे तो अगर अपने उसको old IUPAC की pattern से लेते हैं तो उस case में इसको अपने को one carbon की chain लेना चीए पर अपने बास option है इसका carbon छोड़ते है new suffix लगा लेंगे carboxylic acid तो इसको number one देंगे multiple bond की side से जाएंगे यह final numbering होगी तो आपका जो molecule है वो क्या है cyclohegs 3-ene नहीं भई cyclohegs 3-ene क्यों है 2-ene है तो यह छोड़ दो cyclohegs 2-ene यह perfect है carboxylic acid उसके लिए extra suffix लगाया तो यह पूरी naming जो second वाले option में है वो सही है third में क्या problem है cyclohegs 4-ene जलत होगे 4-ene क्यों है जब वही मतलब 1-2-3-4-5 यह जाएंगे क्या 4 carboxy वही main functional group को अपन carboxy क्यों कहेंगे और cyclohegs 9 भी क्यों कहेंगे कोई ketoni group तो अपने molecule में ही नहीं तो इसलिए answer कौन सा आना चाहिए second answer तो यहाँ इस 9 molecule में आपका जो answer जाएगा वो कौन सा सगी नास और जाएगे फिर देखिए इसके बाद हज बटा इस question में देखें correct IUPAC name बताना है सही IUPAC name बताना है तो molecule में देखा observe किया main group कौन सा था ester था ester का carbon number 1 लेगा फिर यह 2, फिर यह 3, फिर यह 4 क्या है 4 carbon का ester molecule है 4 carbon में second number carbon पे एक सबस्टिडियंट है इथाइल और एक सबस्टिडियंट यहाँ पे भी है इथाइल ester में O की साइड जो group आता है वो name start करता है वो radical किसी alpha bad बनी आता हाला कि दोनों इथाइल है अब अपने option की help लेते start में सबसे पहले उसने इथाइल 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 दिया एक में अथोकसी दिया यह गलत यह थोकसी नहीं कहा जाएगा इथाइल ही आएगा तो यह रोंग होगा इथाइल के बद कहें तो यह वालब इथाइल कार्ट टूपे फिर सीधा पैंटेनो पैंटेनो कैसे दे सकते हैं ब्यूटेन है पैंटेनो नहीं देना तो यह भी गलत हो गया इथाइल थ्री पैंटेनो एट यह भी रोंग है इथाइल टू इथाइल तो यह वाला सबस्टुटिएंट हुआ में चैन पर भी धायल है टूपे फिर फोर कार्बन की चैन है तो ब्यूट सिंगल बॉंड की है तो एन और एस्टर है तो ओएट इसलिए बैस टांसफर आएगा इसका फोर हाँ तो बच्छों कुछन नम्मर 11 क्या कह रहा है आई यूपी एसी नेम बताना है आपको मॉलिक्यूल का आई यूपी एसी नेमिंग बतानी है तो पहले मॉलिक्यूल को अब्जर्व करें देखें सीनियर ग्रूप कौन सा है सीनियर ग्रूप आपके मॉलिक्यूल है एसिद हैलाइट है एसिद हैलाइट वाले कार्बन को नंबर बन देते हुए ल यहां पर देखो आपके पास जो मोलिक्यूल है वो six carbon का है तो थोड़ा सा आप option की अगर help लेना चाहें तो आप option में देखो option के लास्ट में जाओ पेंटेनोयल कलोराइड इन पेंटेनोयल नहीं बटा यह है इसको देखके confirm हो गया कोश्चन आपको देखने में ऐसा लग रहा है तो हम उसे हैग्जेनोयल कलोराइड कहना चाहते पेंटेनोयल नहीं नहीं कहना चाहते तो यहां देख लो पेंटेनोयल कलोराइड यह भी रॉंग है आगे जाओ हैग्जेनोयल कलोराइड यह अपने आंस्वर को satisfy कर रहा है फिर यहां पेंटेन कार्बोनिल कलोराइड यह भी रॉंग हो गया बटा क्यों कार्बोनिल कलोराइड तो अपने उस का कार्बन छोड़ने से कुछ अपन को लॉंग चैन में बेनेफिट मिल रहा हो इन अपने वहाँ पे शिक्स की चैन को फाइफ का क्यों करें तो यह भी नहीं चलेगा तो आपका कल्फर्म हो गया हालाग यह बागी चीजे चेक कर लो देखो क्या कहता है 6-6-Dichloro ठीक है रहा है यह वाला यह वाला जो ग्रुप है यह कलोरो ही तो है 6-6 पे है थ्री पर डाइकलोरो मिथाईल तेखो अगर यह कार्बन होता तो यह मिथाईल होता और मिथाईल के उपर दो कलोरो है तो डाइकलोरो मिथाईल तो 3 पर डाइकलोरो मिथाईल बागी न नोरो मिथाइल है बलकी है इसलिए अलफाबेटिकली इसने यह मैनेज किया तो यह आपका अंसर चला जाएगा इसका थर्ड कि नेक्स्ट देखें इसके बाद अपन कि 11 के बाद देखें तो नेक्स्ट कोश्चन पर 12 में आयू पी से नेश्चन बता ना अपने को आयो पी सीन नेश्चन बताऊ तो फिर देखिए मोलेक्ल को अब्ज़र्वाण किया मोलेक्ल जो है वह honestule इस में आपके पास जो जो कारबन चेंद है उसमें सह मेक्सिमम कार्बन कि है वह लॉंग चैन ले जी तो यह यह carbon chain 2 की है यह carbon chain 2 की है दोनों इथाइल है आगे उपर देखें तो 1,2,3,4 अपन carbon ले सकते हैं तो no doubt अपन 2 की chain क्यों ले 4 की लेंगे 4 की लेके numbering हम यह करेंगे 1,2,3 और 4 यह आएगा तो यह आपके बस 4 carbon का butane molecule हो गया इस butane molecule पर 3 सबस्टेडियंट है इथाइल इथाइल और मिथाइल molecule है butane 2 amine देखो फिर मैं लास्ट से चेक कर लो butane only दिया amine ने दिया butane amine और वो भी 2 butane amine जैसा अपनी numbering में आया है वैसा perfect आ रहा है फिर यहां कहें फिर इसने propane कह दिया only butane कहना रहूं only propane कहना रहूं और फिर penta 2 amino यह भी कोई नहीं बैठा है मीनों क्यों लगाएंगे बैई तो इसलिए option एक ही बैठ रहा है चेक कर लो फिर भी तो क्या कहता है एन पे एन पे डाई इथाएल बिल्कुल एन के उपर यह दो सबस्टीटेंट है इथाएल और 3 पे इस चैन के उपर अगर आप देखो numbering आप के बास सब्सक्राइब बागी option में क्या गड़बड है आप बागी option में पहला जो option है उसको थोड़ा सा देखो आप इसको only butane कहा ब्यूटेन कहने पर ही नहीं छोड़ना है यह भी देखो आप यह कह रहा है टूपे डाई मिथाईल एमिनो यह जो टू नम्मर है यह डाई इथाईल एमिनो कहता तो चल जाता डाई मिथाईल कहा यह मिथाईल कहना गड़बड कर गया इथाईल एमिनो क्योंकि आमाइन के लिए आजगल prefix लिखने का भी trend है तो इस गुरुप को पूरी तरह एमिनो कह देता तो चलता यह वाला नेम भी accept किया जाता लेकिन यहाँ प आपन कहें पैंटा फाइफ की चैन भी कैसे हो सकती है फाइफ वाली भी पॉसिबल नहीं है तो यह भी confirm नहीं था पाइंसर कुन सा आना है अपना से गिनांसर आना है कि नेक्स्ट कहें हम इसके बाद question number 13 में IUPAC name of given compound जो molecule दिया है इसका name बताना है name में पहले तो आप यह चेक करें कि senior group कौन सा है senior group देखते हैं तो carboxylic acid one number उसे दीजी one के बाद two two के बाद three four five four six यह long chain select करी बागी जो रह गया सब सबस्टीडेंट है सब को alphabetically manage करना है फिर वही बाद option की help लूँगा मैं six carbon का मेरे पास hexanoic acid available है क्या ऐसा है गया इसके अंदर यह चेक करते हैं अपन hexanoic वाली condition तो देखो यहां पे hexanoic acid option में दिया है इसमें भी hexanoic दिया है इसमें भी hexanoic दिया है और यहां पे भी आपको hexanoic दिया है बलाब अब की बार यह हिंट नहीं चल रहा है चलो कोई बात नहीं पीछे से अपने देखा सबका name equal आ रहा है पहले अपने दो कोशन ऐसे की जहां अपने को hint मिल गया अपने लास्ट में root word और main suffix देखते हैं तो उसे बता चल रहा था चलो अब यहां देखो क्या है एक group bromo है एक chloroformyl है chlorocarbonyl ह है amido है और formyl है इनके prefix नहीं है alphabetically set करेंगे तो सबसे अच्छा रहेगा bromo बताना तो 2 पे bromo यह वाला तो बैटा फैल हो गया क्योंकि bromo 2 पे थोड़ी यह bromo तो 5 पे है तो इसका मलब इस answer पे नहीं जा सकते हैं अब देखें अपन 5 पे bromo हाँ बैठ रहा है और आगे वाल नहीं किया है तो इसे भी छोड़ना पड़ेगा लास्ट वले में कहें तो यहां पे भी आपका bromo बहुत बाद में ले गया यह लो सब हिंड मिल गए आपको थर्ड नहीं लेना फोर्स नहीं लेना यह क्यों लेना है क्योंकि अल्फाबेटिकली सारे ग्रुप इसमें मैंने ब्रोमो आ गया ब्रोमो के बद क्या लिया कार्बो मोयल इसको कहते हैं बटा एमीडो या कार्बो मोयल फिर क्या लिया क्लोरो फॉर्मिल कुन से वाला है यह वाला ग्रुप अब यहां पर देखो ब्रोमो कभी अच्छा था कार्बो कार्बो यह सी यह सी से तो उसमें इसने कारप्वो मुयल पहले क्यों लिया कारपो में सी के बाद ay आ रहा है क्लोरों में इस्वी अपने कारपो मुयल सी ए पहले लिया फिर अपन कहें तो सी एछ-ो को इसने क्या कहा? ne, ठीक है लिए खेजिए बरफेक्ट किस्प में है second option में, तो यह आपके बस second answer इसका आएगा तो बस यहाँ पे देखने में question बड़ा लग रहा है, option की help ले लें तो easy going हो जाता है, चलिए बच्चों next देखते हैं इसके बाद correct IUPAC name of the following compound, आपके सामने जो molecule है उसका IUPAC correct name बताना है, पहले देखेंगे senior group कौन सा है, एक hyalide है, एक cyanide है, एक ester है, तो यहाँ पे अगर अपन कहें, यहाँ कहें तो ester main group है, यह वाला ester main है तो इसके carbon को number 1 देते हुए 2, 3, 4, यह long chain select कर, यह long chain select और ester की naming का एक union तरीका यह भी होता है, ओ पे आने वाला जो radical है वो name start करता है, देखो, methyl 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 सब में दिया हुआ है, यहाँ से starting same है, 4 carbon का molecule है, तो but, but, butane, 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 तो इसका मलब start और end में इसने हमें कोई hint नहीं दिया, है कि direct कर ले, चलो, अब आपने बास क्या बचा, एक यह सबस्टीटियन बचा, एक यह सबस्टीटियन बचा, इसको कहते है, साइनो, इसको कहते है, chloroformyl chloro-carbonyl, तो देखो, alphabetically कहां सही, set किया है, साइनो में CY आ रहा है, chloro में CH आ रहा है, तो पहले chloro लेना चाहिए, तो 4 पे chloro-carbonyl, 3 पे साइनो, butane-oate, तो परफेक्ट नेमिंग आ रही है, फर्स्ट में, तो सेगिन में क्या mistake है, 3 पे chloro-carbonyl, गलत हो गया ना, 4 पे है chloro-carbonyl, इसने नहीं ले सकते, 3 पे साइनो पहले chloro-carbonyl, बाद में, तो यहां पे ये भी wrong इसलिए हो गया, क्योंकि ये alphabetically ठीक नहीं जमाया, पहले chloro-carbonyl आना था, फिर 4 साइनो, अच्छा साइनो जब 4 पे ही नहीं, तो ये भी option गलत हो गया, आपके बस जो बचा वो कौन सा है, पहला option, परफेक्ट रहेगा इसके लिए, नेक्स्ट कहें हम इसके बाद, select correct and incorrect name, correct इनकरेक्ट बताना है, correct के लिए option में आपको दिया हुआ है C, और incorrect के लिए दिया हुआ है I, चलो, चेक गरते जाते हैं, पहला जो option दिया है, यहाँ पे 3 bromo 1 chloro, देखो बटा, इस molecule में जब मुझे numbering करनी थी न, तो numbering यहाँ से आती, क्योंकि मैं numbering bromo से start कर लो, तो भी local end 1 3 बन रहा है, chloro से start कर लो, तो भी 1 3 बन रहा है, तो क्यों न, मैं alphabetic order के according चलो, तो 1 पे bromo आना चाहिए था, जो bromo 3 पे दिया, इसका मलब पहला ही name अपना कैसा हो गया, incorrect हो गया, क्योंकि यहाँ पे जो numbering है, वो perfect नहीं है, तो incorrect हुआ, आगे वले में जाए, आगे वले में जाते हैं, तो आपके बस दो group है, एक ये और एक ये, दोनों ही senior है, और दोनों senior है, दोनों से किसी को भी number one दिया जा सकता है, इसको one देता हो, तो two, three, four, five, इसे one देता हो, तो one, two, three, four, five, log end बनेगा बटा, one, two, four, five, कैसे भी start कर ले, अब अपने को देखना है, कि two के लिए कौन सा beneficial रहेगा, एक two पे methyl भी आ सकता है, और एक two पे chloro भी आ सकता है, तो no doubt chloro लेना चाहिए, तो कि वल्फा four, five, six, ये कर दी चाहिए, और ये जो सबस्टीटेंट है, इनको मैनेज करना चाहिए, बोले दो कहाँ, two पे chloro, सही है, five पे methyl, ये भी सही है, साइकलो हेक्जेन, बिल्कुल ठीक है, one, four, di carboxlic acid, साइकलो हेक्जेन पे carboxlic acid कहा है, तो इसके लिए new suffix काम मिले रहे, इनका carbon long chain में नहीं है, बटा जी, ये correct हुआ, ये correct आजाएगा, next कहें हम इसके बाद, तो बच्चो अपने बस, ये A है, ये जो C है, incorrect आगया, correct आगया, देखो नीचे थोड़ा सा ध्यान दे, यहाँ चार option बताने हैं, मतलब A, B, C, O, D, question उपर आपके बस, इंगलिश में आगया, की हिंदी में आगया, ये चारों नेम में से बताना था, A और C अपने के बस आगया है, B, यहाँ से देखो क्या है, यहाँ पर कहता है, यहाँ पर कहता है, वन कलोरो, थ्री फ्लोरो, मतलब उसने ये वाली नंबरिंग फोलो की है, ठीक किया है, अल्फाबेटिकली की है, नंबरिंग यहाँ से करें, 1, 2, 3, 4, एक तो आप्शन ये है, ब्योटेन डाई, ब्योटेन डाई ओएक एन हाइडराइग, लेकिन ये नंबरिंग न लेके अपन अगर ये नंबरिंग लेते हैं, इस नंबरिंग में बेनिफिशिल कंडिशन क्या है, एमीनो को नंबर 2 मिले तो ये वाला भी बटा, करेक्ट जा रहा है, एक इनकरेक्ट, फिर करेक्ट, फिर करेक्ट, करेक्ट, तो पहला इनकरेक्ट है, ओप्शन देख लो बटा, पहला इनकरेक्ट है, तो इसका मलब ये आंसर जाएगा नहीं, ये आंसर जाएगा नहीं, इन दोनों में से जाना है पहले दोनों incorrect नहीं है इसलिए आपके पास ये भी नहीं जाएगा final answer कुण सा रहेगा आपका third रहेगा चलिए बटर next देखिए इसके बाद write the IUPAC name of compound molecule का IUPAC name बताना है बटर molecule observe किया senior group कौन सा है carbonil 1, 2, 3, 4 ये numbering कर देते हैं तो अपना सबस्टिटेंट hydroxy आ रहा है 4 पे 4 पे hydroxy 4 पे hydroxy 1 पे hydroxy गलत हो गया 4 hydroxy चल सकता है hydroxy 4 पे है तो molecule cyclo है cyclo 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 यहाँ पे भी आ रहा है यहाँ सीधा hex ले रहा है तो इसे भी छोड़िये cyclo नहीं लिया इसमें अब आगया cyclo के बाद आपन कहें hex 2 in तो बिल्कुल hex 2 in है hex 1 in यह लीजे बटा यह भी खट गया option की parallel में help लो आप 4 पे hydroxy आया cyclo आया hex 2 in आया और on 1 पे आ रहा है तो यह आपका theme हो जाएगा first यह आएगा बटा next कहें हम इसके बाद 16 के बाद question number 17 पे चलते हैं IUPAC name फिर बताना है आपको इस molecule का इस molecule में फिर से देखिए senior group कौन सा है senior group बटा carboxlick acid यह वाला number 1 इसे दीजिए number 2 इसे दीजिए आपके molecule की chain only इतनी ही है आपको molecule ethenoic acid है option की help लो सारे option में देखो acidic acid गलत option acid common में बोलते हैं मैंटा IUPAC में नहीं अगले ने IUPAC कहा है ethenoic ठीक जा सकता है मैं नहीं कहे रहा बागी सब check करेंगे अपन next कहें methane noic acid बिल्कुल गलत methane noic क्यों है जब वो ethenoic है अपने naming select long chain select की है ethenoic acid तो इसका मतलब अगर आपने इतना काम कर लिया तो दो option आपके हट गए है दो पे काम करना था दो में देखो क्या कहता है यह ले लिया दो acetoxy acetoxy common में चलता है iupac में नहीं यह जो substudiant है यह दोनों के दोनों जो substudiant है दोनों के दोनों जो परतीस थापी है दोनों ester है लेकिन ester भी तो अलग अलग तरह से special molecular बेटा एक ester में O से bonding हो रही है एक ester में CO से bonding हो रही है तो एक का prefix जो होगा वो क्या होगा यह जो O से bonding हो रही है इसको कहते ऐलके नोयल उक्सी इसके लिए चलता है ऐलके नोयल उक्सी और यह जो CO से bonded होता है इसको कहते है अपन एलकोक्सी कार्बोनिल या एलकोक्सी फॉर्मिल तो यहाँ पे देखो वैसे तो इस option से हट गया यह भी हट गया अगर तो बचाप के बस यहीं की था चेक करनो ठीक है क्या तू पे एथे नोयल उक्सी इसको बोला एथे नोयल उक्सी एलके नोयल में दो कार्बन की चैन है ओफे नोयल उक्सी और यह वजय को काः दो पर मैठॉक्सी कार्बोनिल देखो इसमें भी बड़ा चक्कर है यहाँ पर यहाँ पे यह दोनों के दोनों कार्बनल में आरे है और यहाँ पर्यृ तो मिफाइल से मैठॉक्सी कार्बोनिल बिल्कुल पर्फेक्टमिल है ब dispar zwr ब बश्ट था कुशन बनाया इसी तरह गया है चलिए बचो नेक्स देखिए इसके बाग systematic IUPAC naming बताओगे फिर वही बाद senior group कुन सा acid 1 ये 2 और last वाला जो है वो aldehyde group है optional है बटा secondary group aldehyde होता है तो चैन में आ भी सकता है नहीं भी आता ये अपन option में देखते हैं इसने कैसे किया है इसमें एक में कहरा प्रोपेनोइक एक में कहरा प्रोपेनोल प्रोपेनोल तो बिल्कुल गलत है क्योंकि ये कोई alcohol थोड़ी है फिर कहें एथेनोइक प्रोपेनोइक भी हो सकता है दोनों का option रहेगा देखते हैं एक प्रोपेनोइक अब देखो क्या है यहां पे अगर ये तो कहता है two three die keto गलत बात ये गलत option हो गया क्यों क्यों क्योंकि ये और ये दोनों keto नहीं हो सकते ketone को आप keto कह दो उगजो कह दो चलेगा लेकिन अगर aldehyde secondary है तो उसके लिए एक ही option है prefix लगाना है तो prefix लगेगा उसका अगर chain में लेना है प्रोपे नोई कहना है तो उगजो बोलो आप keto नहीं बोल सकते तो keto नहीं बोलोगे तो इसलिए option चला गया ये नहीं आएगा दूसरा आपने पहले कैंसल कर दिया बच गए दो का ही option आपके बास चांस रहा तूपे फॉर्मिल टूपे keto एथेनो एक बैठ रहा ही तो क्योंकि अगर अगर आपके बास लोग चैन थी टू कार्बन की और टू कार्बन के अंदर ये फॉर्मिल था और ये वाला कीटो था तो तो पहले गलत हो गया पहले फॉर्मिल बताया फिर कीटो अल्फाबेटिकली बताया एथे नोइक बताया तो आपके बास अंस्वर आ जाएगा इसका तीसरा कि नेक्स्ट कहें आम इसके बाद identify wrongly named compound ऐसा molecule देखना है जो proper name जिसका नहीं हुआ है इस molecule में देखो वन ब्रोमो रॉंग है बेटा देखते ही बता चल रहा है क्यों आपकी cycle के अंदर नंबर वन ब्रोमो को कैसे मिल सकता है पहला नंबर डबल बोन पे लगना था बेटा ब्रोमो जो था उसे नंबर मिलता फ तो कि आपको यही कुछ है गलत नाम वले अनों को पहचानो ए जो है वो तो confirm गलत है अपने answer में आएगा बी और चेक कर लेते हैं बी देखो क्या कहता है cyclopent 3 in amine देखो यहां से numbering करते हुए हम जाएं तो amine का जो amine group senior group है numbering अपने amine से लेके चलेंगे in 3 पे जारी है तो cyclopent 5 carbon की है 3 in है amine है perfect है यह रोंग नहीं है तो इसलिए अपने को answer रोंग बताना है तो ए ही लेना चाहिए a b a b दोनों नहीं तो अपने को ले लेना चाहिए बटा first answer next देखें इसके बाद सवाल number 20 पे देखें what is the correct relation between x and y x और y के बीच पे relation बताना है relation देख लो chain isomar position isomar homologous ऐसे relation मदलब isomarism पे जा रहा है isomarism में chain position की बात कर रहा है तो अच्छा है कि अपने इसके आयूपी असी numbering कर ले चैन डिफर होगी तो पता चल जाएगा position का कुछ होगा तो पता चलेगा उपर 5 की चैन पर साइनाइड है नीचे भी 5 की चैन पर साइनाइड है वैसे overall formula तो सेम है isomar पे तो अपन जा सकते हैं homologus की बात तो अपने को करने की जोड़त नहीं है क्योंकि homologus में एक family के अदर carbon chain अलग अलग आती है total carbon अलग अलग आते हैं तो ये तो अपना option नहीं जाएगा चलिए numbering करते हैं 1,2,3,4,5 carbon का main group है ना तो carbon के group को number 1 देते हुए chain select की तो हो गया 5 की chain इसमें बटा 1,2,3,4,4 carbon के group को number 1 देना है वो तो अपनी position बदलने से रहा chain हो गई 4 की तो दोनों molecule में अगर मैंने compare किया दोनों का formula सेम था functional group सेम था long chain अलग थी long chain अलग थी तो इस case में अपने से क्या कहेंगे chain आईसो मर श्रंखला समावेवी position नहीं बदल रही है हाँ ऐसे simple observe करते तो लगता है कि sign head यहां से हटके आगे बले पर लग गया तो position बदल गई होगी बस यही देखना चारा था तो बोले तो यहां पर position नहीं कहना chain ही कहना है क्योंकि relation इसमें क् chain का ही आएगा नेक्स देखो बच्छो अगला question क्या कहता है यह आपके isomeism के question आ गए है हाव मैनी एल्डी हाइड एन कीटोन structure possible for c5h10o only structure आपके पास c5h10o formula दिया गया है c5h10o के अंदर वो जानना चाहता है एल्डी हाइड किते ड्रो कर पाओंगे ketone किते stereo नहीं लेना है तो देखो इसको करने का पैटरन यह है अगर मैं एल्डी हाइड कहूं तो बैटा होता है अब सी एचो गुरूप जब मैंने अलग से निकाल लिया तो पीछे मेरे पास कार्बन किते बच गे चार हाइड्रोजन किते बच गे नो और ओ तो आपने लेही लिया है तो c4h9 जो होता है वो ब्योटिल होता है और ब्योटिल नेचर में चार होते हैं मैटा एक होत पर आप चार हो जाते हैं पर अगले ने कहाँ लडीएड के साथ आपको और क्या बताने है की टोन भी बताने है की टोन पे जाना चाहते हो तो अपने माइंड में बटा मेटा मेरीजम की बात होनी चाहिए क्योंकि अगर किसी मोलेकुल की structure पे बात कर रहे हो तो chain बदल सकते पोजीशन बदल सकते हो, मेटामेरिजम या फंक्शनल ग्रूप, तो अगर कीटोन ही ड्रो करने हैं, तो मेटामेरिजम देखो, क्योंकि मिड में रहने वाला ग्रूप है, चार कार्बन आपके बास और हैं, एक साइड वन ले लो, एक साइड थ्री ले लो, फिर टू ले लो, और टू ले लो, तो यह मैंने क्या किया, एक्शल में कीटोन के मेटामर पे काम किया, मैंने, मेटामर फंक्शनल ग्रूप की बोट साइड में कार्बन चैन का साइज और नैचर बदलने से बनते हैं, तो मैंने साइज बदल दिया, नैचर वाइज कहूं तो प्रोपिल दु only structural isomer के लिए अगर अपन कहें तो क्या आएगा 7 answer आएगा चली next देखें इसके बाद 22 functional isomer of given compound is आपका जो molecule है उसका functional isomer बताना है functional isomer बताना है मतलब formula same होगा functional group different होगा तो देखो बटा ये जो है ये आपके पास एक 5 carbon का ketone है और नीचे जो है 1,2,3,4,5 का aldehyde है terminal पे आना aldehyde का sign है बीच में आना ketone का है तो aldehyde ketone बिलकुल functional group isomer होते हैं first वाला तो है next second वाले पे जाएं तो देखो वो 5 carbon का molecule है ये भी 1,2,3,4 और 5 का है इन 5,5 में क्या formula batch कर रहा है हाँ function रूप तो change है वह उसमें ketone है तो यहाँ पे ether group है तो यहाँ पे इथर ग्रूप बदलने से नहीं होता formula भी match करना चाहिए तो वहाँ पे अगर अपन देखें तो 3 और 2,5 और 2,7 और 3,10 hydrogen का number 10 है C5,H10 formula बन रहा है C5,H10,O तो क्या इसमें भी C5,H10,O है, carbon 5 है, O भी है, H देख लो बटा 2 है, 4 है, 6 है, 8 है और 10 है आप DU से भी कर सकते थे क्योंकि वैसे क्या है सीधा करने का वे यह भी है Cn,H2n, plus 2O, alcohol ether का formula होता है Cn,H2no, aldehyde ketone का formula होता है दोनों formula में यह 2 का difference है, लेकिन उस 2 को इसने maintain किस से कर दिया, cycle से, DU maintain कर दी, तो इसलिए यह भी सकाई सुमर बन गया, second भी, third पर जाए, alcohol है, DU maintain करने के लिए उसने पाई लगा दिया है, और एक सीधा तरीका यह भी है बटा, 1, 2, 3, 4, 5, carbon है, hydrogen 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, बिलक है, 2, 3, सभी आ रहे हैं, तो answer कुन सा जाएगा, fourth जाएगा, सभी के सभी first जो molecule given है, उसके functional group isomer है, next देखो बच्चो इसके बाद, select true and false statement, क्योंकि option में देख लो, true आना है, false आना है, check करो क्या कहता है, सबसे पहले कहता है, P and Q are position isomer, देखो बटा, ही conditions सुने, chain isomer, position isomer, और metamor, तीनों isomerism बताने से पहले ये confirm करना जरूरी होता है, कि दो molecule जो compare कर रहे हो, उनका functional group सेम है गया, मुझे लगता है, ये और ये दोनों सेम नहीं है, right वले molecule में alcohol है, left वले molecule में phenolic group है, जब functional group ही सेम नहीं है, तो आप उसके अंदर बात position की कैसे कर सकते हो, chain position metamor बताना जब first answer नहीं जाएगा, answer second भी नहीं जाएगा, आपका answer या तो third में से होगा, क्योंकि साथ साथ में option की help लेना शुरू कर दिया मैंने, तो बोले तो पहला false आया, तो confirm हो गया, ये दोनों नहीं जाने, इन में से कुछ आएगा, चलो आगे देखिए, P is two degree alcohol, ये P है, ये two degree alcohol नहीं है, बेटा फिनॉल है, फिर वही बाती है, यहाँ पर mistake इसने फिर कर दी, तो इसका मलब ये भी क्या हुआ, two degree alcohol नहीं था, तो ये false statement हो गया, तो इसका मलब इसके होने का chance, ये लो होने का chance नहीं, confirm ये ये answer आएगा, अब आपका third, तो इसका मलब last statement correct होगा, Q is one degree alcohol, मैं तो पहले से कह रहा हूँ, ये कौन सा है, alcohol और alcohol भी one degree carbon पे है, तो one degree alcohol true है, तो अपना answer कौन सा जा रहा है, third जा रहा है, तो option की help लेनी है, भाई, third answer पे जाएंगे, next देखें इसके बाद, 24, how many one degree, two degree and three degree amine structure possible for C4H11N, C4H11N आपके पास एक formula दिया है, उसके अंदर include stereo isomer, 3-vim samavya भी भी बताने है, one degree, two degree, three degree, amine बताने है, देखो कैसे करेंगे इसे, C4H11N, यह formula है, इससे आपको one degree, two degree, three degree amine बनानी, पहले उनको draw करते हैं, फिर stereo की बात करेंगे, तो देखो, अगर मुझे one degree amine बनानी है, तो मुझे मालूम है, one degree amine NH2 होता है, NH2 को अगर मैं separate कर दूँ, तो पीछे मेरे पास रहेगा C4H9, और C4H9 क्या होता है, ब्योटे इन से फोर्म ब्योटाइल, जो दुनिया में होते हैं, तो 4 होते हैं, तो एक ले लो, N-BUTY, एक ले लीजिए, सेकेंटरी ब्योटाइल, एक ले लो, आईसोब्योटाइल, एक ले लो, तरशरी ब्योटाइल, इन ब्योटाइल के उपर अगर आप NH2 की entry कराते हो, तो यह NH2 क के एंट्री कराने का मतलब का हुआ प्राइमरी आमाइन आपके सामने आए चाहर चलो आप राओ क्या बनाए टू-डिग्री एमाईन टू-डीगरी जो होता है वाई Weiland भी हो सकता है और तो क्या होगा? size wise तो यह हो सकता है, nature wise ओर हो सकता है यह जो 3 वाला किया है, इसके अदर अपने को 2 option लेने चाहिए, 1-3 normal propyl लेना चाहिए और 1-3 जो है वो isopropyl लेना चाहिए तो overall आपके बस 2 degree amine 3 हो गई अब आती है 3 degree amine की बाद 3 degree amine होता है बटा N total carbon है 4 1 1 लेना तो necessary है तबी 3 degree amine में आएगा एक extra है किसी भी side देदो बटा और कोई option नहीं बनेगा तो 4 हो गए 1 degree 3 हो गए 2 degree और 1 हो गया ये total हो गए 4 और 3 7 7 और 1 8 8 isomer लेकिन अभी ध्यान नहीं 8 answer में भी बड़ा है तो stereo isomer की बात करों तो मुझे लगता इसका कोई stereo isomer नहीं होगा GI ये शो नहीं कर पाएगा और दूज़ा आपन कहें तो optical का भी कोई chance बन नहीं रहा बिल्कुल ऐसे ही ये जो आपके पास 2 degree amine आप देख रहे हैं तीनों के तीनों इनके अंदर भी इसमें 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 जी आई और optical का कोई chance नहीं बन रहा कि ये जी बेटरीकल आप्टीकल शो करें लेकिन ये जो molecule हैं यहाँ पे इस वाले center पे chiral center बन गया ये कारतर बागी में कहीं नहीं है बागी तो सारे normal है तो ये chiral बना तो इसका मलब इसकी nature में कित्ती फॉम होंगी तो जो numbering आ रही है उसमें एक और extra add गरनो 4 ये है 3 ये है 1 ये है 4 3 1 8 बन रहा था लेकिन ये 4 नहीं ये 5 count होंगे तो total answer आएगा आपका नहीं बस यहाँ पर ये एक twist था देखना था कि stereo उसने कहा तो stereo साथ में अपने को involve करने थे नेक्स देखिए बच्चो इसके बाद examine the relation between the following pair of compound आपके बस molecule के pair दिये गए है A B C ये जो pair दिये हुए है इन pair को अगर अपन कहें तो यहाँ पे अपन को देखना है कि इनके बीच relation क्या है सबसे पहले कहे रहा है A B C R identical A B C जो है वो समान है ठीक है तो देखो बटा क्या है अगर बै पहले दूसरे को देखता हूँ तो बेंजीन के उपर दो क्लोरो लगे हुए है नमरीग यू कर लो नमरीग यू कर लो क्लोरो लगे है नमरीग यू कर लो डूट दोलो समान है क्या, बेंजीन, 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 ब अपने को multiple bond पे regular number करना है बिल्कुल यहां पे चल सकता ही यहां जाओगे तो यहां पे 1 2 3 4 और यहां पे अपन कहें तो 1 2 3 ऐसा चलेगा ऐसा चलेगा तो इसका मलब 1 4 और 1 3 यह दोनों दोनों position change कर गए तो a b c identical यह option तो wrong हो गया और a b c are isomer नहीं आइसोमर भी नहीं कह सकते क्योंकि पहला और दूसरा सेम बताना है a b are identical c is isomer यह ठीक जा रहा है a is identical b c isomer नहीं यह भी गलत है तो अपने answer देना चाहिए 3rd a और b दोनों सेम है identical मतलब समान है और c जो है वो आईसोमर का case है एक अपने कहें तो क्या है तर्थैलिक एसिद एक क्या है आपके बास आईसो थैलिक एसिद क्या आपन कहें बेंजीन 1-4 डाइकार्बोक्सलिक एसिद बेंजीन 1-3 डाइकार्बोक्सलिक पोजिशन आईसोमर का पेयर है इनके लिए परफेक्ट ऑप्शन जो जाएगा वो कुल सा जाएगा थर्ड जाएगा नेक्स्ट आईए बेटाइस के बड़ कंसीडर दा फॉलोविंग स्ट्रक्चर जो स्ट्रक्चर है इन्हें देखी और फिर इसमें कहें तो चूज दा करेक्ट स्टेट्मेंट सत्य गधन की बहचान किजी आपके सामने चार्ज स्टेट्मेंट इन मॉलिकूल्स को देकर दि सिती समावे भी विए चैन आई सोमर भी एक पोजीशन आई सोमर देखो वैए यह 1234-4 कार्बन का नॉर्मल ब्यूटिल क्लोराइड है यह आपके बस 4 क्लोराइड है बिल्कुल का फॉर्मूला सेम है दोनों के अंदर पोजीश का मुझा रिलेशन है बट चैन का भी है चैन C are functional isomer A और C में अपन कहें isomer का relation है अब आप बोलेंगे ऐसा क्यों बटा वो open chain है यह cyclic है दोनों का du निमेंच करेगा दोनों का formula निमेंच करेगा carbon तो बिलकुल यहां भी 4 है hydrogen का number count करो 2, 2, 4, 2, 6 और 1, 7 total 7 hydrogen है और उपर वाले में कहें तो 3, 2, 5, 7, 0, 2, 9 है तो यहां पर यह जो isomer की बात कर रहा है क्योंकि isomer में पहली condition है कि उनका formula सेम होना चाहिए तो यह wrong हो गया बटा फिर कहता है d and d are functional isomer d और d में फिर वही बात formula कैसे match करेगा वो open chain, वो cyclic, दोनों halide है only halide होने से formula match नहीं करता उसके साथ नहीं करता तो यहां पर यह भी answer नहीं जाएगा cd note isomer cod isomer नहीं है तो क्यों नहीं है cod दोनों को formula तो match कर रहा है एक में chain 4 की, एक में chain 3 की है यहां पर कह रहा है note isomer तो यह भी छोड़ दीजी आपको तो क्या बताना है correct बताना है तो correct बताने के लिए आपके बास answer क्या रहेगा first रहेगा इस question का answer आएगा first which of the following can show totomarism कौन से वाला totomarism show करेगा यह बताना है totomarism show करने के लिए carbonic molecule के alpha location पे या carbon chain पे acid होना चाहिए तो यहां अगर मैं देखता हूँ carbonil group जो है इसकी alpha location पे h तो available है लेकिन sp3 पे नहीं sp2 पे है तो totomarism possible नहीं होगा यहां भी कहें तो carbonil group है h भी available है पर totomarism अपन नहीं करा पाएंगी क्योंकि alpha location के जो h है वो sp3 पे नहीं है तो यह भी condition थी sp3 पे होने चाहिए यहां आपन कहें तो यह तो वैसे भी carbonil नहीं है nitrogen नहीं है nitrogen सो नहीं है तो possible नहीं है यहां जाएं तो यहां पे वैसे तो normal देखने से ऐसा लग रहा है कि यह वही वाला एच्छ है जो इनके पास भी था नहीं यहां पे totomarism होगा और वो यहां वाले एच्छ से होगा यहां पे यह जो एच्छ है यह totomarism के लिए responsible होगा यह move करके यहां जाएगा यह bone यहां shift होना यह यहां shift होना है यह यह जाना है totomarism भी होगा और inolization 100% भी होगा aromatic inol बनेगा इसके अंदर तो यह आपका molecule है जो totomarism शोग कर सकता है तो आपके बस 27 में जो आएगा fourth answer आएगा next कहें हम इसके बाद which of the following can show totomarism next वाला भी totomarism कई question है तो बेटा nitro molecule के alpha location पे H है बिल्कुल totomarism शोग करेगा carbonil के alpha पे H है बिल्कुल totomarism शोग करेगा HCN एक special type का totomarism शोग करता है जिसको अपन diet totomarism कहते है HCN, HNC वाला ही भी करेगा अब रहा ये तो यहाँ पे अपन कहें 2-methyl, अगर यह amine group है dimethyl amine तो यहाँ totomarism का कोई chance नहीं A, B, C, 3 में है A, B, C, D, कलत option है A, B, C, perfect option है A, B, only 2 तो यहाँ अगर अपन कहें तो यहाँ पे आपका जो सही answer जा रहा है वो क्या जा रहा है A, B, C question number 29 में देखें number of hydrogen is replaced by deuterium when compound is kept in D2 or D plus molecule को D2 or D plus में रखा जाए तो कितने hydrogen deuterium से replace होंगे वो सारे hydrogen जो totomizer में participate कर सकते है तो यहाँ पे better 2 और यहाँ पे 2 total होगे 4 जो deuterium से replace हो सकते है deuterium exchange कहते है तो answer जो आएगा आपका कुन सा आएगा third answer 29 का third होगा in which pair first have more enol content than second अब enol content पे जाओगी molecule देखिए enol content में कौन से molecule ले रखे हैं यह monoketo लिया हुआ है यह diketo लिया हुआ है तो monoketo, diketo, diketo diketo का enolization वैसे भी काफी अच्छा होता है क्योंकि 2 CO both side के CO का withdrawing effect मिलने की वज़े से यहाँ पे क्या होता है H acidic more होता है तो यहाँ पे उसने का आए first have more enol content than second first का enol content high होना चाहिए तो यह अपना answer नहीं जा सकता क्योंकि monoketo का enolization काफी list होता है कम होता है आगे जाएं इसमें second में तो यहाँ पे यह भी monoketo है और यह वाला आपका diketo हलांकि दूसरा keto जो है वेस्टर फोम में दिया है फिर भी उसका इतना better impact तो नहीं आएगा क्योंकि resonance में busy होगा लेकिन फिर भी अपन कहें तो monoketo से अच्छा होगा तो यह भी अपना answer नहीं आएगा first meanolization अच्छा नहीं third में गए तो बिल्कुल यहाँ पे both side में carbonil है यहाँ पे भी देखोगे तो both side में carbonil है तो इन both side में ketonic group है यहाँ एक aldehydic है aldehydic का withdrawing effect ज़्यादा अच्छा आएगा तो बोले तो यह आपका answer रहेगा fourth तो बिल्कुल भी नहीं क्योंकि इसमें अगर आपने इस edge से क्योंकि यही वह एच्छ है जो टोटोमाइजम के लिए responsible होगा इसका यूज किया तो इसका यूज करने का मतलब आपका जो इनॉल बनेगा वो कैसा बनेगा anti-aromatic और anti-aromatic not existing होता है तो इस वज़े से अपन यह भी answer में नहीं ले सकते फर्स्ट पे तो बोले तो इनॉलाइजेशन का चांस ही नहीं है तो अंसर कुन सा आएगा जहां फर्स्ट पे ज़्यादा बेटर इनॉलाइजेशन हो तो अंसर रहेगा आपके बस third next कहें हम इसके बाद among the ketones which of the following is the correct order of the as of their इनॉलाइजेशन के लिए इनॉलाइजेशन का perfect order क्या है देखो बटा अगर आपके पास हो डी हो और टी हो तो इन में से इनॉलाइजेशन के लिए best होता है hydrogen क्योंकि CH bond energy list होती है CT से तो बोले तो easily bond break करता है H तो इसलिए उसमें है इनॉल कंटेंड जयदा होगा तो यहां पर आपके कार्बोने में बोच साइड बैच है फिर डिटीरियम आया फिर यहां पर अपन कहें तो बोच साइड में डिटीरियम आ गया तो ऑनोलाइजेशन को क्या करेगा नेक्स्ट कहें हम इसके बाद स्टेटमेंट वान ओल्दा कमपाउंट्स हैंग सी सी बोन एक्जबिटर जियोमेट्रीकल आईसोमेरिजम ठीक है अब यहां पर पहला स्टेटमेंट कहता है वो सारे अनू जिनमें कार्बन कार्बन बंद उपस्तित होता है वो क्या शो करते हैं जी यह शो करते हैं तो बेटा यह जो स्टेटमेंट है यह रोंग लग रहा है मुझे क्यों कार्बन कार्बन डबल बोंड तो बेटा एथीन में भी होता है लेगिन एथीन जी थोड़ी शो करता है तो carbon carbon double bond वाले molecule में GA शो करने के लिए condition यह होती है कि यहाँ पे जो group हैं यहाँ जो group हैं वो differ होने चाहिए तब GA शो करेगा तो पहला statement इस मायने में भी गलत है और अगर आप cycloalkene में जाएं तो cycloalkene में तो 8 carbon से below का जो system होता है वहाँ GA होती नहीं carbon carbon double bond तो वहाँ भी होता है तो यह कहना सभी अणू जिन में carbon carbon double bond है वो GA शो करता है रॉंग statement है rotation of cc bond is restricted cc bond में घुर्नन बादित होता है यह बात ठीक है क्योंकि double bond आया है पाई bond बना है तो rotation नहीं कर पाएगा यह condition बिल्कू सही है इसमें तो यहां आपन कहें statement one and two both are true तो गलत अंसर हो गया one and two both are true यह भी गलत हो गया one is true one कैसे one ही तो wrong है अपन कहें तो next कहें statement one is false statement two is true तो फर्स्ट वाला तो आपने कहें तो गलत है सेगिन वाला सही है इसलिए final अपन को देना चाहिए इसमें कुन सा फोर्थ देना चाहिए कि नेक्स देखें इसके बाद अपन 33 33 में देखो बटा क्या कह रहा है given compound is जो molecule दिया है यह कैसा है देखो बटा यह double bond है double bond के both side में group अलग है group अलग है लेकिन यह methyl यह methyl दोनों साइड में है तो double bond की both side में one group repeat हो जाता है जी एई में तो सिस ट्रांस आइसमेजम होता है तो यह transform है क्या बिल्कुल methyl में गैप अच्छा है वो ने तो distance पे से सिस होता है और ज्यादा वाले पर ट्रांस कहेंगे तो यहां पर क्लोरो और methyl में से हाई वेटेज क्लोरो की है मिथाईल ह में से मिथाईल की है कोन एंगोल्ड प्रेलोग रूल लगाओ में हाई प्रेफरेंस अगर सेम साइड आ रही है तो यहां पर मोलिकुल क्या है बोथ वन और टू बिल्कुल ट्रांस भी है जेड भी है आर नहीं आरस नेमिंग बटा कायल सेंटर पे होती है तो यह इसमें मैच नहीं करेगा तो आपको दोनों आंसर जो कवर कर ले इसलिए अ बेटरीकल आईसोमर पॉसीबल इन फॉलोविंग कमपॉंड जो मोलिकुल है इसमें ज्यामीतिय समावेवियों का नंबर बताना है देखो बटा यहां पर जी आई शो करने वाले पहले सेंटर काउंट करते हैं उसके बाद अपन फर्मूला लगाएंगे तो मुझे लगता ह यह वला जो डबल बंड है वह जी एइशो नहीं कर पाएगा क्योंगी यहां पर दो एच सेम POL अंगर यह कम्यâte teaन होती है और उस कम्यूलीन में बंड का नंबर एवन होता है तो वो भी जिए इशो नहीं करता तो आपके पूरे सिस्टम में जिए इशो करने वाला कोई नहीं है आपको देखके लग रहा है कि डवल मोड है जिए इशो करेगा पर नहीं करेगा तो यहाँ पर जो आणसर रहेगा वो कुन सा जीरो जीए का नंबर जीरो आएगा जब वो जीए शोई नहीं करेगा तो जीए कैसे अपने उसमें नंबर क्या बताएंगे ठीक है चलिए नेक्ट देखें हम इसके बाद next में कहरा है वो number of geometrical isomero of components molecule में G ii का नंबर बताना है आपको तो molecule में अगर अपन G ii के नंबर पे बात करेंगे तो यहाँ पे फिर वही बात देखिए G ii शुक करने वाले सेंटर किते हैं एक सेंटर ये है जो जी एई की कंडिशन को फुल्फिल कर रहा है ये दोनों ग्रूप अलग है यहाँ पर अगर अगर आपन देखें तो ये कार्बन चैने और ये अचा अलग है बिल्कुल ऐसे ये जो सेंटर है ये भी जी एई की कंडिशन को फुल्फिल कर रहा है ये वाला भी जी एई की कंडिशन को फुल्फिल कर रहा है रिंग में जो डबल बॉन्ड है वो जी एई शो नहीं करेंगी तो ये रिंग में मिनिमम एट कार्बन होने चाहिए तब बात बनेगी तो overall यहाँ पे 1, 2 और 3 सेंटर आपको दिखाई दे रहे हैं और molecule अगर आप देखें तो molecule कैसा है? asymmetric है यहाँ पे अगर अपन देखते हैं तो यह जो chain है 1, 2, 3, 4, 5, 6 की बोट साइड से नमनिंग कर सकते हो और बोट साइड के group अगर आप देखते हो यह और यह group दोनों साइड है यह और यह group दोनों साइड नहीं है तो इसका मलब molecule कैसा हो गया? asymmetric हो गया क्योंकि दोनों साइड के group same होते हैं तो symmetry का formula होता है n का value 3 आ गया तो 2 की power n करना है 2 की power 3 करना है 2 multiply 2, 2 multiply 2 4 4 multiply 2, 8 यहाँ पे आपके पास जो answer आएगा वो क्या आएगा 8 आएगा नेक्स्ट कहें हम इसके बाद हाथ बच्चों question number next 36 है most appropriate method to distinguish two optical isomers will be दो परकाशिक समावेवियों को विभेद करने की सही विदी एक ऐसा method जो optical isomer को differentiate कर पाए उसके बारे में बात करनी है यू जो फिप पोलरी मीटर पोलरी मीटर यह द्रूवन मापी अपन कहें तो यह कैसा apparatus है जिससे अपन डेक्स्ट्रो यह लेवो मोलिक्यूल का identification करते हैं पीपील के behavior के साथ तो optical isomer को differentiate करने में पोलरी मीटर यूज होता है तो बिल्कुल यह answer proper है यह बोले तो सही method है जो optical isomer को differentiate करने में काम मिलें boiling point determination यह रहूंगा बैटा boiling point का determination अगर अगर अपन कहें तो जो आपके बस optical isomer है उनका boiling point क्या आता है identical क्योंकि physical property है boiling point boiling point को decide करने से अपन कहें तो decide अपन नहीं कर सकते हैं chemical test of functional group अब बात करें तो chemical behavior भी optical isomer के लिए similar होता है वेपर density determination वास्ट गहनतवकर नहीं तो वेपर density भी अगर अपन कहें तो क्या है एक physical property तो physical property है तो उसका यूज अपन dextro level को differentiate करने में नहीं करेंगे तो प्रेश टांसर कुंसा हुआ फस्ट हो नेक्स्ट करेंगे इसके बाद कि नंबर ओफ कार्बन इन लोवस्ट एल्केन एलकीन एलकाइन में एलकीन में एलकाइन में मिनिम्म कार्बन का नंबर बताना है विच केंशो ओप्टिकल isomerys अब एलकेन एलकीन एलकाइन परिवार का सबसे छोटा जो परकाशिक समावेरता दर्शाय उसमें कार्बन कित्ते हों तो देखो सबसे पहले मैं बाट करूं एलकेन की तो आप एक कार्बन लीजी उस कार्बन को आप कायरेल करें लेगिन इलकेन की कंडिशन में म jeśli मिनिममम मेंब्र आ जाएगा यहां अगर मैं इसे कायर मेज करना चाता हूं तो वन VALANCH लेलों वन मिथाईल लेलों वन इताईल लेलों और वन पोपायल लेलों तो यह मेरा carbon कैसा हो गया chiral carbon system में one chiral है इसका मतलब हो एक्डिव है और इस one chiral तकाने के लिए minimum requirement किती थी four, three, eight, total seven carbon की requirement थी तो एलखेन molecule, elkin family का member अगर optical show करें तो minimum उसकी बास कितने carbon होने चीज़ई, seven अब 7 वाले पर जाएं तो वैसे अगर आप option को देख रहे हैं तो आपको एक hint मिल गया कि आप गांसवर जो आएगा वो कुन सा आएगा first अची इसकी बार्ट अपन कर रहे हैं चलो ऐसे ही अपन्य एकिन करके देखें यहलों के तो टोटल कारबन आपके पास आए तो six carbon के अंदर chiral का case बना chiral का case बना इसका मतलब यह भी फरस्ट आन्सवर में अपन कहें तो match कर रहा है elkyne पर जाओ elkyne में भी SI1 carbon लीजिए उसे chiral करिए यह triple bond लगाया H लगाया methyl लगाया ethyl लगाया minimum carbon अपन कहें तो यहां भी किते हुए six हूए तो यह first answer आपका proper answer जाएगा minimum number of carbon अगर अगर अपन अलकीन, अलकाइन family के लिए कहें जहां optical के लिए possibility बनती है तो वो बन गहें तो 766 यह answer आएगा optical rotation produced by optical rotation produced by this molecule is plus 50 degree आपके पास एक molecule है अगर वो इनक्टिव है तो उसके लिए rotation angle का value क्यों आएगा rotation angle 0 degree आएगा तो अगर 0 degree रेखें तो minus 50, 100, plus 50 और 0 degree तो यहां best answer रहेगा 0 degree जो molecule है उसका परकाशिक घुर्णन 50 degree है तो इस molecule के लिए परकाशिक घुर्णन क्या होना था इनक्टिव था इसलिए 0 degree होना था नेक्स्ट का है हम इसके बाद नेक्स्ट कोशन में देखें आपर कोशन नमबर 39 इस molecule के लिए क्या कहता है प्रोलांग टर्मीट पीडमेंट ओफ ए विद डी टू ओ ओ डी गिव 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 जो ए गिवन है उसको डी टू ओ डी से दिरिपकाल तक उप्शारित करें तो क्या बनेगा तो देखो यहां पर एक्च्छल में क्या है जो molecule हमारा है उस molecule में 2-0- टू-4-L-H इस molecule के टॉटोमेरिजम के लिए responsible है और यह जो reagent यह जो combination है यह deuterium exchange के नाम से जाना जाते हैं बोले तो बेस की बरजेंस में टॉटोमेरिजम मोटिवेट होता है और अगर आप D2O ले ले लेते हैं तो इसकी बरजेंस में molecule में टॉटोमेरिजम शोविंग जो होगे यहां 4K4H deuterium से exchange कर लिए यह जो allocation ली है वो गलत ले ली है इसलिए यह भी नहीं लेना चाहेंगे यह तो लही नहीं रहे इस वाले में भी अपन कहें तो यह जो ली है यह गलत है यह भी छोड़ दीजी तो आपके पास best answer कौन सा रहा यहां आपन कहें तो best answer रहेगा second वाला यह answer best clear है next question पर जाएं how many geometrical isomers are possible for molecule जो given है उसके लिए geometrical isomers बताने है ring का case है तो molecule draw करेंगे हम draw करके बताएंगे formula बेस नहीं पहला option होगा इस molecule के लिए इस ring के respect में सभी chloro का same side होगा आप same side होने में आप ये भी ले सकते हैं और अगर आप same side होने में लेना चाहें तो एक option आपके पास ये भी है कि जो भी chloro है वो below the plane हो बतलब उस वाले case में मैंने क्या लिया screen से उपर की तरफ एक screen से back side में लेकिन दोनों की दोनों same form है जिसको अपन सिस form कहें हैं second option अपन कहें two same side, one opposite side अब इसी को अगर अपन चाहें तो एक और method से लेना चाहें तो यह भी ले सकते हैं same side बोलें तो यह जो दोनों chloro है यह back side में हो यह अपनी side में हो तो यह के बास कौन सी form होगी trans तो मुझे लगता यही option है और option भी क्या है सभी को one side ले लेना two go one side one को opposite side अब उसमें आगे बीचे कैसे भी लेते हूँ तो total 4 नहीं answer किता आएगा two आएगा तो यहाँ बन कहें तो best option कुन सा है third option यह आएगा the two compounds given below are molecule दिये हुए है molecule में relation पूछना चाहरा है कि जो molecule given है वो इनेंशियोमर्स है वो सेम है वो position isomer है उड़ा इस्टीरियोमर्स देखो बात अगर position isomer की करें अब बागी सारे option अगर अपन कहें एक यह और एक यह option जो है यह easily check हो सकता है आप थोड़ा सा molecule में check करें कि long chain long chain के ओपर group तो structural पर काम हम पहले कर लेते हैं फिर इनेंशियोमर्स डाइस्टीरियोमर की बात कर लेंगे कार्बोक्सी यहां भी है कर्बोक्सी यहां भी है दोनों में कर्बोक्सी की है फिर आगे जाएं तो यह थर्ड कार्बन यह थर्ड कार्बन थर्ड कार्बन की वेलंसी भी अगर आप चेक करो तो मिधाइल दोनों के बास है दिटीरियम दोनों के बास है इसका मतलब structural आईसोमर होने का तो नहीं है बड़ा structural में तो क्या chain change होनी चाहिए चैन क्यों proposition चेंज होनी चाहिए यह long chain 3 की 3 के बाद यह बोले तो fourth carbon है यह fourth carbon है तो यहां पे hydroxy 2 पे इसमें भी 2 पे यहां पे CHO या formal 3 पे इसमें भी formal 3 पे deuterium 3 पे इसमें भी 3 पे तो position तो किसी की नहीं बदली है तो इसका मतलब यह option तो अपना होना नहीं और बात आती है अगर यह answer देना है आपको तो उसके लिए आपके बस दो method third अपने cancel कर दिया पहले work में अब अपने answer देखना चाहते हैं तो एक दो यह है प्रोपर फीशर में convert करो और compare करो या फिर आप RS naming की help ले सकते हो RS naming में अपन कहें तो यह जो कार्बन है इसके लिए अगर मुझे RS naming करनी है तो कोन और गोल्ड प्रेलोग रूल से यह number one wattage है कारब बाई more atomic number more wattage तो oxygen का अब उपर और नीचे वाले group में अपन देखें तो उपर वाले में carbon की next line में क्या आएगा O O और O आएगा जबकि नीचे अपन कहें तो CC D आएगा तो इसलिए यह कौन सी वैटेज होगी second number one के बाद आपको जाना है two two के बाद आपको जाना है three आप जारे anti-clockwise लेकिन S नही answer होगा आर आर भी कौन सा आर टू आर आई यूपी असी नंबरिंग सी second carbon है ठीक है और मैंने S को एंटिक लोगों जाने के बाद भी S ना कहके R क्यों कहा तो इसलिए फोर नंबर वैलेंसी अगर आपन कहें तो लेफ्ट पे है इसलिए फिर आएगा आप यहां पे इनमें carbon ह carbon है D है और carbon के आगे O अच्छ तो नोट आउट उपर वाली वैलेंसी वन नंबर होगी क्योंकि carbon के आगे O आएगा इनमें carbon के आगे अच्छा यह भी देखना होगा इस carbon और इस carbon दोनों में अगर compare करो तो दोनों में O आ रहा है लेकिन CHO जो है CHO की detail है O O two time आएगा लेकिन उपर वाले में O one time आएगा तो इसलिए वन नंबर यह ले लीजिए तू नंबर उपर वाले को लीजिए यह आएगा 3 और यह आएगा 4 तो 1 से 2 से 3 जाना है आपको तो 1 से 2 से 3 यह आओ details and c clock wise को होगे आप क्या कहोगे स Tschriya अब आजही इस वाले में यह नंबर again is प्रोपर ऑपर ही 20 आर गये आगेवले में गये तो आगे वाले में नंबर destined में यह है नोबर फौर यह मिघे यह नंबर दो ट्री है जिस दो आप सामने 2R है 3R के सामने 3S है ना हमले एक्जेक्ट सेम है ना यह एक्जेक्ट डबन कहें तो अपोजिट है बिल्कुल अपोजिट होता तो इनेंशियोमर होता सेम होता तो आइडेंटिकल होता तो बोले तो यहां पे इनेंशियोमर और आइडेंटिकल का केस नहीं बैठ रहा कुन सा बैठ रहा है डाइस्टीरियो यह होगा इस ठीक है और अगर आप इसके लिए बैठर्ट सेकिन लेना चाहें आप कुछ यूं भी कर सकते थे उपर वाले में कार्बोक्सी में ग्रूप टॉप पे है आप इसको टॉप पे ले आओ टॉप पे लाओगे तो यह यह और यह दोनों कार्बन कंपेरेबल हो जाए आपन यहां पे आपन CS3 को लाना चाहें इस पे तो इसमें भी रोटेशन यह वाला होगा आफ्टर कनवरजन आपन कहें कार्बोक्सी अपर पे पहले भी था ह और OH था यहां पे अपन कहें कार्बोक्सी अपर है और ह आया लेफ्ट पे ओच आया राइड पे तो यह दोनों तो सेम हो गए नीचे वाले में कहें तो deuterium left पे CS3 vertical line पे और CHO अपन कहें तो right side इसमें कहें CS3 vertical line पे और deuterium अपन कहें तो right side में CHO कहें तो left side में अगर अगर अपन यहां पर देखते हैं दोनों के बीच में तो दोनों mirror image नहीं है only इतना area मत देखो आप इतना देखो के तो बिल्कुल सेम आ रहा है दो इस वाले में अपन कहें तो जो left वाले center है वो right जा रहा है mirror image बन नहीं लेकिन हाफ की overall देखें तो mirror image नहीं super image नहीं कर पा रहे mirror image नहीं है super image नहीं कर पा रहे है stereo isomer तो विरुस जो आरेस नेमिंग आ रही है यहां रेस नेमिंग के सेम आती तो हम उसे identical कहते आपोजिट आती तो इन इंशो मर कहते और वर्ना अपन कहें जैसे अभी आया ना यह सेम है ना यह आपोजिट है तो उसके दो में इसको करने कि जैसे आपको बैटर लागे फॉर्थ आंस्वर आयगा इसका हाँ बेनी ओप्टिकल एक्टिव आइसो मर कॉसिबल कितने परकाशिक सक रिये समावेवी आपको जो मोलीकुल दिया गया है उस मोलीकुल में अपन कहें तो वर्न टू और थ्री कार्बन और कोई भी कार्बन कायरेल नहीं है सब कार्बन के उपर अगर वैलेंसी देखें त एक नहीं है तो दो c2 है बीच वाला जो है उसके ऊसके उपर भी हेट्रोक्सी मिथाइल है नीचे भी हेट्रोक्सी मिथाइल हे जो है नहीं है वह जब दीज आइस को इस नहीं है तो दो ओद करीग आधिकल एक्टिव molecule की number क्या होगी 3480 तो जीरो होगी बटा नेक्स्ट कहें हम इसके बाद हाओ मैनी special orientation are possible in the following compound molecule के अंदर बन कहें तो 3V में विद्यास किते संबब है मतलब स्टीरियो आइसोमर का नंबर बूशना चाहर देखो बटा एक तो यह जो सेंटर है इन उसके लिए condition है दोनों फिनाइल के यहां जो दोनों गुरुप है वो डिफर होने ची बिल्कुल डिफर है यहां वाले दोनों डिफर होने ची ऐसा भी है तो एक सेंटर तो बटा यह वाला बन गए जो यहां पर ऑप्टिकल जन्रेट कराए एक सेंटर यहां पर भी बना य अगजिम वली जी ए ऐसे अब बन गए हैं तो यहां पर यह एक काईरल कारबन बन गाए तो ओवरॉल अगर इसमेटर अगर इसमेटरिक मोलेकुल है तो फर्मुला होता है तूगी पावरेन यहापन एक्टिव कहें इन इंशियोमर एक्टिव होते हैं इन इंशियोमर के लि डूउट कर लो यह अभियर्बन कहीं इन इन इंशियोमर काउंट करो टूगी पावरेन तो टू मलिप्लाइट मुलटिप्लाइट 2ंॉस हो कि है कि आपके बास अनका वैल्यू कित्ता हाय भाए ओन को मुल्टिप्लाइट कॉर फोर बिवैок्तॉफोर फूर हांज बढ़ा क्या कहरा विछ उफ फॉलोविंग आईसोमेरिक स्ट्चर है लोएस्ट एनरजी अब एनरजी लोएस्ट होने का मतलब वो सिस्टम हाई स्टेबल होगा सामने आपके सामने मुलीकुल के स्टेगरद एंटि फॉर्म दी घंट क्लोरों के बीच मैक्सिमम मेपन कहें तो प्लोरो क्लोरोmake पासा रहीं के लिए च्ञूर्प्राइब वो ग्रॉप जothर वाला कम च्तरैंग uh होना ही एक better condition है और bond-bond में भी gap होना चाहिए यहां problem आ रही है bond-bond में gap यह दोनों में अगर आपन कहें तो group-group revolution भी है bond-bond revolution भी है TS भी है और SS भी है original strain, static strain तो यह तो अपने answer में आने नहीं है बिल्कुल ऐसे यह भी नहीं आयेगा क्योंकि यहां नोरों का distance maximum नहीं आया है इसलिए आपको answer देना चाहिए ऐसे case में first lowest energy मतलब highest stability clear अब चूट यह answer इसका था select correct statement about a and b a और b के बारे में आपको correct statement identify करना है तो देखी बटा इसमें क्या है सबसे पहला कहता a and b have equal stability a और b की stability equal होगी कैसे equal हो सकती बटा यहां पर तो OH और NH2 के अंदर hydrogen bonding हो रही है जब कि यहां नहीं हो रही है यहां पर वो दोनों distance पे है h bonding नहीं कर पाएंगे अगर bonding हो रही है attraction हो रहा है तो energy minimize है stability first की better है second से तो first statement अगर अपन कहें तो उसने हमसे क्या कहा है correct statement बताना है correct statement बताना है तो पहला answer अपना नहीं जाना चाहिए दूजा a is more stable a अधिक स्थाई है यह बात बिल्कुल correct है stable होने का logic क्या है उसका hydrogen bonding से वो stable है gouge home जो है वो stable है फिर अपन कहें a is a having more energy of repulsion बटा अगर stable है तो repulsion energy more कैसे हो सकती है repulsion यह पर तीकर्शन में अपन कहें तो energy ज्यादा नहीं है कम है क्योंकि यहां पर repulsion यहां पर अपन कहें energy कम होगी तभी वो stable होगा तो यह statement भी proper नहीं ए और बी बोथ हार eclipsed conformer दोनों के दोनों ग्रसित है नहीं यह गाउच है यह staggered anti है eclips दोनों नहीं है तो यह वाला answer भी रहा है तो इसमें से अपन कहें तो आपके बस ज्यादा best option एगी रहा second तो second देना है अपने कोई इसमें correct statement अपन कहें तो कौन सा second आएगा हाज़े बच्चों नेक्स्ट कहें हम इसके बाद विच्चों टोटोमेईजम कौन सा मोलीक्यूल टोटोमेईजम शो करेगा तो बात अगर हम आइड की करूँ आइड गुरूप में यहाँ इस alpha H की कोई demand नहीं होती हम आइड इपीडो टोटोमेईजम होता है कहें दो यह जो H है यह ऐसे डिख होते हैं यह move करके हो के बास आते हैं इमीडो फोम में कनवर्ट होते हैं कीटो से इनॉल में कनवर्ट होते हैं बिलकुल अपना यह जो मोलीक्यूल है वो टोटोमेईजम शो करेगा यह जो नाइट्रोसो ग्रूप है इसके पास भी आपके बस alpha H है इसका मालब यह भी टोटोमेईजम के तो टोटोमेईजम नहीं करेगा तो कि यहां से का टोटोमेईजम करता है तो system unstable होगा बट यह जो पैरा H है यह move करके उपर जाएगा electron wire resonance जाएंगे और ऐसा टोटोमेईजम इसमें भी पॉसिबल है तो C भी करेगा टोटोमेईजम डी की बात करते हैं पैरा बेंजो क्वीन होन तो इसमें प्रॉलम यह है एलफाइच है टीनस पी डू कार्बन पर है इन में टोटोमेईजम का चांस नहीं होगा तो A B C तीन अपने को कवर करने हैं तो ABCD नहीं ABC बिल्कुल ठीक है BCD नहीं only B यह भी नीचे लेगा तो इसलिए आपको आंसर जो देना चाहिए वह कु कि वेच आप फॉलोविंग इस मीजो कंपाउंड अब मीजो मोलिकुल क्या होता है टू और मोर्दन टू काहरेल वाला इनग्डिव मोलिकुल कार्बन का नमबर टू या मोर्दन टू हो सकता है इनग्डिव होगा अगर मैं फर्स्ट वाले को देखता हूं तो बिल्कुल य नमबर टू है लेगिन ये में से कट हो रहा है कट हो रहा है तो यहां वे क्या है मीजो होगा अब ऐसी इनेग्डिव यह भी है इस सिस्टमें यूवली प्लेनॉप समिट रही है ठीकनी से अपने आंसवर में नहीं लेना है वजय यूजिव की सिस्टम में काइरल कार्बन है कायरेल कारबन नहीं है तो यह मिजो में नहीं आएगा थर्ड में गए यह कायरेल है यह कायरेल है सेंटर वाला स्यूट्र कायरल तो हिपआए सूट्रिल कायरल भी आ अधियो जाँ कर नुटइटाञु है यहां से देखिए उपर कर्बोगसी है नीचे फर्मिल है तो इस मोलेकुल में तो पॉसिबल नहीं है प्लेन ओप स्मेटरी सेंट्र ओप स्मेटरी होना तो यह अपने अंसर में नहीं आएगा तो अंसर में मीजों में आएगा क्लियर बटा 47 में आएगा आपका थार्ड है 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 कि से गलत को एफ से ब्रदरशित करेंगे त्रिव फॉल्स देखो क्या कहता है है कनफर्मर्स और रिजल्ट बाई रोटेशन अब आउट है सिंगल बॉल्ड ठीक बात बोलना है बटा कनफर्मर्स जो है वो सिंगल बॉल्ड के फ्री रोटेशन से ही जन्नेट होते हैं इसलिए इसको रोटोमस भी कहते हैं सरूपन एकल बंद के घुर्णन का परिणाम हो होते हैं तो स्टेड्मेंट है पहला होगा ऐसा है तो अभी तक ऐसा हिंट अमें नहीं मिला चारूप्शन में पहला ट्रेवी दिया हुआ है आगे देखिए कनफर्मर्स कैन इजी इजी बी इंटर कनवर्टेबल एट रूम टेंपरेशर को सरूपन कमरे के दापर आसानी से इता परिवर्टित हो सकते हैं कनफर्मर्स जो हैं गर आपन कहें इजी इंटर कनवर्टेबल है रूम टेंपरेशर चाइल साइब कर इसका मलब अपना आंपर से की सब्सक्रीमीli में आइसा है क्या जा सकता है गलत बात कंफर्मर्स कैसे सेपरेट कर सकते हो बेटा रूम टेंपरेचर पर इंटर कनवर्टेबल होते हैं तो स्टेटमेंट कैसा हुआ फॉल्स स्टेटमेंट हुआ तो अगर ऐसा है तो अपने कौन सा देना चाहिए इसके लिए बैस्ट आंसर जो रहेगा सचेड्सत आस अगर लिए घिवन मॉलेकुल के स्टेटल अइसोमर बताने हैं डूनों काउंट करने होते हैं आपका जो मॉलेक्यल है यह डिवन सा सेंट्र पेघ्ट यह और नहीं घो एलकर है क्योंकि यहाँ पर बन कहें तो दो ग्रूर्प है जाबसेम हैं तो आबस RT इंटर आए 1 g i i का और 1 अबन कहें तो optical का तो n का value आपको मिल गए 2 वो stereo isomer और asymmetric molecule के stereo isomer क्योंकि asymmetric molecule में g i का number भी 2 की power n होता है optical का number भी 2 की power n होता है तो overall 2 की power n formula होगा तो 2 multiply 2 तो यहां आपन कहें तो फोर आइसो मेरा आएगग तो आइस्वरा बंदेंगे इसमें को लिसा थर्ड थर्ड ऑप्शन परफेक्ट है नेक्स्ट कहें हम इसके बाद तो दू कंपाउंट्स गिवन बिलो आइग जो दो मॉलिकुल दिये गए हैं ये दोनों के दोनों क्या है ये बताना है आपको तो देखो बैटा क्या है CH-O disrupt यहां भी है, यहां भी है, OHS में भी है, CH-03-CS क्योण के पहले इस包ब करें हैं अम उसमें चेक करते हैं कहीं उसमें molecule में relation active inactive का नहीं आएगा diesteriomer का भी नहीं आएगा कोई कि one chiral वाला diesteriomer नहीं होता पर फिर अगर वो अप उसके लिए अपन कहें identical और inentiomer इन में अपने को काम करना है दो तरीके हैं या तो दोनों को perfect fissure form में लाओ और फिर relation अपने आप सामने आएगा जैसे CHO main group top पे बढ़ा है ये वाला CS3 यहाँ आजाए क्योंकि long chain को vertical पे आना चीए फिशर में यह यहाँ जाएगा यह यहाँ जाएगा तो perfect fissure हो जाएगा CHO CS3 bottom पे यहाँ पे H और यहाँ पे OH इसी perfect form में इसे लाना है CHO को top पे लाईए वाज यहाँ आएगा तो यहाँ आपन कहें क्योंकि यह rule है one group को fix करके remaining को clockwise and clockwise rotate कर सकते हैं तो यह CHO यहाँ आगया OH right side में H left side में CS3 यहाँ पे है अब दोनों में देखें हम तो दोनों में क्या समझ में आ रहा है दोनों mirror image है mirror image non super impossible है पी एस एस है नहीं तो आप क्या कहेंगे in insumor कहेंगे आपका यह जो pair है पो in insumor का pair है first option परती भी मुरूप समावे भी इन्हें आप कह सकते हो next कहें हम इसके बाद कि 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 को करने के लिए आप आरेस निमिंग की भी help ले सकते थे पीछे मेंने में बताया था आप आरेस लगा लो अपोजिट आएगी उससे भी हो सकता ही next correct configuration of given compound is molecule जो given है उनका configuration option देखके समझ में आ रहा है कि वह आरेस निमिंग जानना चारा है बिल्गुल बता देंते हैं आएगा बटा फॉर नंबर पे तो कि carbon से इसका atomic number कम रहेगा CHO और CH2OH CHO की detail होती है यह वाली कि मतलब carbon की next line में O2 time count होगा double bond है यहाँ O1 time होगा पर इसलिए यह कौनसी वेलेंसी होगी 2 और यह कौनसी 3 यह वैटेज लग गई वेटेज लगने के बाद आपको 1 से 2 से 3 मूव करना होता है कर ली जब आप यूँ मूव किये हैं तो कैसे मूव कर रहे हैं एंटिक लोकवाइस 3S answer नहीं बताना R बताना है क्योंकि 4 number top और bottom पे होती है तो perfect answer आता है लेकि लेफ्ट राइट आती है तो perfect नहीं आता तो यह जारा 2S है 3 कहना R है तो यह option चला गया यह नहीं होगा as usual यह भी नहीं होगा यह भी नहीं होगा यह लो सब answer तो आपको वैसे मिल गया है पर फिर भी confirm करें बागी दोनों ऐसे हैं क्या अगले में गए आगे वाले में number one what is यह होगी क्योंकि सभी group carbon के हैं लेकि carbon की next line में O सिर्फ यही क्योंकि carbon की next line में carbon मिलेगा यहां पर एची मिलेगा और यह हो जाएगा 4 हमें जाना है 1 से 2 से 3 clockwise जा रहे हो आप clockwise का मतलब क्या होना चाहिए इसमें आर लेकिन क्या कहेंगे एस कहेंगे एस क्यों कहेंगे क्योंकि आपके बस four number left पे बिल्कुल अपने answer में match हो रहा है आर के बाद ऐसी आना चाहिए अगले पर गए यह नंबर वन वैटेज है और यहां पर अपन कहें तो यह नंबर टू वैटेज है carbon chain में next step पे हो आ रहा है next step पे हो नहीं आरा काफ हलाकि देखो अपने option की help लेनी थी तो सारा question करने की जोड़ती ने थी तेकिन फिर भी अपनने solution कर रहे हैं तो देख रहे है टाइम है तो लेकिन main exam में अगर आपको option की help मिलती है तो कई बाद कोशन काफ़ एजी हो जाता है चाहिए which of the following are chiral कौन से वाला molecule chiral है कि रेल बताना है आपको पहले वाला तो नहीं ले सकते क्यों नहीं ले सकते क्योंकि chiral center तो बेटा जी 2 है लेकिन mid में से ये cut हो रहा है पेनक्तिव हो गया आगे वाले में chiral 2 है लेकिन cut नहीं कर पाओगे plane of symmetry, center of symmetry नहीं बता पाओगे ये आपका आणसर आएगा ये chiral होगा थर्ड में जाओगे बता तो chiral तो 1, 2, 3 है लेकिन बीच में से cut होने की वज़े से inactive हो गया ये अपने answer में नहीं आएगा तो कि उसने कहा which of the following are chiral कौन से वाला chiral है chiral मतलब जिसमे optical activity हो पी एस एस एक्सेंट हो अगले में गए तो बिटब plane of symmetry मिलने की वज़े से हो chiral नहीं हो सकता next वाले में गए तो plane of symmetry का कोई option यहाँ पे नहीं है कोई भी method से नहीं है तो यह अपने answer में आएगा तो एक रहेगा B और एक रहेगा E B वाला और E वाला यह दो ऐसे हैं जिन में अपन कहें तो plane of symmetry, center of symmetry नहीं है A में, C में, D में है तो B और E जहां cover हो रहे हैं पहले option में नहीं हो रहे, A में नहीं हो रहे, यहां हो रहे हैं तो इसका मतलब अपने answer क्या देना चाहिए? third देना चाहिए next कहें हम इसके बाद number of chiral carbon atoms present in following respectively molecule में chiral carbon का number बदाना है, तो chiral carbon का number कहें 1, 2, 3 अब आप कहेंगे direct कैसे target किया? जब अपन chiral search करते हैं बेटा तो double bond जहां आ गया उसे छोड़ दीजी क्योंकि carbon ने double bond बना लिया वो chiral नहीं होगा triple bond अगर किसी carbon ने generate कर दिया वो छोड़ी और एक वो carbon जहां पर दो group same हो, एक वो carbon जहां तीन group same हो, तीन valency उसकी same हो, वो छोड़ देना चे तो मैंने वो सब छोड़ते हुए काम किया, क्योंकि यहां CH2 है, CH2 है, CH2 है, CH2 है, CH2 है, CH2 है, चारों के चारों CH2 है, तो दो same है, तो total group ही 4 होते हैं बटा carbon पे, तो chiral कैसे होगा, यह दोनों छोड़े, यह भी CH2 है, बागी जो लिए, उसका reason अब आपको पता है, कि भाई अगर मैं यहां पे कहूं, अगर मैं यहां कहता हूं, इस carbon को target करो, इसका right zone, इसका left zone, इसका bottom zone, तीनों अलग आ रहे हैं, left में आ रहे हैं CH2, नीचे आ रहे हैं CH, right side में आ रहे हैं और एक इसकी valency खुदगी है hydrogen, इसलिए इसको chiral बादा, बिल्कुल ऐसा ही यहां है, right और left पहले step पर सेम है, दूसरे पर भी सीम है, यहां तक सेम, यहां तक सेम, यहां तक सेम, यहां तक सेम, लिकिन यहां जब जाते हो, यहां जब चेक करते हो, इसको इससे compare करते हो, तो लग आता है, इसलिए chiral हो जाते हो, बिल्कुल ऐसा ही यहां पर है, total chiral कितने होंगे, 3, इसमें जाओ बटा, यहां तक तो यह CH2, CH2, CH2 आया, यह chiral बना, तो इसके right में, इसके left में, OH और H में difference है, as usual यह chiral बना, नीचे उपर वाला group अलग है, methyl और H अलग है, as usual यह भी chiral बना, तो य 1 और 5, 1 और 4, 3, 3, 3, 5, तो अबने का answer देना चाहिए, third, कौन से वाला, 3, 3 वाला, ठीक है, 53 में, answer आएगा, third, 3, 3 वाला, next कहें, out of total structural isomers, C3, A6, alkyne and cycloalkene, how many can show geometrical isomers, formula C3, A6, formula Cn, H2n है, alkyne पे भी apply होता है, cycloalkene पे भी apply होता है, सामने वाले dimension भी कर रखा है, formula से आप alkyne draw करी, formula से आप cycloalkene draw करी, और फिर आप बताईए, उसमें से किद्टे molecule, जो product बनेंगे, उनमें से किद्टे GA इशो करेंगे, यह बताना है, से बनने वाली सरंचनाओ में GA किद्टे हो, देखो 3 carbon की अगर alkyne की बात करो मैं, तो 3 carbon की alkyne होती है, प्रपी, एक single option है, इसका कोई isomeric case नहीं होगा, क्योंकि मैं double bond को यहां भी कर दूँगा, तो भी यही रहना है, 3 carbon का cycloalkene भी लूँ, तो यह single one है, और कोई option इसमें है नहीं, अब मैंने दोनों को ड्रोग किया, GA की बात करूं, तो बटा double bond के ऊपर, GA की condition satisfy नहीं हो रही, यह दोनों-दोनों ग्रूप HH सेम पड़े, और cycle की ऊपर कोई group होता है, सबस्टिटिटर्ट साइक्लोalkene होता है, तो GA का chance बनता है, तो GA दोनों ही show नहीं कर रहे है, यहां भी नहीं, यहां भी नहीं, 2, 1, 3, 0, तो आपका अंस्वर जाएगा, कुन सा, 0, ठीक है, चली, next देखते हैं इसके बाद, select compound which can show geometrical isomerism, उस molecule का select करना है, जो GA show करे, आपके बस, total 5 molecule given है, फिर option में से आपको बताना है, कौन सा ठीक है, 2 chloropropene, देखो बटा, propene यह है, 2 chloropropene, यह बला है, 2 chloropropene में GA का chance बताओ, कैसे बनेगा, यहां पर दोनों वैलेंसी, क्योंकि बात तो double bond की करते हैं, double bond के दोनों carbon के ओपर differ group हो, तो इसका महलब A हमारी range से बाहर है, GA show नहीं करेगा, आपको GA show करवाना है, तो यह नहीं कहाना चाहिए, तो बटा जी, अगर मैं option की help लो, तो मैं first और third को अपना answer नहीं लोगा, क्योंकि उन्होंने कह रखा है, A में GA होगी, मतलब GA show करने वाले में option में A दे रहा है, तो यह लोग सब मैं अगर parallel में option की help ले रहा हूँ, तो इसका मतलब मेरा answer सगिनिया 4 में से होगा, चलिए आगे बढ़ते है, 1 chloropropene, यह बटा propene है, 1 पे chloro, तो बटा अगर ऐसा case देखें, तो यह बिल्कुल GA का chance बन गया, और ब B के बाद अगर कहें, C दोनों में हैं, इसका मतलब GA तो होगी, बिना देखें भी कह सकते हैं, तो इसका मतलब अपने को क्या है, C के बाद D देखना है, D बोले तो paint two iron, देखो बटा, आइन के अंदर अगर कहें, तो GA पैसे भी नहीं होगी, यह वाला जो triple bond है, वो GA का center नहीं बन पाएगा, तो यह जो D जिसमें लिया गया है, वो wrong हो गया, तो answer कुन सा रहा, second, और बात रही, E को क्यों नहीं लिया, two methyl, buttoin, बेटा, buttoin यह है, two पे methyl लगाएं तो यह है, और ऐसा करते ही, यह दोनों group same हो गये, इसलिए E नहीं आया, answer में, आपका जो How many geometrical isomers possible for GA बताने है, अब GA बताने है, तो बेटा, GA इस center वाली ring की वज़े से हो रही, इस center वाली ring की case में, यह जो तीनों ring है, इन तीनों को एक side ले आओ, screen से उपर ले आओ, screen से नीचे ले जाओ, तो इस गावल अपसिस होगा, two को one side, one को opposite side ले जाओ, trans होगा, दो ही option होगी, same ऐसा ही question आपके बस पहले भी आया है, chloro वाला, लेकिन बस इसमें क्या है, group change करन है, तो अगर ऐसा होगा, तो यहाँ पर क्या आएगा, आपके बस two आईसो मरगा chance रहेगा, third में, और उसका मैंने तरीका बताया था, सब को one side ले लो, और एक option मैंने कहा था, two एक side, और one opposite side ले लो, और कोई option इसमें बैठेगा नहीं, तो यह आपके बस two का case रहेगा, which compound will show the geometrical isomerism, कौन सा जो molecule है, वो geometrical isomerism show करेगा, पहला molecule जो हम देख रहे हैं, यह तो ऐसे ही CH2 दिखाया है, CH2 यहाँ भी है, CH2 यहाँ भी है, एक single methyl से cyclobutane में GI नहीं होनी है, तो यह molecule आपका GI show नहीं कर रहा है, second में कहें, तो यह eileen molecule है, देखने में बिल्कुल ऐसा लग रहा है, जैसे cis molecule है, लेकिन यह जो bond का number even आ रहा है, यह इस B के अंदर भी geometrical होने के लिए, अब नहीं कहें, तो possibility जन्नेत नहीं करेगा, हाँ bond का number odd में होता, विशम संख्या में होता, तो geometrical होता, next में कहें, cycle given है, लेकिन cycle पे यह दोनों भी same है, यह दोनों भी same है, तो बात नहीं बनेगी बटा, आप chloro को आगे करेंगे, तो D आगे मिलेगा, chloro को पीछे देखेंगे, तो उस case में भी D पीछे मिलेगा, तो यह same नहीं है, डिफर होने चाहिए, यह भी नहीं बना, यह जो case है, यह GI का satisfaction हो गया इसमें, nitrogen पे lawn pair भी है, OH भी है, H भी है, methyl भी है, sin anti-GI होगी, किस में only D के अंदर, A, B, C, D में नहीं, only D के अंदर अपन कहें हैं, हाँ बिल्कुल, only D में अपन कहें हैं, तो possible है, B, D में भी नहीं, A, C, D में नहीं, पांसर आएगा, आपका, सिकित हैं, which of the following is E isomer, EZ naming, RS naming, दोनों के लिए cone and gold प्रेलोग रूल लगता है, बोले तो यहाँ पे अपने को ant, g, gen, e identify करना है, H और CL में से high wattage है, CL की, more atomic number, more wattage, CL और bromo में से high wattage है, bromo का, क्योंकि atomic number more है, तो उस case में उसका wattage अच्छा होगा, तो दोनों high preference, same side है, तो यह जिवसामन होगा, Z isomer होगा, छोट दीजिए, अपने कोई बताना है, आगे वाले में गए, H और methyl में से, methyl का wattage अच्छा है, methyl ethyl में से ethyl का wattage अच्छा है, दोनों high wattage एक दरफ है, तो इसलिए यह भी Z होगा, अगले में गए, fluorocloro में से chloroquattage अच्छा है, methyl bromo में से bromo का wattage अच्छा है, दोनों high wattage अपोजिट है, यह अपना E आएगा, third answer आएगा अपना, next way भी चेक कर लो, fluorocloro में से, chloro अच्छा, H methyl में से, methyl अच्छा, तो यह भी क्या हो गया, Z, तो आपको यह पूछा था, कौन सा E है, तो E आई समर बताना है, तो E कौन सा होगा, third होगा, easy question, हाँ, rule अबने को आना चाहिए, next कहें इसके बाद, carbonil compounds react with NH2OH, forming opposite, देखो, जो carbonil molecule है, वो NH2OH से, जब react करता है, तो यह उसे एक water molecule, लूज हो करके, एक new group का formation करता है, जिसे oxym group कहते हैं, ऐसा ही कह रहा है, which should geometrical isomerism, हाँ, ठीक बात, अगर यह दोनों balance differ है, यहाँ A, और यहाँ पर अगर B आ रहा है, तो molecule यह भी शो करेगा, oxym, जो form होगा वो, oxym, which of the carbonil compound does not show geometricized, आपको नीचे 4 carbonil molecule दिये गए, आपको यह देखना है, कि वो जीए शो, नोट शो geometricized होगा है, आपको वो वोला option select करना है, जहाँ पर अपन कहें, carbonil molecule का oxym, GI short नहीं करेगा, पर पर समझ में आ गया, तो बैटा, यहाँ पर, अपने को सीधा सीधा यह देखना चाहिए, कार्बोनिली कार्बन के उपर दो valency differ है, क्या, तब तो GI होगी, और देनों को SIM दे दोगे, तो GI नहीं होगी, तो मैं अपने इस कार्बोनिल को देखता हूँ, तो मुझे लगता है, यह जी यह शोव वाला product देगा, क्यों? तो क्योंकि फैनिल और एच दोनों valency अलग है, तो इसका मला भी अपने answer में नहीं आएगा, बात करें अपन थ्री कार्बन के प्रोपेनल की, तो बटा कार्बोनिल पे एक valency एथिल और एक एच है, इसका मला भी answer में नहीं आएगा, जी यह शोगरेगा product, इसमें जाओगे, तो बताओ कैसे शोगरे, ये और ये valency सेम है, पीछे वाला ग्रुप भी सेम है, तो ये आपका answer है, थर्ड, फोर्थ में अपन कहें, फोर्थ में ऐसा लग रहा है, कि सर अगर हम इसका O निकाल के, और जिम बनाएंगे, तो दोनों ग्रुप सेम आ रहे हैं, हाँ, ऐसा तो है, तीन यहां पर बटा एक और रीजन होगा, ये जो मिधाइल है, ये जो मिधाइल है, ये जो मिधाइल है, ये दोनों मिधाइल above the plane, below the plane आगर के, साइक्लो एलकेन वाली जी ये शोगर देंगे, तो अपने को तो overall product में जी ये की बात करनी है, और जी में जी ये होगी, किसी और वज़े से तो बोले तो यहां पर third better option है, जिसमें जी ये नहीं होगी, नेक्स्ट कहें हम इसके बाद, select correct IUPAC में, molecule का correct IUPAC नेम बताना है, अब देखो क्या है, अपने molecule में senior most group है double bond, double bond के बाद ethyle methyl ये सब आयेगा, अब देखो numbering अपने को ऐसा करना है कि local rule फोलो हो जाए, उसमें local end पे पहला local end तो double bond का है, double bond को one number देना है, one देके, two देके, three देके, यहां आ सकते हैं, और four पे group आएगा, लेकिन एक option ये भी है कि आप one और two और three दे, four और five दे, अब दोनों में बात ये है कि आप इधर से जाते हैं तो आपको लगता है four पे मेरे पास ethyle भी आ गया, और इधर से अगर आप जा रहे हैं तो three पे group आ रहा है, तो sub student का lock end बनाओ, तो बैटा ये बेटर है, क्योंकि three five five बन रहा है, अगर आप उदर से sub student का lock end बनाते हैं, तो four four और फिर उसके बाद अपन कहें, तो six बन रहा है, ये आ रहा है, तो इससे ये वाली numbering जादा बेटर है, three five five, four four six है, क्योंकि जब three आ रहा था, तो अपने को four नहीं लेना था, ये ही local rule था, तो numbering आपको यह नहीं चलानी थी, one, two, three, four, five, तो five पे ethyl, क्योंकि alphabetically ethyl पहले आएगा, four ethyl, है ही नहीं ethyl, तो five पे है, five पे ethyl, three ethyl, three ethyl, छोड़ दीजी, answer एक ही बचा, five ethyl, three five dimethyl, बिल्कुल ऐसा है, cyclohexene, second option के अंदर, अपनी पूरी condition cover हो रही है, जैसा आप अपन चारे है, तो ये आपके बस, answer होगा इसका, ठीक है बच्चू, तो ये आपने पूरा solution देख लिया है, जहां भी आपका कोई doubt था, option की कैसे help लेनी है, कोई paper को कैसे solve करना है, हम अलागी ज्यादा time लगा रहे हैं, लेकिन वो time का purpose ये भी है, कि हम बागगी सारे option पे काम कर रहे हैं, सिर्फ question ही solve करना है, तो इतना time लगाने की जूरत नहीं है, ठीक है बच्चू, next paper के लिए all the very best, फिर बिलते हैं, जै-जै-CLC,